आ लो इसके ना जी निकल जाते हैं कभी कभी। वो प्रेगनेंसी में बहुत कुछ चलता रहता है ना जी अंदर, और गैस के गोले टाइप बन जाते हैं भाई साहब।
ध्यान से कहीं फिर से ना निकल जाए।
Welcome back the another video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ बॉलीवुड की फिल्म कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म Good Newwz 2019 की फिल्म है Good Newwz और फिल्म को सेंसर की तरफ से दो घंटे इकतीस मिनट का रनिंग टाइम मिला हुआ था और ये एक सुपर हिट कॉमेडी ड्रामा वाली फिल्म थी। हमें इस फिल्म में लीड कास्ट में देखने को मिल गए थे Akshay Kumar और यहाँ पर देखने को मिले थे Diljit Dosanjh, जो कि आजकल उनको कोई नहीं जान कौन नहीं जानता क्योंकि वो पंजाबी इंडस्ट्री से बिलोंग करते हैं, बट फिर भी वो एक बहुत ही अच्छे कमाल के जो कि बहुत ही अच्छे एक्टर हैं और कॉमेडी उनकी बहुत ही नेक्स्ट लेवल होती है और वो एक साथ ही साथ सिंगर भी हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात करें गुड न्यूज़ फिल्म की, तो ये एक 2019 में रिलीज़ की कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी और इस फिल्म में हमें कॉमेडी बहुत ही अच्छी कमाल की देखने को मिल जाती है और साथ ही इस फिल्म के अंदर हमें जो कि एक एंटरटेनिंग कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म देखने को मिलेगी। कैसी है ये फिल्म, आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी, सारी बात करूँगा इसी वीडियो में। तो अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक कर दें और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। तो यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ गुड न्यूज़ मूवी की 2019 की। ये हिंदी लैंग्वेज की फिल्म थी और ये कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी और फिल्म को रनिंग टाइम मिला हुआ था दो घंटे इकतीस मिनट का और टेन बाय सिक्स पॉइंट एट की रेटिंग भी मिली हुई है। और यहाँ पर बात करें इस फिल्म के बारे में तो ये साथ ही फिल्म को जो कि eighty six percent eight sorry eighty three percent like भी मिले हुए हैं। राज मेहता ने इस फिल्म को डायरेक्ट किया हुआ है। बॉक्सेस पर इस फिल्म ने three point one eight six billion crore का यानी जो कि इन आर रुपीज़ में कलेक्शन किया, यानी तीन करोड़ का कलेक्शन किया था और ये फिल्म बॉक्सेस पर एक एवरेज फ्लॉप फिल्म रही थी। जी हाँ दोस्तों, देखा जाए तो ये फिल्म जो कि फ्लॉप फिल्म रही थी, लेकिन दोस्तों इस फिल्म का जो Budget वगैरह था ना वो काफ़ी शायद पचास से साठ करोड़ Budget था, लेकिन ये फिल्म बॉक्सेस पर फ्लॉप रही। इस फिल्म के अंदर हमें कॉमेडी बहुत ही अच्छी देखने को मिल जाती है, फिर भी ये फिल्म आपको एक दफ़ा देखनी चाहिए और आपको काफ़ी पसंद भी आएगी। तो इस फिल्म के अंदर आपको कॉमेडी जॉनरा की बहुत ही अच्छी स्टोरी देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर आप दोस्तों को बता दूँ इस फिल्म के बारे में, तो यहाँ पर डायरेक्ट किया राज मेहता ने और यहाँ पर स्टोरी को राइट किया है ज्योति कपूर ने और यहाँ पर ज्योति कपूर और ने डायलॉग्स को लिखा है ऋषभ शर्मा और यहाँ पर राज मेहता ने मिलकर डायलॉग्स को लिखा हुआ है। जो स्टोरी को ज्योति कपूर ने लिखा और यहाँ पर प्रोड्यूसर हैं हीरो याश जौहर और यहाँ पर अरुण भाटिया और यहाँ पर करण जौहर, अपूर्वा मेहता और यहाँ पर शशांक खैटन। और यहाँ पर दोस्तों बात करें सिनेमाटोग्राफी की तो विष्णु जो कि राव ने सिनेमाटोग्राफी की हुई है, मनीष मोर ने इस फिल्म को जो कि म्यूज़िक दिया हुआ था और यहाँ पर सॉन्ग्स वगैरह साउंड ट्रैक वगैरह को म्यूज़िक दिया हुआ है। और यहाँ पर जो जॉन स्टेर एदवरी थे ना वो बैकग्राउंड में म्यूज़िक दिया हुआ था। और यहाँ पर प्रोडक्शन कंपनी थी जी स्टूडियोज़, धर्मा प्रोडक्शन और कैप ऑफ गुड फिल्म्स। और यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी जी स्टूडियोज़ और फिल्म को 27 दिसंबर 2019 में रिलीज़ करवाया गया था। इस फिल्म का एक करोड़ जो कि Budget था, सॉरी 132 जो कि मिनट इस फिल्म का रनिंग टाइम था। और ये फिल्म बॉक्स पे एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। Budget 70 करोड़ था और फिल्म ने टोटल बॉक्सेस पर 318 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। जी हाँ, सो बॉक्सेस पर 318 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। मुझे लगा ये फिल्म बॉक्सेस पर फ्लॉप है, लेकिन नहीं, इस फिल्म ने काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया था और एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी और ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई थी। जिस तरह के इस फिल्म के अंदर हमें जो कि सपोर्टिंग रोल में जिस तरह के सी हमें यहाँ पर कॉमेडी देखने को मिली थी ना, माइंड ब्लोइंग और बहुत ही कमाल की देखने को मिली थी। अब यहाँ पर जो कि इस फिल्म का सेकंड पार्ट भी बन रहा है जिसका नाम होगा बैड न्यूज़। और यहाँ पर जो कि उसका फिल्म में हमें देखने को मिलेंगे विक्की कौशल और यहाँ पर तृप्ति दिमरी और यहाँ पर एमी वर्क देखने को मिलने जा रहे हैं। जी हाँ, सो और जुलाई 2024 में रिलीज़ होगी और यहाँ पर मार्च में इस फिल्म की शूटिंग वगैरह भी स्टार्ट कर दी गई है। और यहाँ पर आप इसको थोड़ा कास्ट में बता दूँ, यहाँ पर जो इस फिल्म यानी जो गुड न्यूज़ फिल्म थी ना, इस फिल्म में आपको देखने को मिल जाएंगे Akshay Kumar और वरुण बत्रा उनका नाम होता है। और यहाँ पर क-, kareena kapoor इस फिल्म के अंदर जो कि दीप्ति यानी दीपू का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर बत्रा की वाइफ है Diljit Dosanjh फिल्म में हनी बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ मोनिका जो कि मोनिका रोल प्ले कर रही है। तो नाम सेम होने की वजह से इनके स्पर्म वगैरह चेंज हो जाते हैं, जिसकी वजह से ये दोनों जो कि प्रेग्नेंट हो जाती हैं। और यहाँ पर Akshay Kumar की वाइफ जो कि दूसरे के ये प्रेग्नेंट बन जाती है Diljit Dosanjh के जो कि एग से और यहाँ स्पर्म से। और यहाँ पर जो यानी Kaira Adwani है ना, वो Akshay Kumar के स्पर्म से हो जाती है। तो ये सारा कुछ चेंज इस फिल्म के अंदर कॉमेडी जॉनरा का सीन देखने को मिलता है और वो कैसे जो कि उनके बच्चे होते हैं और यहाँ पर कॉमेडी कैसे चलती रहती है और यहाँ पर आपको एंटरटेन भी बहुत ही अच्छी करेगी। अगर आपने अभी तक इस फिल्म को नहीं देखा तो इस फिल्म को ऑफिशियली एक दफ़ा देख सकती हो और आपको आप उसको काफ़ी पसंद भी आएगी। सबसे पहले यहाँ पर कास्ट के बारे में बता दूँ तो यहाँ पर Akshay Kumar इस फिल्म के अंदर वरुण बत्रा का रोल प्ले करें, kareena kapoor खान इस फिल्म के अंदर दीप्ति दीपू का रोल प्ले कर रहे हैं, यहाँ पर Diljit Dosanjh इस फिल्म के अंदर हनी बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर Kaira Adwani मोनिका का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर तसी इका चोपड़ा इस फिल्म के अंदर डॉक्टर संध्या जोशी का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर आदिल हुसैन इस फिल्म के अंदर डॉक्टर आनंद जोशी का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर अंजाना सुखनी जो कि एडवोकेट ऋषा अजुहा का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर फैसल राशिद भी हैं, विवेक अजु, अजुहा का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर सुनीता धेर मन मनोज मनजोत बत्रा का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर अंशिका सूद इस फिल्म के अंदर I F I V F F hospital reception का काम कर रही है और यहाँ पर युवतका मोंके इस फिल्म के अंदर पेशेंस का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर ऋचा कपूर इस फिल्म के अंदर रीता बत्रा का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर प्रदीप कुचुरेजा इस फिल्म के अंदर राजन बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर कविता पैस इस फिल्म के अंदर कामनी का अश्वा का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर शिवम पैल जो कि इस फिल्म के अंदर एयरपोर्ट कैब ड्राइवर का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर कर्ण अश्वर जो कि आकाश का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर विश्व शर्मा इस फिल्म के अंदर ओल्ड I V F patient का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर उदय धरप इस फिल्म के अंदर पेशेंट एट I F centre का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर अपीयरेंस रोल में इस फिल्म के अंदर हमें देखने को मिला है करण जौहर जो कि चंडीगढ़ में जो सॉन्ग था ना उसके अंदर अपीयरेंस रोल में देखने को मिले थे। बादशाह भी जो कि चंडीगढ़ सॉन्ग में थे और यहाँ पर हार्दिक संधू भी जो कि चंडीगढ़ सॉन्ग में थे और यहाँ पर सुखे सुखबीर इस फिल्म के जो सौदा खड़ा खड़ा जो सॉन्ग था उसमें जो कि कैमरा रोल में देखने को मिले थे। और यहाँ पर मोहित रैना इस फिल्म के अंदर मुराराई फ्लाइट जो है ना वहाँ पर पैसेंजर के रोल में कैमरा रोल में देखने को मिले हैं। तो ये सारी कास्ट वगैरह थी जो हमें इस फिल्म के अंदर गेस्ट अपीयरेंस में देखने को मिली थी, सपोर्टिंग रोल करते हुए दिखाई दी थी। और यहाँ पर आपको बता दूँ थोड़ा सा इस फिल्म के बारे में, टोटल इस फिल्म के सॉन्ग्स वगैरह कितने हैं और इस सॉन्ग्स वगैरह की लेंथ है जो वो सत्ताईस मिनट पचपन सेकेंड है। और ये सारे सॉन्ग्स हिंदी में आपको जी म्यूज़िक के कंपनी के यूट्यूब चैनल पर ऑडियो वीडियो फॉर्मेट में देखने और सुनने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर आपको बता दूँ ये फिल्म आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी OTT प्लेटफॉर्म पर, तो वो भी आपको बता दूंगा। लेकिन आपको बता दूँ ये फिल्म जो OTT प्लेटफॉर्म पर रहना वो भी आपको बहुत ही अच्छी जो कि OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी। लेकिन इस फिल्म के बारे में बताऊं तो ये एक बहुत ही अच्छी कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है और यहाँ पर आपको काफ़ी भी कॉमेडी अच्छी देखने को मिलेगी। टोटल आप इस फिल्म के जो आठ सॉन्ग्स हैं ना, आठ सॉन्ग्स की लेंथ है सत्ताईस मिनट पचपन सेकंड और ये आपको यूट्यूब पर जी म्यूज़िक कंपनी के यूट्यूब चैनल पर ऑडियो वीडियो फॉर्मेट देखने और सुनने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको आगे बता दूँ इस फिल्म के बारे में, तो ये फिल्म आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी जो कि अमेजॉन प्राइम पर। जी हाँ, सो twenty two Feb two thousand twenty में इस फिल्म को जो कि रिलीज़ करवाया गया था फरवरी में। जी हाँ, सो ये फिल्म फैब में 2020 में रिलीज़ की गई थी OTT platform Amazon Prime Video पर। तो अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो जाके देख लेना। और साथ ही इस फिल्म के सीक्वल पार्ट के लिए यानी जो बैड न्यूज़ मूवी होने वाली है ना, वो विक्की कौशल और यहाँ पर तृप्ति दिमरी और साथ ही एमी वर्क देखने को मिलने जा रहे हैं। तीनों के तीनों करेक्टर इस फिल्म के अंदर जो कि लीड रोल्स में देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर ये फिल्म टू जुलाई नाइन्थ जुलाई 2024 में रिलीज़ होगी। और आप इस फिल्म के लिए कितना एक्साइटेड हैं कमेंट बॉक्स में बता देना। अगर आप सुने इस फिल्म को अभी तक नहीं देखा तो इस फिल्म को OTT platform Amazon Prime पर जाके देखो, एंजॉय करो और कमेंट बॉक्स में ओपिनियन भी बताना है। अगर आपने देखा हुआ है तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी, इस फिल्म में कॉमेडी आपको कैसी लगी थी वो भी आप सुने लाजमी बताना है। और वीडियो को भी लाइक और शेयर करना है, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब करना है। और साथ ही इस फिल्म के सेकंड पार्ट के लिए एक्साइटेड हो उससे रिलेटेड अपडेटेड रहने के लिए चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना और वीडियो को भी लाइक शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ और पर चैनल को सब्सक्राइब करके जा। Come back the another video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ बॉलीवुड की फिल्म कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म गुड न्यूज़। 2019 की फिल्म है गुड न्यूज़ और फिल्म को सेंसर की तरफ से दो घंटे इकतीस मिनट का रनिंग टाइम मिला हुआ था और ये एक सुपर हिट कॉमेडी ड्रामा वाली फिल्म थी। हमें इस फिल्म में लीड कास्ट में देखने को मिल गए थे Akshay Kumar और यहाँ पर देखने को मिले थे Diljit Dosanjh, जो कि आजकल उनको कोई नहीं जान, कौन नहीं जानता क्योंकि वो पंजाबी इंडस्ट्री से बिलोंग करते हैं, बट फिर भी वो एक बहुत ही अच्छे कमाल के जो कि बहुत ही अच्छे एक्टर हैं और कॉमेडी उनकी बहुत ही नेक्स्ट लेवल होती है और वो एक साथ ही साथ सिंगर भी हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात करें गुड न्यूज़ फिल्म की, तो ये एक 2019 में रिलीज़ की कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी और इस फिल्म में हमें कॉमेडी बहुत ही अच्छी कमाल की देखने को मिल जाती है और साथ ही इस फिल्म के अंदर हमें जो कि एक एंटरटेनिंग कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म देखने को मिलेगी।
कैसी है ये फिल्म, आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी, सारी बात करूँगा इसी वीडियो में। तो अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक कर दें और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। तो यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ गुड न्यूज़ मूवी की 2019 की। ये हिंदी लैंग्वेज की फिल्म थी और ये Comedy Drama जॉनरा की फिल्म थी और फिल्म को रनिंग टाइम मिला हुआ था दो घंटे इकतीस मिनट का और ten by six point eight की रेटिंग भी मिली हुई है। और यहाँ पर बात करें इस फिल्म के बारे में तो ये साथ ही फिल्म को जो कि eighty six percent, eight, sorry, eighty three percent like भी मिले हुए हैं। राज मेहता ने इस फिल्म को डायरेक्ट किया हुआ है। बॉक्सेस पर इस फिल्म ने three point one eight six billion crore का यानी जो कि इन आर रुपीज़ में कलेक्शन किया यानी तीन करोड़ का कलेक्शन किया था और ये फिल्म बॉक्सेस पर एक एवरेज फ्लॉप फिल्म रही थी। जी हाँ दोस्तों, देखा जाए तो ये फिल्म जो कि फ्लॉप फिल्म रही थी, लेकिन दोस्तों इस फिल्म का जो बजट वगैरह था ना वो काफ़ी शायद पचास से साठ करोड़ बजट था, लेकिन ये फिल्म बॉक्सेस पर फ्लॉप रही। इस फिल्म के अंदर हमें कॉमेडी बहुत ही अच्छी देखने को मिल जाती है, फिर भी ये फिल्म आपको एक दफ़ा देखनी चाहिए और आपको काफ़ी पसंद भी आएगी। तो इस फिल्म के अंदर आपको कॉमेडी जॉनरा की बहुत ही अच्छी स्टोरी देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर आप दोस्तों को बता दूँ इस फिल्म के बारे में, तो यहाँ पर डायरेक्ट किया राज मेहता ने और यहाँ पर स्टोरी को राइट किया है ज्योति कपूर ने और यहाँ पर ज्योति कपूर और ने डायलॉग्स को लिखा है ऋषभ शर्मा और यहाँ पर राज मेहता ने मिलकर डायलॉग्स को लिखा हुआ है। जो स्टोरी को ज्योति कपूर ने लिखा और यहाँ पर प्रोड्यूसर हैं हीरो यश जौहर और यहाँ पर अरुण भाटिया और यहाँ पर करण जौहर, अपूर्वा मेहता और यहाँ पर शशांक खैटन। और यहाँ पर दोस्तों बात करें सिनेमाटोग्राफी की तो विष्णु जो कि राव ने सिनेमाटोग्राफी की हुई है, मनीष मोर ने इस फिल्म को जो कि म्यूज़िक दिया हुआ था और यहाँ पर सॉन्ग्स वगैरह साउंड ट्रैक वगैरह को म्यूज़िक दिया हुआ है। और यहाँ पर जो जॉन स्टेर एदवरी थे ना वो बैकग्राउंड में म्यूज़िक दिया हुआ था। और यहाँ पर प्रोडक्शन कंपनी थी जी स्टूडियोज़, धर्मा प्रोडक्शन और कैप ऑफ गुड फिल्म्स। और यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी जी स्टूडियोज़ और फिल्म को 27 दिसंबर 2019 में रिलीज़ करवाया गया था। इस फिल्म का 132 करोड़ जो कि बजट था, सॉरी 132 जो कि मिनट इस फिल्म का रनिंग टाइम था। और ये फिल्म बॉक्सेस पे एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। बजट 70 करोड़ था और फिल्म ने टोटल बॉक्सेस पर 318 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। जी हाँ, सो बॉक्सेस पर 318 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। मुझे लगा ये फिल्म बॉक्सेस पर फ्लॉप है, लेकिन नहीं, इस फिल्म ने काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया था और एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी और ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई थी। जिस तरह के इस फिल्म के अंदर हमें जो कि सपोर्टिंग रोल में जिस तरह के सी हमें यहाँ पर कॉमेडी देखने को मिली थी ना, माइंड ब्लोइंग और बहुत ही कमाल की देखने को मिली थी। अब यहाँ पर जो कि इस फिल्म का सेकंड पार्ट भी बन रहा है जिसका नाम होगा बैड न्यूज़। और यहाँ पर जो कि उसका फिल्म में हमें देखने को मिलेंगे विक्की कौशल और यहाँ पर तृप्ति दिमरी और यहाँ पर एमी वर्क देखने को मिलने जा रहे हैं। जी हाँ, सो और जुलाई 2024 में रिलीज़ होगी और यहाँ पर मार्च में इस फिल्म की शूटिंग वगैरह भी स्टार्ट कर दी गई है। और यहाँ पर आप इसको थोड़ा कास्ट में बता दूँ, यहाँ पर जो इस फिल्म यानी जो गुड न्यूज़ फिल्म थी ना, इस फिल्म में आपको देखने को मिल जाएंगे Akshay Kumar और वरुण बत्रा उनका नाम होता है। और यहाँ पर क-, kareena kapoor इस फिल्म के अंदर जो कि दीप्ति यानी दीपू का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर बत्रा की वाइफ है Diljit Dosanjh फिल्म में हनी बत्रा का रोल प्ले कर रही है। यहाँ मोनिका जो कि मोनिका रोल प्ले कर रही है। तो नाम सेम होने की वजह से इनके स्पर्म वगैरह चेंज हो जाते हैं, जिसकी वजह से ये दोनों जो कि प्रेग्नेंट हो जाती हैं। और यहाँ पर Akshay Kumar की वाइफ जो कि दूसरे के ये प्रेग्नेंट बन जाती है Diljit Dosanjh के जो कि एग से और यहाँ स्पर्म से। और यहाँ पर जो यानी Kaira Adwani है ना वो Akshay Kumar के स्पर्म से हो जाती है। तो ये सारा कुछ चेंज इस फिल्म के अंदर कॉमेडी जॉनरा का सीन देखने को मिलता है और वो कैसे जो कि उनके बच्चे होते हैं और यहाँ पर कॉमेडी कैसे चलती रहती है और यहाँ पर आपको एंटरटेन भी बहुत ही अच्छी करेगी। अगर आपने अभी तक इस फिल्म को नहीं देखा तो इस फिल्म को ऑफिशियली एक दफ़ा देख सकती हो और आपको आप दोस्तों को काफ़ी पसंद भी आएगी। सबसे पहले यहाँ पर कास्ट के बारे में बता दूँ तो यहाँ पर Akshay Kumar इस फिल्म के अंदर वरुण बत्रा का रोल प्ले करें, kareena kapoor खान इस फिल्म के अंदर दीप्ति दीपू का रोल प्ले कर रहे हैं, यहाँ पर Diljit Dosanjh इस फिल्म के अंदर हनी बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर Kaira Adwani मोनिका का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर तसी इक्का चोपड़ा इस फिल्म के अंदर डॉक्टर संध्या जोशी का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर आदिल हुसैन इस फिल्म के अंदर डॉक्टर आनंद जोशी का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर अंजाना सुखनी जो कि एडवोकेट ऋषा अजुहा का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर फैसल राशिद भी हैं, विवेक अजु, अजुहा का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर सुनीता धेर मन मनोज मनजोत बत्रा का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर अंशिका सूद इस फिल्म के अंदर I F I V F hospital reception का काम कर रही है और यहाँ पर युवतका मोंके इस फिल्म के अंदर पेशेंस का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर ऋचा कपूर इस फिल्म के अंदर रीता बत्रा का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर प्रदीप कुचुरेजा इस फिल्म के अंदर राजन बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर कविता पैस इस फिल्म के अंदर कामनी का अश्वा का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर शिवम पैल जो कि इस फिल्म के अंदर एयरपोर्ट कैब ड्राइवर का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर कर्ण अश्वर जो कि आकाश का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर विश्व शर्मा इस फिल्म के अंदर ओल्ड I V F patient का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर उदय धरप इस फिल्म के अंदर पेशेंट एट I F centre का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर अपीयरेंस रोल में इस फिल्म के अंदर हमें देखने को मिला करण जौहर जो कि चंडीगढ़ में जो सॉन्ग था ना उसके अंदर अपीयरेंस रोल में देखने को मिले थे। बादशाह भी जो कि चंडीगढ़ सॉन्ग में थे और यहाँ पर हार्दी संधू भी जो कि चंडीगढ़ सॉन्ग में थे और यहाँ पर सुखे सुखबीर इस फिल्म के जो सौदा खड़ा खड़ा जो सॉन्ग था उसमें जो कि कैमरा रोल में देखने को मिले थे और यहाँ पर मोहित रैना इस फिल्म के अंदर मुराराई फ्लाइट जो है ना वहाँ पर पैसेंजर के रोल में कैमरा रोल में देखने को मिले हैं। तो ये सारी कास्ट वगैरह थी जो हमें इस फिल्म के अंदर कैस्ट अपीयरेंस में देखने को मिली थी, सपोर्टिंग रोल करते हुए दिखाई दी थी। और यहाँ पर आपको बता दूँ थोड़ा सा इस फिल्म के बारे में, टोटल इस फिल्म के सॉन्ग्स वगैरह कितने हैं और इस सॉन्ग्स वगैरह की लेंथ है जो वो सत्ताईस मिनट पचपन सेकेंड है। और ये सारे सॉन्ग्स हिंदी में आपको जी म्यूज़िक के कंपनी के यूट्यूब चैनल पर ऑडियो वीडियो फॉर्मेट में देखने और सुनने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर आपको बता दूँ ये फिल्म आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी OTT प्लेटफॉर्म पर, तो वो भी आपको बता दूंगा। लेकिन आपको बता दूँ ये फिल्म जो OTT प्लेटफॉर्म पर रहना वो भी आपको बहुत ही अच्छी जो कि OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी। लेकिन इस फिल्म के बारे में बताऊं तो ये एक बहुत ही अच्छी कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है और यहाँ पर आपको काफ़ी भी कॉमेडी अच्छी देखने को मिलेगी। टोटल आप इस फिल्म के जो आठ सॉन्ग्स हैं ना, आठ सॉन्ग्स की लेंथ है सत्ताईस मिनट पचपन सेकंड और ये आपको यूट्यूब पर जी म्यूज़िक कंपनी के यूट्यूब चैनल पर ऑडियो वीडियो फॉर्मेट देखने और सुनने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको आगे बता दूँ इस फिल्म के बारे में, तो ये फिल्म आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी जो कि अमेजॉन प्राइम पर। जी हाँ, सो twenty two Feb two thousand twenty में इस फिल्म को जो कि रिलीज़ करवाया गया था।
फरवरी में। जी हाँ, सो ये फिल्म फेब में 2020 में रिलीज़ की गई थी OTT platform Amazon Prime Video पर। तो अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो जाके देख लेना। और साथ ही इस फिल्म के सीक्वल पार्ट के लिए यानी जो बैड न्यूज़ मूवी होने वाली है ना, वो विक्की कौशल और यहाँ पर तृप्ति दिमरी और साथ ही एमी वर्क देखने को मिलने जा रहे हैं। तीनों के तीनों करेक्टर इस फिल्म के अंदर जो कि लीड रोल्स में देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर ये फिल्म टू जुलाई नाइन्थ जुलाई 2024 में रिलीज़ होगी। और आप इस फिल्म के लिए कितना एक्साइटेड हैं कमेंट बॉक्स में बता देना। अगर आप सुने इस फिल्म को अभी तक नहीं देखा तो इस फिल्म को OTT platform Amazon Prime पर जाके देखो, एंजॉय करो और कमेंट बॉक्स में ओपिनियन भी बताना है। अगर आप सुने देखा हुआ है तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी, इस फिल्म में कॉमेडी आपको कैसी लगी थी वो भी आप सुने लाजमी बताना है। और वीडियो को भी लाइक और शेयर करना है, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब करना है। और साथ ही इस फिल्म के सेकंड पार्ट के लिए एक्साइटेड हो उससे रिलेटेड अपडेटेड रहने के लिए चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना और वीडियो को भी लाइक शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ और पर चैनल को सब्सक्राइब करके जा। Come back the another video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ बॉलीवुड की फिल्म कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म Good Newwz. 2019 की फिल्म है गुड न्यूज़ और फिल्म को सेंसर की तरफ से दो घंटे इकतीस मिनट का रनिंग टाइम मिला हुआ था और ये एक सुपर हिट कॉमेडी ड्रामा वाली फिल्म थी। हमें इस फिल्म में लीड कास्ट में देखने को मिल गए थे Akshay Kumar और यहाँ पर देखने को मिले थे Diljit Dosanjh, जो कि आजकल उनको कोई नहीं जान कौन नहीं जानता क्योंकि वो पंजाबी इंडस्ट्री से बिलोंग करते हैं, बट फिर भी वो एक बहुत ही अच्छे कमाल के जो कि बहुत ही अच्छे एक्टर हैं और कॉमेडी उनकी बहुत ही नेक्स्ट लेवल होती है और वो एक साथ ही साथ सिंगर भी हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात करें गुड न्यूज़ फिल्म की तो ये एक 2019 में रिलीज़ की कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी और इस फिल्म में हमें कॉमेडी बहुत ही अच्छी कमाल की देखने को मिल जाती है और साथ ही इस फिल्म के अंदर हमें जो कि एक एंटरटेनिंग कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म देखने को मिलेगी। कैसी है ये फिल्म, आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी, सारी बात करूंगा इसी वीडियो में। तो अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक कर दें और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। तो यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ गुड न्यूज़ मूवी की 2019 की। ये हिंदी लैंग्वेज की फिल्म थी और ये कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी और फिल्म को रनिंग टाइम मिला हुआ था दो घंटे इकतीस मिनट का और टेन बाय सिक्स पॉइंट एट की रेटिंग भी मिली हुई है। और यहाँ पर बात करें इस फिल्म के बारे में तो ये साथ ही फिल्म को जो कि eighty six percent eight sorry eighty three percent like भी मिले हुए हैं। राज मेहता ने इस फिल्म को डायरेक्ट किया हुआ है। बॉक्स पर इस फिल्म ने three point one eight six billion crore का यानी जो कि इन आर रुपीज़ में कलेक्शन किया यानी तीन करोड़ का कलेक्शन किया था और ये फिल्म बॉक्स पर एक एवरेज फ्लॉप फिल्म रही थी। जी हाँ दोस्तों, देखा जाए तो ये फिल्म जो कि फ्लॉप फिल्म रही थी, लेकिन दोस्तों इस फिल्म का जो Budget वगैरह था ना वो काफ़ी शायद पचास से साठ करोड़ Budget था, लेकिन ये फिल्म बॉक्स पर फ्लॉप रही। इस फिल्म के अंदर हमें कॉमेडी बहुत ही अच्छी देखने को मिल जाती है, फिर भी ये फिल्म आपको एक दफ़ा देखनी चाहिए और आपको काफ़ी पसंद भी आएगी। तो इस फिल्म के अंदर आपको कॉमेडी जॉनरा की बहुत ही अच्छी स्टोरी देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर आप दोस्तों को बता दूं इस फिल्म के बारे में तो यहाँ पर डायरेक्ट किया राज मेहता ने और यहाँ पर स्टोरी को राइट किया है ज्योति कपूर ने और यहाँ पर ज्योति कपूर और ने डायलॉग्स को लिखा है ऋषभ शर्मा और यहाँ पर राज मेहता ने मिलकर डायलॉग्स को लिखा हुआ है। जो स्टोरी को ज्योति कपूर ने लिखा और यहाँ पर प्रोड्यूसर हैं हीरो यश जौहर और यहाँ पर अरुण भाटिया और यहाँ पर करण जौहर, अपूर्वा मेहता और यहाँ पर शशांक खैटन।
और यहाँ पर दोस्तों बात करें सिनेमाटोग्राफी की तो विष्णु जो कि राव ने सिनेमाटोग्राफी की हुई है, मनीष मोर ने इस फिल्म को जो कि म्यूज़िक दिया हुआ था और यहाँ पर सॉन्ग्स वगैरह साउंड ट्रैक वगैरह को म्यूज़िक दिया हुआ है। और यहाँ पर जो जॉन स्टेर एदवरी थे ना वो बैकग्राउंड में म्यूज़िक दिया हुआ था। और यहाँ पर प्रोडक्शन कंपनी थी जी स्टूडियोज़, धर्मा प्रोडक्शन और कैप ऑफ गुड फिल्म्स। और यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी जी स्टूडियोज़ और फिल्म को 27 दिसंबर 2019 में रिलीज़ करवाया गया था। इस फिल्म का 132 करोड़ जो कि बजट था, सॉरी 132 जो कि मिनट इस फिल्म का रनिंग टाइम था। और ये फिल्म बॉक्स पे एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। बजट 70 करोड़ था और फिल्म ने टोटल बॉक्सेस पर 318 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। जी हाँ, सो बॉक्सेस पर 318 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। मुझे लगा ये फिल्म बॉक्सेस पर फ्लॉप है, लेकिन नहीं, इस फिल्म ने काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया था और एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी और ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई थी। जिस तरह के इस फिल्म के अंदर हमें जो कि सपोर्टिंग रोल में जिस तरह के सी हमें यहाँ पर कॉमेडी देखने को मिली थी ना, माइंड ब्लोइंग और बहुत ही कमाल की देखने को मिली थी। अब यहाँ पर जो कि इस फिल्म का सेकंड पार्ट भी बन रहा है जिसका नाम होगा बैड न्यूज़। और यहाँ पर जो कि उसका फिल्म में हमें देखने को मिलेंगे विक्की कौशल और यहाँ पर तृप्ति दिमरी और यहाँ पर एमी वर्क देखने को मिलने जा रहे हैं। जी हाँ, सो और जुलाई 2024 में रिलीज़ होगी और यहाँ पर मार्च में इस फिल्म की शूटिंग वगैरह भी स्टार्ट कर दी गई है। और यहाँ पर आप इसको थोड़ा कास्ट में बता दूँ, यहाँ पर जो इस फिल्म यानी जो गुड न्यूज़ फिल्म थी ना, इस फिल्म में आपको देखने को मिल जाएंगे Akshay Kumar और वरुण बत्रा उनका नाम होता है। और यहाँ पर क-, kareena kapoor इस फिल्म के अंदर जो कि दीप्ति यानी दीपू का रोल प्ले कर रही है। और यहाँ पर बत्रा की वाइफ है Diljit Dosanjh फिल्म में हनी बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ मोनिका जो कि मोनिका रोल प्ले कर रही है। तो नाम सेम होने की वजह से इनके स्पर्म वगैरह चेंज हो जाते हैं, जिसकी वजह से ये दोनों जो कि प्रेग्नेंट हो जाती हैं। और यहाँ पर Akshay Kumar की वाइफ जो कि दूसरे के ये प्रेग्नेंट बन जाती है Diljit Dosanjh के जो कि एग से और यहाँ स्पर्म से। और यहाँ पर जो अ, यानी Kaira Adwani है ना, वो Akshay Kumar के स्पर्म से हो जाती है। तो ये सारा कुछ चेंज इस फिल्म के अंदर कॉमेडी जॉनरा का सीन देखने को मिलता है और वो कैसे जो कि उनके बच्चे होते हैं और यहाँ पर कॉमेडी कैसे चलती रहती है और यहाँ पर आपको एंटरटेन भी बहुत ही अच्छी करेगी। अगर आपने अभी तक इस फिल्म को नहीं देखा तो इस फिल्म को ऑफिशियली एक दफ़ा देख सकती हो और आपको आप उसको काफ़ी पसंद भी आएगी। सबसे पहले यहाँ पर कास्ट के बारे में बता दूँ तो यहाँ पर Akshay Kumar इस फिल्म के अंदर वरुण बत्रा का रोल प्ले करें, kareena kapoor खान इस फिल्म के अंदर दीप्ति दीपू का रोल प्ले कर रहे हैं, यहाँ पर Diljit Dosanjh इस फिल्म के अंदर हनी बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर Kaira Adwani मोनिका का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर तसी इक्का चोपड़ा इस फिल्म के अंदर डॉक्टर संध्या जोशी का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर आदिल हुसैन इस फिल्म के अंदर डॉक्टर आनंद जोशी का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर अंजाना सुखनी जो कि एडवोकेट ऋषा अजुहा का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर फैसल राशिद भी हैं, विवेक अजु, अजुहा का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर सुनीता धेर मन, मनोज मनजोत बत्रा का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर अंशिका सूद इस फिल्म के अंदर I F I V P F hospital reception का काम कर रही है और यहाँ पर युक्तका मोंके इस फिल्म के अंदर पेशेंस का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर ऋचा कपूर इस फिल्म के अंदर रीता बत्रा का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर प्रदीप कुचुरेजा इस फिल्म के अंदर राजन बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर कविता पैस इस फिल्म के अंदर कामनी का अश्वा का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर शिवम पैल जो कि इस फिल्म के अंदर एयरपोर्ट कैब ड्राइवर का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर कर्ण अश्वर जो कि आकाश का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर विश्व शर्मा इस फिल्म के अंदर ओल्ड आईवीएफ पेशेंट का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर उदय धरप इस फिल्म के अंदर पेशेंट एट IF centre का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर अपीयरेंस रोल में इस फिल्म के अंदर हमें देखने को मिला करण जौहर जो कि चंडीगढ़ में जो सॉन्ग था ना उसके अंदर अपीयरेंस रोल में देखने को मिले थे। बादशाह भी जो कि चंडीगढ़ सॉन्ग में थे और यहाँ पर हार्दिक संधू भी जो कि चंडीगढ़ सॉन्ग में थे और यहाँ पर सुखे सुखबीर इस फिल्म के जो सौदा खड़ा खड़ा जो सॉन्ग था उसमें जो कि कैमरा रोल में देखने को मिले थे। और यहाँ पर मोहित रैना इस फिल्म के अंदर मुराराई फ्लाइट जो है ना वहाँ पर पैसेंजर के रोल में कैमरा रोल में देखने को मिले हैं। तो ये सारी कास्ट वगैरह थी जो हमें इस फिल्म के अंदर कैस्ट अपीयरेंस में देखने को मिली थी, सपोर्टिंग रोल करते हुए दिखाई दी थी। और यहाँ पर आपको बता दूँ थोड़ा सा इस फिल्म के बारे में, टोटल इस फिल्म के सॉन्ग्स वगैरह कितने हैं और इस सॉन्ग्स वगैरह की लेंथ है जो वो सत्ताईस मिनट पचपन सेकेंड है। और ये सारे सॉन्ग्स हिंदी में आपको जी म्यूज़िक के कंपनी के यूट्यूब चैनल पर ऑडियो वीडियो फॉर्मेट में देखने और सुनने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर आपको बता दूँ ये फिल्म आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी OTT प्लेटफॉर्म पर, तो वो भी आपको बता दूंगा। लेकिन आपको बता दूँ ये फिल्म जो OTT प्लेटफॉर्म पर रहना वो भी आपको बहुत ही अच्छी जो कि OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी। लेकिन इस फिल्म के बारे में बताऊं तो ये एक बहुत ही अच्छी कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है और यहाँ पर आपको काफ़ी भी कॉमेडी अच्छी देखने को मिलेगी। टोटल आप इस फिल्म के जो आठ सॉन्ग्स हैं ना, आठ सॉन्ग्स की लेंथ है सत्ताईस मिनट पचपन सेकंड और ये आपको यूट्यूब पर जी म्यूज़िक कंपनी के यूट्यूब चैनल पर ऑडियो वीडियो फॉर्मेट देखने और सुनने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको आगे बता दूँ इस फिल्म के बारे में, तो ये फिल्म आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी जो कि अमेजॉन प्राइम पर। जी हाँ, सो twenty two Feb two thousand twenty में इस फिल्म को जो कि रिलीज़ करवाया गया था फरवरी में। जी हाँ, सो ये फिल्म फैब में 2020 में रिलीज़ की गई थी OTT platform Amazon Prime Video पर। तो अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो जाके देख लेना। और साथ ही इस फिल्म के सीक्वल पार्ट के लिए यानी जो बैड न्यूज़ मूवी होने वाली है ना, वो विक्की कौशल और यहाँ पर तृप्ति दिमरी और साथ ही एमी वर्क देखने को मिलने जा रहे हैं। तीनों के तीनों करेक्टर इस फिल्म के अंदर जो कि लीड रोल्स में देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर ये film two July ninth July two thousand twenty four में रिलीज़ होगी। और आप इस फिल्म के लिए कितना एक्साइटेड हैं कमेंट बॉक्स में बता देना। अगर आप सुने इस फिल्म को अभी तक नहीं देखा तो इस फिल्म को OTT platform Amazon Prime पर जाके देखो, एंजॉय करो और कमेंट बॉक्स में ओपिनियन भी बताना है। अगर आप सुने देखा हुआ है तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी, इस फिल्म में कॉमेडी आपको कैसी लगी थी वो भी आप सुने लाजमी बताना है। और वीडियो को भी लाइक और शेयर करना है, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब करना है। और साथ ही इस फिल्म के सेकंड पार्ट के लिए एक्साइटेड हो उससे रिलेटेड अपडेटेड रहने के लिए चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना और वीडियो को भी लाइक शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ और पर चैनल को सब्सक्राइब करके जा। Welcome back the another video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ बॉलीवुड की फिल्म कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म गुड न्यूज़। 2019 की फिल्म है गुड न्यूज़ और फिल्म को सेंसर की तरफ से दो घंटे इकतीस मिनट का रनिंग टाइम मिला हुआ था और ये एक सुपर हिट कॉमेडी ड्रामा वाली फिल्म थी। हमें इस फिल्म में लीड कास्ट में देखने को मिल गए थे Akshay Kumar और यहाँ पर देखने को मिले थे Diljit Dosanjh जो कि आजकल उनको कोई नहीं जान कौन नहीं जानता क्योंकि वो पंजाबी इंडस्ट्री से बिलोंग करते हैं, बट फिर भी वो एक बहुत ही अच्छे कमाल के जो कि बहुत ही अच्छे एक्टर हैं और कॉमेडी उनकी बहुत ही नेक्स्ट लेवल होती है और वो एक साथ ही साथ सिंगर भी हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात करें गुड न्यूज़ फिल्म की, तो ये एक 2019 में रिलीज़ की कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी और इस फिल्म में हमें कॉमेडी बहुत ही अच्छी कमाल की देखने को मिल जाती है और साथ ही इस फिल्म के अंदर हमें जो कि एक एंटरटेनिंग कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म देखने को मिलेगी। कैसी है ये फिल्म, आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी, सारी बात करूँगा इसी वीडियो में। तो अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक कर दें और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। तो यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ गुड न्यूज़ मूवी की 2019 की। ये हिंदी लैंग्वेज की फिल्म थी और ये कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी और फिल्म को रनिंग टाइम मिला हुआ था दो घंटे इकतीस मिनट का और ten by six point eight की रेटिंग भी मिली हुई है। और यहाँ पर बात करें इस फिल्म के बारे में तो ये साथ ही फिल्म को जो कि eighty six percent eight sorry eighty three percent like भी मिले हुए हैं। राज मेहता ने इस फिल्म को डायरेक्ट किया हुआ है। बॉक्स पर इस फिल्म ने three point one eight six billion crore का यानी जो कि इन आर रुपीज़ में कलेक्शन किया, यानी तीन करोड़ का कलेक्शन किया था और ये फिल्म बॉक्स पर एक एवरेज फ्लॉप फिल्म रही थी। जी हाँ दोस्तों, देखा जाए तो ये फिल्म जो कि फ्लॉप फिल्म रही थी, लेकिन दोस्तों इस फिल्म का जो बजट वगैरह था ना वो काफ़ी शायद पचास से साठ करोड़ बजट था, लेकिन ये फिल्म बॉक्स पर फ्लॉप रही। इस फिल्म के अंदर हमें कॉमेडी बहुत ही अच्छी देखने को मिल जाती है, फिर भी ये फिल्म आपको एक दफ़ा देखनी चाहिए और आपको काफ़ी पसंद भी आएगी। तो इस फिल्म के अंदर आपको कॉमेडी जॉनरा की बहुत ही अच्छी स्टोरी देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर आप दोस्तों को बता दूँ इस फिल्म के बारे में, तो यहाँ पर डायरेक्ट किया राज मेहता ने और यहाँ पर स्टोरी को राइट किया है ज्योति कपूर ने और यहाँ पर ज्योति कपूर और ने डायलॉग्स को लिखा है ऋषभ शर्मा और यहाँ पर राज मेहता ने मिलकर डायलॉग्स को लिखा हुआ है। जो स्टोरी को ज्योति कपूर ने लिखा और यहाँ पर प्रोड्यूसर हैं हीरो याश जौहर और यहाँ पर अरुण भाटिया और यहाँ पर करण जौहर, अपूर्वा मेहता और यहाँ पर शशांक खैटन। और यहाँ पर दोस्तों बात करें सिनेमाटोग्राफी की, तो विष्णु जो कि राव ने सिनेमाटोग्राफी की हुई है, मनीष मोर ने इस फिल्म को जो कि म्यूज़िक दिया हुआ था और यहाँ पर सॉन्ग्स वगैरह साउंड ट्रैक वगैरह को म्यूज़िक दिया हुआ है। और यहाँ पर जो जॉन स्टेर एदवरी थे ना, वो बैकग्राउंड में म्यूज़िक दिया हुआ था। और यहाँ पर प्रोडक्शन कंपनी थी जी स्टूडियोज़, धर्मा प्रोडक्शन और कैप ऑफ गुड फिल्म्स। और यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी जी स्टूडियोज़ और फिल्म को 27 दिसंबर 2019 में रिलीज़ करवाया गया था। इस फिल्म का 132 करोड़ जो कि बजट था, सॉरी 132 जो कि मिनट इस फिल्म का रनिंग टाइम था। और ये फिल्म बॉक्स पे एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। बजट 70 करोड़ था और फिल्म ने टोटल बॉक्सेस पर 318 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। जी हाँ, सो बॉक्सेस पर 318 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। मुझे लगा ये फिल्म बॉक्सेस पर फ्लॉप है, नहीं नहीं इस फिल्म ने काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया था और एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी और ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई थी। जिस तरह के इस फिल्म के अंदर हमें जो कि सपोर्टिंग रोल में जिस तरह के सी हमें यहाँ पर कॉमेडी देखने को मिली थी ना, माइंड ब्लोइंग और बहुत ही कमाल की देखने को मिली थी। अब यहाँ पर जो कि इस फिल्म का सेकंड पार्ट भी बन रहा है जिसका नाम होगा बैड न्यूज़। और यहाँ पर जो कि उसका फिल्म में हमें देखने को मिलेंगे विक्की कौशल और यहाँ पर तृप्ति दिमरी और यहाँ पर एमी वर्क देखने को मिलने जा रहे हैं। जी हाँ, सो और जुलाई 2024 में रिलीज़ होगी और यहाँ पर मार्च में इस फिल्म की शूटिंग वगैरह भी स्टार्ट कर दी गई है।
और यहाँ पर आपको थोड़ा कास्ट में बता दूँ, यहाँ पर जो इस फिल्म यानी जो गुड न्यूज़ फिल्म थी ना, इस फिल्म में आपको देखने को मिल जाएंगे Akshay Kumar और वरुण बत्रा उनका नाम होता है। और यहाँ पर Kareena Kapoor इस फिल्म के अंदर जो कि दीप्ति यानी दीपू का रोल प्ले कर रही है। और यहाँ पर बत्रा की वाइफ है Diljit Dosanjh फिल्म में हनी बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ मोनिका जो कि मोनिका रोल प्ले कर रही है। तो नाम सेम होने की वजह से इनके स्पर्म वगैरह चेंज हो जाते हैं, जिसकी वजह से ये दोनों जो कि प्रेगनेंट हो जाती हैं। और यहाँ पर Akshay Kumar की वाइफ जो कि दूसरे के ये प्रेग्नेंट बन जाती है Diljit Dosanjh के जो कि एग से और यहाँ स्पर्म से। और यहाँ पर जो यानी Kaira Adwani है ना, वो Akshay Kumar के स्पर्म से हो जाती है। तो ये सारा कुछ चेंज इस फिल्म के अंदर कॉमेडी जॉनरा का सीन देखने को मिलता है और वो कैसे जो कि उनके बच्चे होते हैं और यहाँ पर कॉमेडी कैसे चलती रहती है और यहाँ पर आपको एंटरटेन भी बहुत ही अच्छी करेगी। अगर आपने अभी तक इस फिल्म को नहीं देखा तो इस फिल्म को ऑफिशियली एक दफ़ा देख सकती हो और आपको आप उसको काफ़ी पसंद भी आएगी। सबसे पहले यहाँ पर कास्ट के बारे में बता दूँ तो यहाँ पर Akshay Kumar इस फिल्म के अंदर वरुण बत्रा का रोल प्ले करें, kareena kapoor खान इस फिल्म के अंदर दीप्ति दीपू का रोल प्ले कर रहे हैं, यहाँ पर Diljit Dosanjh इस फिल्म के अंदर हनी बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर Kaira Adwani मोनिका का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर तसी इक्का चोपड़ा इस फिल्म के अंदर डॉक्टर संध्या जोशी का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर आदिल हुसैन इस फिल्म के अंदर डॉक्टर आनंद जोशी का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर अंजाना सुखनी जो कि एडवोकेट ऋषा अजुहा का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर फैसल राशिद भी हैं, विवेक अजु अजुहा का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर सुनीता धेयर मन मनोज मनजोत बत्रा का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर अंशिका सूद इस फिल्म के अंदर I F I V F hospital reception का काम कर रही है और यहाँ पर युवतका मोंके इस फिल्म के अंदर पेशेंस का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर ऋचा कपूर इस फिल्म के अंदर रीता बत्रा का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर प्रदीप कुचुरेजा इस फिल्म के अंदर राजन बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर कविता पैस इस फिल्म के अंदर कामनी का काशवा का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर शिवम पैल जो कि इस फिल्म के अंदर एयरपोर्ट कैब ड्राइवर का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर कर्ण अश्वर जो कि आकाश का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर विश्व शर्मा इस फिल्म के अंदर ओल्ड I V F patient का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर उदय धरप इस फिल्म के अंदर पेशेंट एट I F centre का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर अपीयरेंस रोल में इस फिल्म के अंदर हमें देखने को मिला करण जौहर जो कि चंडीगढ़ में जो सॉन्ग था ना उसके अंदर अपीयरेंस रोल में देखने को मिले थे। बादशाह भी जो कि चंडीगढ़ सॉन्ग में थे और यहाँ पर हार्दिक संधू भी जो कि चंडीगढ़ सॉन्ग में थे और यहाँ पर सुखे सुखबीर इस फिल्म के जो सौदा खड़ा खड़ा जो सॉन्ग था उसमें जो कि कैमरा रोल में देखने को मिले थे। और यहाँ पर मोहित रैना इस फिल्म के अंदर मुराराई फ्लाइट जो है ना वहाँ पर पैसेंजर के रोल में कैमरा रोल में देखने को मिले हैं। तो ये सारी कास्ट वगैरह थी जो हमें इस फिल्म के अंदर कैस्ट अपीयरेंस में देखने को मिली थी, सपोर्टिंग रोल करते हुए दिखाई दी थी। और यहाँ पर आपको बता दूँ थोड़ा सा इस फिल्म के बारे में, टोटल इस फिल्म के सॉन्ग्स वगैरह कितने हैं और इस सॉन्ग्स वगैरह की लेंथ है जो वो सत्ताईस मिनट पचपन सेकेंड है। और ये सारे सॉन्ग्स हिंदी में आपको जी म्यूज़िक के कंपनी के यूट्यूब चैनल पर ऑडियो वीडियो फॉर्मेट में देखने और सुनने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर आपको बता दूँ ये फिल्म आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी OTT प्लेटफॉर्म पर, तो वो भी आपको बता दूंगा। लेकिन आपको बता दूँ ये फिल्म जो OTT प्लेटफॉर्म पर रहना वो भी आपको बहुत ही अच्छी जो कि OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी। लेकिन इस फिल्म के बारे में बताऊं तो ये एक बहुत ही अच्छी कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है और यहाँ पर आपको काफ़ी भी कॉमेडी अच्छी देखने को मिलेगी।
टोटल आप इस फिल्म के जो आठ सॉन्ग्स हैं ना, आठ सॉन्ग्स की लेंथ है सत्ताईस मिनट पचपन सेकेंड और ये आपको यूट्यूब पर जी म्यूज़िक कंपनी के यूट्यूब चैनल पर ऑडियो वीडियो फॉर्मेट देखने और सुनने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको आगे बता दूँ इस फिल्म के बारे में, तो ये फिल्म आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी जो कि अमेजॉन प्राइम पर। जी हाँ, सो twenty two Feb two thousand twenty में इस फिल्म को जो कि रिलीज़ करवाया गया था फरवरी में। जी हाँ, सो ये फिल्म फैब में 2020 में रिलीज़ की गई थी OTT platform Amazon Prime Video पर। तो अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो जाके देख लेना। और साथ ही इस फिल्म के सीक्वल पार्ट के लिए यानी जो बैड न्यूज़ मूवी होने वाली है ना, वो विक्की कौशल और यहाँ पर तृप्ति दिमरी और साथ ही एमी वर्क देखने को मिलने जा रहे हैं। तीनों के तीनों करेक्टर इस फिल्म के अंदर जो कि लीड रोल्स में देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर ये फिल्म टू जुलाई नाइन्थ जुलाई 2024 में रिलीज़ होगी। और आप इस फिल्म के लिए कितना एक्साइटेड हैं कमेंट बॉक्स में बता देना। अगर आप सुने इस फिल्म को अभी तक नहीं देखा तो इस फिल्म को OTT platform Amazon Prime पर जाके देखो, एंजॉय करो और कमेंट बॉक्स में ओपिनियन भी बताना है। अगर आप सुने देखा हुआ है तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी, इस फिल्म में कॉमेडी आपको कैसी लगी थी वो भी आप सुने लाजमी बताना है। और वीडियो को भी लाइक और शेयर करना है, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब करना है। और साथ ही इस फिल्म के सेकंड पार्ट के लिए एक्साइटेड हो उससे रिलेटेड अपडेटेड रहने के लिए चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना और वीडियो को भी लाइक शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ और पर चैनल को सब्सक्राइब करके जा। Welcome back the another video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ बॉलीवुड की फिल्म कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म गुड न्यूज़। 2019 की फिल्म है गुड न्यूज़ और फिल्म को सेंसर की तरफ से दो घंटे इकतीस मिनट का रनिंग टाइम मिला हुआ था और ये एक सुपर हिट कॉमेडी ड्रामा वाली फिल्म थी। हमें इस फिल्म में लीड कास्ट में देखने को मिल गए थे Akshay Kumar और यहाँ पर देखने को मिले थे Diljit Dosanjh, जो कि आजकल उनको कोई नहीं जान कौन नहीं जानता क्योंकि वो पंजाबी इंडस्ट्री से बिलोंग करते हैं, बट फिर भी वो एक बहुत ही अच्छे कमाल के जो कि बहुत ही अच्छे एक्टर हैं और कॉमेडी उनकी बहुत ही नेक्स्ट लेवल होती है और वो एक साथ ही साथ सिंगर भी हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात करें गुड न्यूज़ फिल्म की, तो ये एक 2019 में रिलीज़ की कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी और इस फिल्म में हमें कॉमेडी बहुत ही अच्छी कमाल की देखने को मिल जाती है और साथ ही इस फिल्म के अंदर हमें जो कि एक एंटरटेनिंग कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म देखने को मिलेगी। कैसी है ये फिल्म, आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी, सारी बात करूंगा इसी वीडियो में। तो अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक कर दें और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। तो यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ गुड न्यूज़ मूवी की 2019 की। ये हिंदी लैंग्वेज की फिल्म थी और ये कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी और फिल्म को रनिंग टाइम मिला हुआ था दो घंटे इकतीस मिनट का और ten by six point eight की रेटिंग भी मिली हुई है। और यहाँ पर बात करें इस फिल्म के बारे में तो ये साथ ही फिल्म को जो कि eighty six percent eight sorry eighty three percent like भी मिले हुए हैं। राज मेहता ने इस फिल्म को डायरेक्ट किया हुआ है। बॉक्स पर इस फिल्म ने three point one eight six billion crore का यानी जो कि इन आर रुपीज़ में कलेक्शन किया, यानी तीन करोड़ का कलेक्शन किया था। और ये फिल्म बॉक्स पर एक एवरेज फ्लॉप फिल्म रही थी। जी हाँ दोस्तों, देखा जाए तो ये फिल्म जो कि फ्लॉप फिल्म रही थी, लेकिन दोस्तों इस फिल्म का जो Budget वगैरह था ना वो काफ़ी शायद 50 से 60 करोड़ Budget था, लेकिन ये फिल्म बॉक्स पर फ्लॉप रही। इस फिल्म के अंदर हमें कॉमेडी बहुत ही अच्छी देखने को मिल जाती है, फिर भी ये फिल्म आपको एक दफ़ा देखनी चाहिए और आपको काफ़ी पसंद भी आएगी। तो इस फिल्म के अंदर आपको कॉमेडी जॉनरा की बहुत ही अच्छी स्टोरी देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर आप दोस्तों को बता दूँ इस फिल्म के बारे में, तो यहाँ पर डायरेक्ट किया राज मेहता ने और यहाँ पर स्टोरी को राइट किया है ज्योति कपूर ने और यहाँ पर ज्योति कपूर और ने डायलॉग्स को लिखा है ऋषभ शर्मा और यहाँ पर राज मेहता ने मिलकर डायलॉग्स को लिखा हुआ है। जो स्टोरी को ज्योति कपूर ने लिखा और यहाँ पर प्रोड्यूसर हैं हीरो याश जौहर और यहाँ पर अरुण भाटिया और यहाँ पर करण जौहर, अपूर्वा मेहता और यहाँ पर शशांक खैटन। और यहाँ पर दोस्तों बात करें सिनेमाटोग्राफी की तो विष्णु जो कि राव ने सिनेमाटोग्राफी की हुई है, मनीष मोर ने इस फिल्म को जो कि म्यूज़िक दिया हुआ था और यहाँ पर सॉन्ग्स वगैरह साउंड ट्रैक वगैरह को म्यूज़िक दिया हुआ है। और यहाँ पर जो जॉन स्टेर एदवरी थे ना वो बैकग्राउंड में म्यूज़िक दिया हुआ था। और यहाँ पर प्रोडक्शन कंपनी थी जी स्टूडियोज़, धर्मा प्रोडक्शन और कैप ऑफ गुड फिल्म्स। और यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी जी स्टूडियोज़ और फिल्म को 27 दिसंबर 2019 में रिलीज़ करवाया गया था। इस फिल्म का 132 करोड़ जो कि Budget था, सॉरी 132 जो कि मिनट इस फिल्म का रनिंग टाइम था। और ये फिल्म बॉक्स पे एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। Budget 70 करोड़ था और फिल्म ने टोटल बॉक्सेस पर 318 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। जी हाँ, सो बॉक्सेस पर 318 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। मुझे लगा ये फिल्म बॉक्सेस पर फ्लॉप है, लेकिन नहीं, इस फिल्म ने काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया था और एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी और ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई थी। जिस तरह के इस फिल्म के अंदर हमें जो कि सपोर्टिंग रोल में जिस तरह के सी हमें यहाँ पर कॉमेडी देखने को मिली थी ना, माइंड ब्लोइंग और बहुत ही कमाल की देखने को मिली थी। अब यहाँ पर जो कि इस फिल्म का सेकंड पार्ट भी बन रहा है जिसका नाम होगा बैड न्यूज़। और यहाँ पर जो कि उसका फिल्म में हमें देखने को मिलेंगे विक्की कौशल और यहाँ पर तृप्ति दिमरी और यहाँ पर एमी वर्क देखने को मिलने जा रहे हैं। जी हाँ, सो और जुलाई 2024 में रिलीज़ होगी और यहाँ पर मार्च में इस फिल्म की शूटिंग वगैरह भी स्टार्ट कर दी गई है। और यहाँ पर आप इसको थोड़ा कास्ट में बता दूँ, यहाँ पर जो इस फिल्म यानी जो गुड न्यूज़ फिल्म थी ना, इस फिल्म में आपको देखने को मिल जाएंगे Akshay Kumar और वरुण बत्रा उनका नाम होता है। और यहाँ पर क-, kareena kapoor इस फिल्म के अंदर जो कि दीप्ति यानी दीपू का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर बत्रा की वाइफ है Diljit Dosanjh फिल्म में हनी बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ मोनिका जो कि मोनिका रोल प्ले कर रही है। तो नाम सेम होने की वजह से इनके स्पर्म वगैरह चेंज हो जाते हैं, जिसकी वजह से ये दोनों जो कि प्रेग्नेंट हो जाती हैं। और यहाँ पर Akshay Kumar की वाइफ जो कि दूसरे के ये प्रेग्नेंट बन जाती है Diljit Dosanjh के जो कि एग से और यहाँ स्पर्म से। और यहाँ पर जो अ, यानी Kaira Adwani है ना वो Akshay Kumar के स्पर्म से हो जाती है। तो ये सारा कुछ चेंज इस फिल्म के अंदर कॉमेडी जॉनरा का सीन देखने को मिलता है और वो कैसे जो कि उनके बच्चे होते हैं और यहाँ पर कॉमेडी कैसे चलती रहती है और यहाँ पर आपको एंटरटेन भी बहुत ही अच्छी करेगी। अगर आपने अभी तक इस फिल्म को नहीं देखा तो इस फिल्म को ऑफिशियली एक दफ़ा देख सकती हो और आपको आप दोस्तों को काफ़ी पसंद भी आएगी। सबसे पहले यहाँ पर कास्ट के बारे में बता दूँ तो यहाँ पर Akshay Kumar इस फिल्म के अंदर वरुण बत्रा का रोल प्ले करें, kareena kapoor खान इस फिल्म के अंदर दीप्ति दीपू का रोल प्ले कर रहे हैं, यहाँ पर Diljit Dosanjh इस फिल्म के अंदर हनी बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर Kaira Adwani मोनिका का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर तसी इक्का चोपड़ा इस फिल्म के अंदर डॉक्टर संध्या जोशी का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर आदिल हुसैन इस फिल्म के अंदर डॉक्टर आनंद जोशी का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर अंजाना सुखनी जो कि एडवोकेट ऋषा अजुहा का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर फैसल राशिद भी हैं, विवेक अजु अजुहा का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर सुनीता धेयर मन मनोज मनजोत बत्रा का रोल प्ले कर रही है। और यहाँ पर अंशिका सूद इस फिल्म के अंदर I F I V F hospital reception का काम कर रही है। और यहाँ पर युवतका मोंके इस फिल्म के अंदर पेशेंस का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर ऋचा कपूर इस फिल्म के अंदर रीता बत्रा का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर प्रदीप कुचुरेजा इस फिल्म के अंदर राजन बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर कविता पैस इस फिल्म के अंदर कामनी का अश्वा का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर शिवम पैल जो कि इस फिल्म के अंदर एयरपोर्ट कैब ड्राइवर का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर कर्ण अश्वर जो कि आकाश का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर विश्व शर्मा इस फिल्म के अंदर ओल्ड आईवीएफ पेशेंट का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर उदय धरप इस फिल्म के अंदर पेशेंट एट आईएफ सेंटर का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर अपीयरेंस रोल में इस फिल्म के अंदर हमें देखने को मिला करण जौहर जो कि चंडीगढ़ में जो सॉन्ग था ना उसके अंदर अपीयरेंस रोल में देखने को मिले थे। बादशाह भी जो कि चंडीगढ़ सॉन्ग में थे। और यहाँ पर हार्दिक संधू भी जो कि चंडीगढ़ सॉन्ग में थे। और यहाँ पर सुखे सुखबीर इस फिल्म के जो सौदा खड़ा खड़ा जो सॉन्ग था उसमें जो कि कैमरा रोल में देखने को मिले थे। और यहाँ पर मोहित रैना इस फिल्म के अंदर मुराराई फ्लाइट जो है ना वहाँ पर पैसेंजर के रोल में कैमरा रोल में देखने को मिले हैं। तो ये सारी कास्ट वगैरह थी जो हमें इस फिल्म के अंदर कैस्ट अपीयरेंस में देखने को मिली थी, सपोर्टिंग रोल करते हुए दिखाई दी थी। और यहाँ पर आपको बता दूँ थोड़ा सा इस फिल्म के बारे में, टोटल इस फिल्म के सॉन्ग्स वगैरह कितने हैं और इस सॉन्ग्स वगैरह की लेंथ है जो वो सत्ताईस मिनट पचपन सेकेंड है। और ये सारे सॉन्ग्स हिंदी में आपको जी म्यूज़िक के कंपनी के यूट्यूब चैनल पर ऑडियो वीडियो फॉर्मेट में देखने और सुनने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर आपको बता दूँ ये फिल्म आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी OTT प्लेटफॉर्म पर, तो वो भी आपको बता दूंगा। लेकिन आपको बता दूँ ये फिल्म जो OTT प्लेटफॉर्म पर रहना वो भी आपको बहुत ही अच्छी जो कि OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी। लेकिन इस फिल्म के बारे में बताऊं तो ये एक बहुत ही अच्छी कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है और यहाँ पर आपको काफ़ी भी कॉमेडी अच्छी देखने को मिलेगी। टोटल आप इस फिल्म के जो आठ सॉन्ग्स हैं ना, आठ सॉन्ग्स की लेंथ है सत्ताईस मिनट पचपन सेकंड और ये आपको यूट्यूब पर जी म्यूज़िक कंपनी के यूट्यूब चैनल पर ऑडियो वीडियो फॉर्मेट देखने और सुनने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको आगे बता दूँ इस फिल्म के बारे में, तो ये फिल्म आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी जो कि अमेजॉन प्राइम पर। जी हाँ, सो twenty two Feb two thousand twenty में इस फिल्म को जो कि रिलीज़ करवाया गया था फरवरी में। जी हाँ, सो ये फिल्म फैब में 2020 में रिलीज़ की गई थी OTT platform Amazon Prime Video पर। तो अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो जाके देख लेना। और साथ ही इस फिल्म के सीक्वल पार्ट के लिए यानी जो बैड न्यूज़ मूवी होने वाली है ना, वो विक्की कौशल और यहाँ पर तृप्ति दिमरी और साथ ही एमी वर्क देखने को मिलने जा रहे हैं। तीनों के तीनों करेक्टर इस फिल्म के अंदर जो कि लीड रोल्स में देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर ये फिल्म टू जुलाई नाइन्थ जुलाई 2024 में रिलीज़ होगी। और आप इस फिल्म के लिए कितना एक्साइटेड हैं कमेंट बॉक्स में बता देना। अगर आप सुने इस फिल्म को अभी तक नहीं देखा तो इस फिल्म को OTT platform Amazon Prime पर जाके देखो, एंजॉय करो और कमेंट बॉक्स में ओपिनियन भी बताना है। अगर आप सुने देखा हुआ है तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी, इस फिल्म में कॉमेडी आपको कैसी लगी थी वो भी आप सुने लाजमी बताना है। और वीडियो को भी लाइक और शेयर करना है, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब करना है। और साथ ही इस फिल्म के सेकंड पार्ट के लिए एक्साइटेड हो उससे रिलेटेड अपडेटेड रहने के लिए चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना और वीडियो को भी लाइक शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ। और पर चैनल को सब्सक्राइब करके जा। Come back the another video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ बॉलीवुड की फिल्म कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म Good Newwz. 2019 की फिल्म है Good Newwz और फिल्म को सेंसर की तरफ से दो घंटे इकतीस मिनट का रनिंग टाइम मिला हुआ था और ये एक सुपर हिट कॉमेडी ड्रामा वाली फिल्म थी। हमें इस फिल्म में लीड कास्ट में देखने को मिल गए थे Akshay Kumar और यहाँ पर देखने को मिले थे Diljit Dosanjh, जो कि आजकल उनको कोई नहीं जान कौन नहीं जानता क्योंकि वो पंजाबी इंडस्ट्री से बिलोंग करते हैं, बट फिर भी वो एक बहुत ही अच्छे कमाल के जो कि बहुत ही अच्छे एक्टर हैं और कॉमेडी उनकी बहुत ही नेक्स्ट लेवल होती है और वो एक साथ ही साथ सिंगर भी हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात करें Good Newwz फिल्म की, तो ये एक 2019 में रिलीज़ की कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी और इस फिल्म में हमें कॉमेडी बहुत ही अच्छी कमाल की देखने को मिल जाती है और साथ ही इस फिल्म के अंदर हमें जो कि एक एंटरटेनिंग कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म देखने को मिलेगी। कैसी है ये फिल्म, आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी, सारी बात करूँगा इसी वीडियो में। तो अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक कर दें और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। तो यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ Good Newwz movie की 2019 की। ये हिंदी लैंग्वेज की फिल्म थी और ये कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी और फिल्म को रनिंग टाइम मिला हुआ था दो घंटे इकतीस मिनट का और टेन बाय सिक्स पॉइंट एट की रेटिंग भी मिली हुई है। और यहाँ पर बात करें इस फिल्म के बारे में तो ये साथ ही फिल्म को जो कि eighty six percent eight sorry eighty three percent like भी मिले हुए हैं। राज मेहता ने इस फिल्म को डायरेक्ट किया हुआ है। बॉक्स पर इस फिल्म ने three point one eight six billion crore का यानी जो कि इन रुपीज़ में कलेक्शन किया, यानी तीन करोड़ का कलेक्शन किया था और ये फिल्म बॉक्स पर एक एवरेज फ्लॉप फिल्म रही थी। जी हाँ दोस्तों, देखा जाए तो ये फिल्म जो कि फ्लॉप फिल्म रही थी, लेकिन दोस्तों इस फिल्म का जो Budget वगैरह था ना वो काफ़ी शायद पचास से साठ करोड़ Budget था, लेकिन ये फिल्म बॉक्स पर फ्लॉप रही। इस फिल्म के अंदर हमें कॉमेडी बहुत ही अच्छी देखने को मिल जाती है, फिर भी ये फिल्म आपको एक दफ़ा देखनी चाहिए और आपको काफ़ी पसंद भी आएगी। तो इस फिल्म के अंदर आपको कॉमेडी जॉनरा की बहुत ही अच्छी स्टोरी देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर आप दोस्तों को बता दूँ इस फिल्म के बारे में, तो यहाँ पर डायरेक्ट किया राज मेहता ने और यहाँ पर स्टोरी को राइट किया है ज्योति कपूर ने और यहाँ पर ज्योति कपूर और ने डायलॉग्स को लिखा है ऋषभ शर्मा और यहाँ पर राज मेहता ने मिलकर डायलॉग्स को लिखा हुआ है। जो स्टोरी को ज्योति कपूर ने लिखा और यहाँ पर प्रोड्यूसर हैं हीरो यश जौहर और यहाँ पर अरुण भाटिया और यहाँ पर करण जौहर, अपूर्वा मेहता और यहाँ पर शशांक खैटन। और यहाँ पर दोस्तों बात करें सिनेमाटोग्राफी की तो विष्णु जो कि राव ने सिनेमाटोग्राफी की हुई है, मनीष मोर ने इस फिल्म को जो कि म्यूज़िक दिया हुआ था और यहाँ पर सॉन्ग्स वगैरह साउंड ट्रैक वगैरह को म्यूज़िक दिया हुआ है। और यहाँ पर जो जॉन स्टेर एदवरी थे ना वो बैकग्राउंड में म्यूज़िक दिया हुआ था। और यहाँ पर प्रोडक्शन कंपनी थी जी स्टूडियोज़, धर्मा प्रोडक्शन और कैप ऑफ गुड फिल्म्स। और यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी जी स्टूडियोज़ और फिल्म को 27 दिसंबर 2019 में रिलीज़ करवाया गया था। इस फिल्म का एक करोड़ जो कि बजट था, सॉरी 132 जो कि मिनट इस फिल्म का रनिंग टाइम था। और ये फिल्म बॉक्स पे एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। बजट 70 करोड़ था और फिल्म ने टोटल बॉक्सेस पर 318 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। जी हाँ, सो बॉक्सेस पर 318 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। मुझे लगा ये फिल्म बॉक्सेस पर फ्लॉप है, लेकिन नहीं, इस फिल्म ने काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया था और एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी और ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई थी। जिस तरह के इस फिल्म के अंदर हमें जो कि सपोर्टिंग रोल में जिस तरह के सी हमें यहाँ पर कॉमेडी देखने को मिली थी ना, माइंड ब्लोइंग और बहुत ही कमाल की देखने को मिली थी। अब यहाँ पर जो कि इस फिल्म का सेकंड पार्ट भी बन रहा है जिसका नाम होगा बैड न्यूज़। और यहाँ पर जो कि उसका फिल्म में हमें देखने को मिलेंगे विक्की कौशल और यहाँ पर तृप्ति दिमरी और यहाँ पर एमी वर्क देखने को मिलने जा रहे हैं। जी हाँ, सो और जुलाई 2024 में रिलीज़ होगी और यहाँ पर मार्च में इस फिल्म की शूटिंग वगैरह भी स्टार्ट कर दी गई है। और यहाँ पर आप इसको थोड़ा कास्ट में बता दूँ, यहाँ पर जो इस फिल्म यानी जो गुड न्यूज़ फिल्म थी ना, इस फिल्म में आपको देखने को मिल जाएंगे Akshay Kumar और वरुण बत्रा उनका नाम होता है। और यहाँ पर क-, kareena kapoor इस फिल्म के अंदर जो कि दीप्ति यानी दीपू का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर बत्रा की वाइफ है Diljit Dosanjh फिल्म में हनी बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ मोनिका जो कि मोनिका रोल प्ले कर रही है। तो नाम सेम होने की वजह से इनके स्पर्म वगैरह चेंज हो जाते हैं, जिसकी वजह से ये दोनों जो कि प्रेग्नेंट हो जाती हैं। और यहाँ पर Akshay Kumar की वाइफ जो कि दूसरे के ये प्रेग्नेंट बन जाती है Diljit Dosanjh के जो कि एग से और यहाँ स्पर्म से। और यहाँ पर जो यानी Kaira Adwani है ना, वो Akshay Kumar के स्पर्म से हो जाती है। तो ये सारा कुछ चेंज इस फिल्म के अंदर कॉमेडी जॉनरा का सीन देखने को मिलता है और वो कैसे जो कि उनके बच्चे होते हैं और यहाँ पर कॉमेडी कैसे चलती रहती है और यहाँ पर आपको एंटरटेन भी बहुत ही अच्छी करेगी। अगर आपने अभी तक इस फिल्म को नहीं देखा तो इस फिल्म को ऑफिशियली एक दफ़ा देख सकती हो और आपको आप उसको काफ़ी पसंद भी आएगी। सबसे पहले यहाँ पर कास्ट के बारे में बता दूँ तो यहाँ पर Akshay Kumar इस फिल्म के अंदर वरुण बत्रा का रोल प्ले करें, kareena kapoor खान इस फिल्म के अंदर दीप्ति दीपू का रोल प्ले कर रहे हैं, यहाँ पर Diljit Dosanjh इस फिल्म के अंदर हनी बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर Kaira Adwani मोनिका का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर तसी इका चोपड़ा इस फिल्म के अंदर डॉक्टर संध्या जोशी का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर आदिल हुसैन इस फिल्म के अंदर डॉक्टर आनंद जोशी का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर अंजाना सुखनी जो कि एडवोकेट ऋषा अजुहा का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर फैसल राशिद भी हैं, विवेक अजु, अजुहा का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर सुनीता धेर मन, मनोज मनजोत बत्रा का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर अंशिका सूद इस फिल्म के अंदर I F I V F F hospital reception का काम कर रही है और यहाँ पर युवतका मोंके इस फिल्म के अंदर पेशेंस का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर ऋचा कपूर इस फिल्म के अंदर रीता बत्रा का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर प्रदीप कुचुरेजा इस फिल्म के अंदर राजन बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर कविता पैस इस फिल्म के अंदर कामनी का अश्वा का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर शिवम पैल जो कि इस फिल्म के अंदर एयरपोर्ट कैब ड्राइवर का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर कर्ण अश्वर जो कि आकाश का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर विश्व शर्मा इस फिल्म के अंदर ओल्ड I V F patient का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर उदय धरप इस फिल्म के अंदर पेशेंट एट I F centre का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर अपीयरेंस रोल में इस फिल्म के अंदर हमें देखने को मिला करण जौहर जो कि चंडीगढ़ में जो सॉन्ग था ना उसके अंदर अपीयरेंस रोल में देखने को मिले थे। बादशाह भी जो कि चंडीगढ़ सॉन्ग में थे और यहाँ पर हार्दिक संधू भी जो कि चंडीगढ़ सॉन्ग में थे और यहाँ पर सुखे सुखबीर इस फिल्म के जो सौदा खड़ा खड़ा जो सॉन्ग था उसमें जो कि कैमरा रोल में देखने को मिले थे। और यहाँ पर मोहित रैना इस फिल्म के अंदर मुराराई फ्लाइट जो है ना वहाँ पर पैसेंजर के रोल में कैमरा रोल में देखने को मिले हैं।
तो ये सारी कास्ट वगैरह थी जो हमें इस फिल्म के अंदर कैस्ट अपीयरेंस में देखने को मिली थी, सपोर्टिंग रोल करते हुए दिखाई दी थी। और यहाँ पर आपको बता दूँ थोड़ा सा इस फिल्म के बारे में, टोटल इस फिल्म के सॉन्ग्स वगैरह कितने हैं और इस सॉन्ग्स वगैरह की लेंथ है जो वो सत्ताईस मिनट पचपन सेकेंड है। और ये सारे सॉन्ग्स हिंदी में आपको जी म्यूज़िक के कंपनी के यूट्यूब चैनल पर ऑडियो वीडियो फॉर्मेट में देखने और सुनने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर आपको बता दूँ ये फिल्म आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी OTT प्लेटफॉर्म पर, तो वो भी आपको बता दूंगा। लेकिन आपको बता दूँ ये फिल्म जो OTT प्लेटफॉर्म पर रहना वो भी आपको बहुत ही अच्छी जो कि OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी। लेकिन इस फिल्म के बारे में बताऊं तो ये एक बहुत ही अच्छी कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है और यहाँ पर आपको काफ़ी भी कॉमेडी अच्छी देखने को मिलेगी। टोटल आप इस फिल्म के जो आठ सॉन्ग्स हैं ना, आठ सॉन्ग्स की लेंथ है सत्ताईस मिनट पचपन सेकंड और ये आपको यूट्यूब पर जी म्यूज़िक कंपनी के यूट्यूब चैनल पर ऑडियो वीडियो फॉर्मेट देखने और सुनने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको आगे बता दूँ इस फिल्म के बारे में, तो ये फिल्म आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी जो कि अमेजॉन प्राइम पर। जी हाँ, सो twenty two Feb two thousand twenty में इस फिल्म को जो कि रिलीज़ करवाया गया था फरवरी में। जी हाँ, सो ये फिल्म फैब में 2020 में रिलीज़ की गई थी OTT platform Amazon Prime Video पर। तो अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो जाके देख लेना। और साथ ही इस फिल्म के सीक्वल पार्ट के लिए यानी जो बैड न्यूज़ मूवी होने वाली है ना, वो विक्की कौशल और यहाँ पर तृप्ति दिमरी और साथ ही एमी वर्क देखने को मिलने जा रहे हैं। तीनों के तीनों करेक्टर इस फिल्म के अंदर जो कि लीड रोल्स में देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर ये फिल्म टू जुलाई नाइन्थ जुलाई 2024 में रिलीज़ होगी। और आप इस फिल्म के लिए कितना एक्साइटेड हैं कमेंट बॉक्स में बता देना। अगर आप सुने इस फिल्म को अभी तक नहीं देखा तो इस फिल्म को OTT platform Amazon Prime पर जाके देखो, एंजॉय करो और कमेंट बॉक्स में ओपिनियन भी बताना है। अगर आप सुने देखा हुआ है तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी, इस फिल्म में कॉमेडी आपको कैसी लगी थी वो भी आप सुने लाजमी बताना है। और वीडियो को भी लाइक और शेयर करना है, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब करना है। और साथ ही इस फिल्म के सेकंड पार्ट के लिए एक्साइटेड हो उससे रिलेटेड अपडेटेड रहने के लिए चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना और वीडियो को भी लाइक शेयर करना है अपने दोस्तों साथ और पर चैनल को सब्सक्राइब करके जा। Welcome back the another video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ बॉलीवुड की फिल्म कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म गुड न्यूज़। 2019 की फिल्म है गुड न्यूज़ और फिल्म को सेंसर की तरफ से दो घंटे इकतीस मिनट का रनिंग टाइम मिला हुआ था और ये एक सुपर हिट कॉमेडी ड्रामा वाली फिल्म थी। हमें इस फिल्म में लीड कास्ट में देखने को मिल गए थे Akshay Kumar और यहाँ पर देखने को मिले थे Diljit Dosanjh, जो कि आजकल उनको कोई नहीं जान कौन नहीं जानता क्योंकि वो पंजाबी इंडस्ट्री से बिलोंग करते हैं, बट फिर भी वो एक बहुत ही अच्छे कमाल के जो कि बहुत ही अच्छे एक्टर हैं और कॉमेडी उनकी बहुत ही नेक्स्ट लेवल होती है और वो एक साथ ही साथ सिंगर भी हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात करें गुड न्यूज़ फिल्म की, तो ये एक 2019 में रिलीज़ की कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी और इस फिल्म में हमें कॉमेडी बहुत ही अच्छी कमाल की देखने को मिल जाती है और साथ ही इस फिल्म के अंदर हमें जो कि एक एंटरटेनिंग कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म देखने को मिलेगी।
कैसी है ये फिल्म, आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी, सारी बात करूँगा इसी वीडियो में। तो अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक कर दें और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। तो यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ गुड न्यूज़ मूवी की 2019 की। ये हिंदी लैंग्वेज की फिल्म थी और ये Comedy Drama जॉनरा की फिल्म थी और फिल्म को रनिंग टाइम मिला हुआ था दो घंटे इकतीस मिनट का और ten by six point eight की रेटिंग भी मिली हुई है। और यहाँ पर बात करें इस फिल्म के बारे में तो ये साथ ही फिल्म को जो कि eighty six percent eight sorry eighty three percent like भी मिले हुए हैं। राज मेहता ने इस फिल्म को डायरेक्ट किया हुआ है। बॉक्स पर इस फिल्म ने three point one eight six billion crore का यानी जो कि इन रुपीज़ में कलेक्शन किया, यानी तीन करोड़ का कलेक्शन किया था और ये फिल्म बॉक्स पर एक एवरेज फ्लॉप फिल्म रही थी। जी हाँ दोस्तों, देखा जाए तो ये फिल्म जो कि फ्लॉप फिल्म रही थी, लेकिन दोस्तों इस फिल्म का जो बजट वगैरह था ना वो काफ़ी शायद पचास से साठ करोड़ बजट था, लेकिन ये फिल्म बॉक्स पर फ्लॉप रही। इस फिल्म के अंदर हमें कॉमेडी बहुत ही अच्छी देखने को मिल जाती है, फिर भी ये फिल्म आपको एक दफ़ा देखनी चाहिए और आपको काफ़ी पसंद भी आएगी। तो इस फिल्म के अंदर आपको कॉमेडी जॉनरा की बहुत ही अच्छी स्टोरी देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर आप दोस्तों को बता दूँ इस फिल्म के बारे में तो यहाँ पर डायरेक्ट किया राज मेहता ने और यहाँ पर स्टोरी को राइट किया है ज्योति कपूर ने और यहाँ पर ज्योति कपूर और ने डायलॉग्स को लिखा है ऋषभ शर्मा और यहाँ पर राज मेहता ने मिलकर डायलॉग्स को लिखा हुआ है। जो स्टोरी को ज्योति कपूर ने लिखा और यहाँ पर प्रोड्यूसर हैं हीरो यश जौहर और यहाँ पर अरुण भाटिया और यहाँ पर करण जौहर, अपूर्वा मेहता और यहाँ पर शशांक खैटन। और यहाँ पर दोस्तों बात करें सिनेमाटोग्राफी की तो विष्णु जो कि राव ने सिनेमाटोग्राफी की हुई है, मनीष मोर ने इस फिल्म को जो कि म्यूज़िक दिया हुआ था और यहाँ पर सॉन्ग्स वगैरह साउंड ट्रैक वगैरह को म्यूज़िक दिया हुआ है। और यहाँ पर जो जॉन स्टेर एदवरी थे ना वो बैकग्राउंड में म्यूज़िक दिया हुआ था। और यहाँ पर प्रोडक्शन कंपनी थी जी स्टूडियोज़, धर्मा प्रोडक्शन और कैप ऑफ गुड फिल्म्स। और यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी जी स्टूडियोज़ और फिल्म को 27 दिसंबर 2019 में रिलीज़ करवाया गया था। इस फिल्म का 132 करोड़ जो कि बजट था, सॉरी 132 जो कि मिनट इस फिल्म का रनिंग टाइम था। और ये फिल्म बॉक्स पे एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। बजट 70 करोड़ था और फिल्म ने टोटल बॉक्सेस पर 318 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। जी हाँ, सो बॉक्सेस पर 318 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। मुझे लगा ये फिल्म बॉक्सेस पर फ्लॉप है, लेकिन नहीं, इस फिल्म में काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया था और एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी और ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई थी। जिस तरह के इस फिल्म के अंदर हमें जो कि एक सपोर्टिंग रोल में जिस तरह के सी हमें यहाँ पर कॉमेडी देखने को मिली थी ना, माइंड ब्लोइंग और बहुत ही कमाल की देखने को मिली थी। अब यहाँ पर जो कि इस फिल्म का सेकंड पार्ट भी बन रहा है जिसका नाम होगा बैड न्यूज़। और यहाँ पर जो कि उसका फिल्म में हमें देखने को मिलेंगे विक्की कौशल और यहाँ पर तृप्ति दिमरी और यहाँ पर एमी वर्क देखने को मिलने जा रहे हैं। जी हाँ, सो और जुलाई 2024 में रिलीज़ होगी और यहाँ पर मार्च में इस फिल्म की शूटिंग वगैरह भी स्टार्ट कर दी गई है। और यहाँ पर आप इसको थोड़ा कास्ट में बता दूँ, यहाँ पर जो इस फिल्म यानी जो गुड न्यूज़ फिल्म थी ना, इस फिल्म में आपको देखने को मिल जाएंगे Akshay Kumar और वरुण बत्रा उनका नाम होता है। और यहाँ पर क-, kareena kapoor इस फिल्म के अंदर जो कि दीप्ति यानी दीपू का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर बत्रा की वाइफ है Diljit Dosanjh फिल्म में हनी बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ मोनिका जो कि मोनिका रोल प्ले कर रही है। तो नाम सेम होने की वजह से इनके स्पर्म वगैरह चेंज हो जाते हैं, जिसकी वजह से ये दोनों जो कि प्रेग्नेंट हो जाती हैं और यहाँ पर Akshay Kumar की वाइफ जो कि दूसरे के प्रेग्नेंट बन जाती है Diljit Dosanjh के जो कि एग से और यहाँ स्पर्म से, और यहाँ पर जो यानी Kaira Adwani है ना वो Akshay Kumar के स्पर्म से हो जाती है। तो ये सारा कुछ चेंज इस फिल्म के अंदर कॉमेडी जॉनरा का सीन देखने को मिलता है और वो कैसे जो कि उनके बच्चे होते हैं और यहाँ पर कॉमेडी कैसे चलती रहती है और यहाँ पर आपको एंटरटेन भी बहुत ही अच्छी करेगी। अगर आपने अभी तक इस फिल्म को नहीं देखा तो इस फिल्म को ऑफिशियली एक दफ़ा देख सकती हो और आपको आप उसको काफ़ी पसंद भी आएगी। सबसे पहले यहाँ पर कास्ट के बारे में बता दूँ तो यहाँ पर Akshay Kumar इस फिल्म के अंदर वरुण बत्रा का रोल प्ले करें, kareena kapoor खान इस फिल्म के अंदर दीप्ति दीपू का रोल प्ले कर रहे हैं, यहाँ पर Diljit Dosanjh इस फिल्म के अंदर हनी बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर Kaira Adwani मोनिका का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर तसी इका चोपड़ा इस फिल्म के अंदर डॉक्टर संध्या जोशी का रोल प्ले कर रहे हैं, यहाँ पर आदिल हुसैन इस फिल्म के अंदर डॉक्टर आनंद जोशी का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर अंजाना सुखनी जो कि एडवोकेट ऋषा अजुहा का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर फैसल राशिद भी हैं, विवेक अजु अजुहा का रोल प्ले कर रहे हैं, यहाँ पर सुनीता धेर मन मनोज मनजोत बत्रा का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर अंशिका सूद इस फिल्म के अंदर I F I V F hospital reception का काम कर रही है और यहाँ पर युवतका मोंके इस फिल्म के अंदर पेशेंस का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर ऋचा कपूर इस फिल्म के अंदर रीता बत्रा का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर प्रदीप कुचुरेजा इस फिल्म के अंदर राजन बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर कविता पैस इस फिल्म के अंदर कामनी का अश्वा का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर शिवम पैल जो कि इस फिल्म के अंदर एयरपोर्ट कैब ड्राइवर का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर कर्ण अश्वर जो कि आकाश का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर विश्व शर्मा इस फिल्म के अंदर ओल्ड I V F patient का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर उदय धरप इस फिल्म के अंदर पेशेंट एट I F centre का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर अपीयरेंस रोल में इस फिल्म के अंदर हमें देखने को मिला करण जौहर जो कि चंडीगढ़ में जो सॉन्ग था ना उसके अंदर अपीयरेंस रोल में देखने को मिले थे। बादशाह भी जो कि चंडीगढ़ सॉन्ग में थे और यहाँ पर हार्दिक संधू भी जो कि चंडीगढ़ सॉन्ग में थे और यहाँ पर सुखे सुखबीर इस फिल्म के जो सौदा खड़ा खड़ा जो सॉन्ग था उसमें जो कि कैमरा रोल में देखने को मिले थे और यहाँ पर मोहित रैना इस फिल्म के अंदर मुराराई फ्लाइट जो है ना वहाँ पर पैसेंजर के रोल में कैमरा रोल में देखने को मिले हैं। तो ये सारी कास्ट वगैरह थी जो हमें इस फिल्म के अंदर कैस्ट अपीयरेंस में देखने को मिली थी, सपोर्टिंग रोल करते हुए दिखाई दी थी। और यहाँ पर आपको बता दूँ थोड़ा सा इस फिल्म के बारे में, टोटल इस फिल्म के सॉन्ग्स वगैरह कितने हैं और इस सॉन्ग्स वगैरह की लेंथ है जो वो सत्ताईस मिनट पचपन सेकेंड है। और ये सारे सॉन्ग्स हिंदी में आपको जी म्यूज़िक के कंपनी के यूट्यूब चैनल पर ऑडियो वीडियो फॉर्मेट में देखने और सुनने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर आपको बता दूँ ये फिल्म आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी OTT प्लेटफॉर्म पर, तो वो भी आपको बता दूंगा। लेकिन आपको बता दूँ ये फिल्म जो OTT प्लेटफॉर्म पर रहना वो भी आपको बहुत ही अच्छी जो कि OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी। लेकिन इस फिल्म के बारे में बताऊं तो ये एक बहुत ही अच्छी कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है और यहाँ पर आपको काफ़ी भी कॉमेडी अच्छी देखने को मिलेगी। टोटल आप इस फिल्म के जो आठ सॉन्ग्स हैं ना, आठ सॉन्ग्स की लेंथ है सत्ताईस मिनट पचपन सेकंड और ये आपको यूट्यूब पर जी म्यूज़िक कंपनी के यूट्यूब चैनल पर ऑडियो वीडियो फॉर्मेट देखने और सुनने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको आगे बता दूँ इस फिल्म के बारे में, तो ये फिल्म आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी जो कि अमेजॉन प्राइम पर। जी हाँ, सो twenty two Feb two thousand twenty में इस फिल्म को जो कि रिलीज़ करवाया गया था।
फरवरी में। जी हाँ सो ये फिल्म फेब में 2020 में रिलीज़ की गई थी OTT platform Amazon Prime Video पर। तो अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो जाके देख लेना। और साथ ही इस फिल्म के सीक्वल पार्ट के लिए यानी जो बैड न्यूज़ मूवी होने वाली है ना, वो विक्की कौशल और यहाँ पर तृप्ति दिमरी और साथ ही एमी वर्क देखने को मिलने जा रहे हैं। तीनों के तीनों करेक्टर इस फिल्म के अंदर जो कि लीड रोल्स में देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर ये फिल्म टू जुलाई नाइन्थ जुलाई 2024 में रिलीज़ होगी। और आप इस फिल्म के लिए कितना एक्साइटेड हैं कमेंट बॉक्स में बता देना। अगर आप सुने इस फिल्म को अभी तक नहीं देखा तो इस फिल्म को OTT platform Amazon Prime पर जाके देखो, एंजॉय करो और कमेंट बॉक्स में ओपिनियन भी बताना है। अगर आप सुने देखा हुआ है तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी, इस फिल्म में कॉमेडी आपको कैसी लगी थी वो भी आप सुने लाजमी बताना है। और वीडियो को भी लाइक और शेयर करना है, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब करना है। और साथ ही इस फिल्म के सेकंड पार्ट के लिए एक्साइटेड हो उससे रिलेटेड अपडेटेड रहने के लिए चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना और वीडियो को भी लाइक शेयर करना है अपने दोस्तों साथ और पर चैनल को सब्सक्राइब करके जा। Welcome back the another video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ बॉलीवुड की फिल्म कॉमेडी ड्रामा जोनरा की फिल्म गुड न्यूज़। 2019 की फिल्म है गुड न्यूज़ और फिल्म को सेंसर की तरफ से दो घंटे इकतीस मिनट का रनिंग टाइम मिला हुआ था और ये एक सुपर हिट कॉमेडी ड्रामा वाली फिल्म थी। हमें इस फिल्म में लीड कास्ट में देखने को मिल गए थे Akshay Kumar और यहाँ पर देखने को मिले थे Diljit Dosanjh, जो कि आजकल उनको कोई नहीं जान कौन नहीं जानता क्योंकि वो पंजाबी इंडस्ट्री से बिलोंग करते हैं, बट फिर भी वो एक बहुत ही अच्छे कमाल के जो कि बहुत ही अच्छे एक्टर हैं और कॉमेडी उनकी बहुत ही नेक्स्ट लेवल होती है और वो एक साथ ही साथ सिंगर भी हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात करें गुड न्यूज़ फिल्म की, तो ये एक 2019 में रिलीज़ की कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी और इस फिल्म में हमें कॉमेडी बहुत ही अच्छी कमाल की देखने को मिल जाती है और साथ ही इस फिल्म के अंदर हमें जो कि एक एंटरटेनिंग कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म देखने को मिलेगी। कैसी है ये फिल्म, आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी, सारी बात करूंगा इसी वीडियो में। तो अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक कर दें और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। तो यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ गुड न्यूज़ मूवी की 2019 की। ये हिंदी लैंग्वेज की फिल्म थी और ये कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी और फिल्म को रनिंग टाइम मिला हुआ था दो घंटे इकतीस मिनट का और टेन बाय सिक्स पॉइंट एट की रेटिंग भी मिली हुई है। और यहाँ पर बात करें इस फिल्म के बारे में तो ये साथ ही फिल्म को जो कि eighty six percent eight sorry eighty three percent like भी मिले हुए हैं। राज मेहता ने इस फिल्म को डायरेक्ट किया हुआ है। बॉक्सेस पर इस फिल्म ने three point one eight six billion crore का यानी जो कि इन आर रुपीज़ में कलेक्शन किया यानी तीन करोड़ का कलेक्शन किया था और ये फिल्म बॉक्सेस पर एक एवरेज फ्लॉप फिल्म रही थी। जी हाँ दोस्तों, देखा जाए तो ये फिल्म जो कि फ्लॉप फिल्म रही थी, लेकिन दोस्तों इस फिल्म का जो बजट वगैरह था ना वो काफ़ी शायद पचास से साठ करोड़ बजट था, लेकिन ये फिल्म बॉक्सेस पर फ्लॉप रही। इस फिल्म के अंदर हमें कॉमेडी बहुत ही अच्छी देखने को मिल जाती है, फिर भी ये फिल्म आपको एक दफ़ा देखनी चाहिए और आपको काफ़ी पसंद भी आएगी। तो इस फिल्म के अंदर आपको कॉमेडी जॉनरा की बहुत ही अच्छी स्टोरी देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर आप दोस्तों को बता दूं इस फिल्म के बारे में, तो यहाँ पर डायरेक्ट किया राज मेहता ने और यहाँ पर स्टोरी को राइट किया है ज्योति कपूर ने और यहाँ पर ज्योति कपूर और ने डायलॉग्स को लिखा है ऋषभ शर्मा और यहाँ पर राज मेहता ने मिलकर डायलॉग्स को लिखा हुआ है। जो स्टोरी को ज्योति कपूर ने लिखा और यहाँ पर प्रोड्यूसर हैं हीरो यश जौहर और यहाँ पर अरुण भाटिया और यहाँ पर करण जौहर, अपूर्वा मेहता और यहाँ पर शशांक खैटन।
और यहाँ पर दोस्तों बात करें सिनेमाटोग्राफी की तो विष्णु जो कि राव ने सिनेमाटोग्राफी की हुई है, मनीष मोर ने इस फिल्म को जो कि म्यूज़िक दिया हुआ था और यहाँ पर सॉन्ग्स वगैरह साउंड ट्रैक वगैरह को म्यूज़िक दिया हुआ है। और यहाँ पर जो जॉन स्टेर एदवरी थे ना वो बैकग्राउंड में म्यूज़िक दिया हुआ था। और यहाँ पर प्रोडक्शन कंपनी थी जी स्टूडियोज़, धर्मा प्रोडक्शन और कैप ऑफ गुड फिल्म्स। और यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी जी स्टूडियोज़ और फिल्म को 27 दिसंबर 2019 में रिलीज़ करवाया गया था। इस फिल्म का 132 करोड़ जो कि बजट था, सॉरी 132 जो कि मिनट इस फिल्म का रनिंग टाइम था। और ये फिल्म बॉक्स पे एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। बजट 70 करोड़ था और फिल्म ने टोटल बॉक्सेस पर 318 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। जी हाँ, सो बॉक्सेस पर 318 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। मुझे लगा ये फिल्म बॉक्सेस पर फ्लॉप है, लेकिन नहीं, इस फिल्म में काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया था और एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी और ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई थी। जिस तरह के इस फिल्म के अंदर हमें जो कि एक सपोर्टिंग रोल में जिस तरह के सी हमें यहाँ पर कॉमेडी देखने को मिली थी ना, माइंड ब्लोइंग और बहुत ही कमाल की देखने को मिली थी। अब यहाँ पर जो कि इस फिल्म का सेकंड पार्ट भी बन रहा है जिसका नाम होगा बैड न्यूज़। और यहाँ पर जो कि उसका फिल्म में हमें देखने को मिलेंगे विक्की कौशल और यहाँ पर तृप्ति दिमरी और यहाँ पर एमी वर्क देखने को मिलने जा रहे हैं। जी हाँ, सो और जुलाई 2024 में रिलीज़ होगी और यहाँ पर मार्च में इस फिल्म की शूटिंग वगैरह भी स्टार्ट कर दी गई है। और यहाँ पर आप इसको थोड़ा कास्ट में बता दूँ, यहाँ पर जो इस फिल्म यानी जो गुड न्यूज़ फिल्म थी ना, इस फिल्म में आपको देखने को मिल जाएंगे Akshay Kumar और वरुण बत्रा उनका नाम होता है। और यहाँ पर क-, kareena kapoor इस फिल्म के अंदर जो कि दीप्ति यानी दीपू का रोल प्ले कर रही है। और यहाँ पर बत्रा की वाइफ है Diljit Dosanjh फिल्म में हनी बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ मोनिका जो कि मोनिका रोल प्ले कर रही है। तो नाम सेम होने की वजह से इनके स्पर्म वगैरह चेंज हो जाते हैं, जिसकी वजह से ये दोनों जो कि प्रेगनेंट हो जाती हैं। और यहाँ पर Akshay Kumar की वाइफ जो कि दूसरे के ये प्रेग्नेंट बन जाती है Diljit Dosanjh के जो कि एग से और यहाँ स्पर्म से। और यहाँ पर जो यानी Kaira Adwani है ना वो Akshay Kumar के स्पर्म से हो जाती है। तो ये सारा कुछ चेंज इस फिल्म के अंदर कॉमेडी जॉनरा का सीन देखने को मिलता है और वो कैसे जो कि उनके बच्चे होते हैं और यहाँ पर कॉमेडी कैसे चलती रहती है और यहाँ पर आपको एंटरटेन भी बहुत ही अच्छी करेगी। अगर आपने अभी तक इस फिल्म को नहीं देखा तो इस फिल्म को ऑफिशियली एक दफ़ा देख सकती हो और आपको आप उसको काफ़ी पसंद भी आएगी। सबसे पहले यहाँ पर कास्ट के बारे में बता दूँ तो यहाँ पर Akshay Kumar इस फिल्म के अंदर वरुण बत्रा का रोल प्ले करें, kareena kapoor खान इस फिल्म के अंदर दीप्ति दीपू का रोल प्ले कर रहे हैं, यहाँ पर Diljit Dosanjh इस फिल्म के अंदर हनी बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर Kaira Adwani मोनिका का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर तसी इका चोपड़ा इस फिल्म के अंदर डॉक्टर संध्या जोशी का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर आदिल हुसैन इस फिल्म के अंदर डॉक्टर आनंद जोशी का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर अंजाना सुखनी जो कि एडवोकेट ऋषा अजुहा का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर फैसल राशिद भी हैं, विवेक अजु, अजुहा का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर सुनीता धेर मन मनोज मनजोत बत्रा का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर अंशिका सूद इस फिल्म के अंदर I F I V F F hospital reception का काम कर रही है और यहाँ पर युवतका मोंके इस फिल्म के अंदर पेशेंस का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर ऋचा कपूर इस फिल्म के अंदर रीता बत्रा का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर प्रदीप कुचुरेजा इस फिल्म के अंदर राजन बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर कविता पैस इस फिल्म के अंदर कामनी का अश्वा का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर शिवम पैल जो कि इस फिल्म के अंदर एयरपोर्ट कैब ड्राइवर का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर कर्ण अश्वर जो कि आकाश का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर विश्व शर्मा इस फिल्म के अंदर ओल्ड आईवीएफ पेशेंट का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर उदय धरप इस फिल्म के अंदर पेशेंट एट IF centre का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर अपीयरेंस रोल में इस फिल्म के अंदर हमें देखने को मिला करण जौहर जो कि चंडीगढ़ में जो सॉन्ग था ना उसके अंदर अपीयरेंस रोल में देखने को मिले थे। बादशाह भी जो कि चंडीगढ़ सॉन्ग में थे और यहाँ पर हार्दी संधू भी जो कि चंडीगढ़ सॉन्ग में थे और यहाँ पर सुखे सुखबीर इस फिल्म के जो सौदा खड़ा खड़ा जो सॉन्ग था उसमें जो कि कैमरा रोल में देखने को मिले थे। और यहाँ पर मोहित रैना इस फिल्म के अंदर मुराराई फ्लाइट जो है ना वहाँ पर पैसेंजर के रोल में कैमरा रोल में देखने को मिले हैं। तो ये सारी कास्ट वगैरह थी जो हमें इस फिल्म के अंदर कैस्ट अपीयरेंस में देखने को मिली थी, सपोर्टिंग रोल करते हुए दिखाई दी थी। और यहाँ पर आपको बता दूँ थोड़ा सा इस फिल्म के बारे में, टोटल इस फिल्म के सॉन्ग्स वगैरह कितने हैं और इस सॉन्ग्स वगैरह की लेंथ है जो वो सत्ताईस मिनट पचपन सेकेंड है। और ये सारे सॉन्ग्स हिंदी में आपको जी म्यूज़िक के कंपनी के यूट्यूब चैनल पर ऑडियो वीडियो फॉर्मेट में देखने और सुनने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर आपको बता दूँ ये फिल्म आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी OTT प्लेटफॉर्म पर, तो वो भी आपको बता दूंगा। लेकिन आपको बता दूँ ये फिल्म जो OTT प्लेटफॉर्म पर रहना वो भी आपको बहुत ही अच्छी जो कि OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी। लेकिन इस फिल्म के बारे में बताऊं तो ये एक बहुत ही अच्छी कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है और यहाँ पर आपको काफ़ी भी कॉमेडी अच्छी देखने को मिलेगी। टोटल आप इस फिल्म के जो आठ सॉन्ग्स हैं ना, आठ सॉन्ग्स की लेंथ है सत्ताईस मिनट पचपन सेकंड और ये आपको यूट्यूब पर जी म्यूज़िक कंपनी के यूट्यूब चैनल पर ऑडियो वीडियो फॉर्मेट देखने और सुनने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको आगे बता दूँ इस फिल्म के बारे में, तो ये फिल्म आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी जो कि अमेजॉन प्राइम पर। जी हाँ, सो twenty two Feb two thousand twenty में इस फिल्म को जो कि रिलीज़ करवाया गया था फरवरी में। जी हाँ, सो ये फिल्म फैब में 2020 में रिलीज़ की गई थी OTT platform Amazon Prime Video पर। तो अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो जाके देख लेना। और साथ ही इस फिल्म के सीक्वल पार्ट के लिए यानी जो बैड न्यूज़ मूवी होने वाली है ना, वो विक्की कौशल और यहाँ पर तृप्ति दिमरी और साथ ही एमी वर्क देखने को मिलने जा रहे हैं। तीनों के तीनों करेक्टर इस फिल्म के अंदर जो कि लीड रोल्स में देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर ये film two July ninth July two thousand twenty four में रिलीज़ होगी। और आप इस फिल्म के लिए कितना एक्साइटेड हैं कमेंट बॉक्स में बता देना। अगर आप सुने इस फिल्म को अभी तक नहीं देखा तो इस फिल्म को OTT platform Amazon Prime पर जाके देखो, एंजॉय करो और कमेंट बॉक्स में ओपिनियन भी बताना है। अगर आप सुने देखा हुआ है तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी, इस फिल्म में कॉमेडी आपको कैसी लगी थी वो भी आप सुने लाजमी बताना है। और वीडियो को भी लाइक और शेयर करना है, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब करना है। और साथ ही इस फिल्म के सेकंड पार्ट के लिए एक्साइटेड हो उससे रिलेटेड अपडेटेड रहने के लिए चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना और वीडियो को भी लाइक शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ और पर चैनल को सब्सक्राइब करके जा। Welcome back the another video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ बॉलीवुड की फिल्म कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म गुड न्यूज़। 2019 की फिल्म है गुड न्यूज़ और फिल्म को सेंसर की तरफ से दो घंटे इकतीस मिनट का रनिंग टाइम मिला हुआ था और ये एक सुपर हिट कॉमेडी ड्रामा वाली फिल्म थी। हमें इस फिल्म में लीड कास्ट में देखने को मिल गए थे Akshay Kumar और यहाँ पर देखने को मिले थे Diljit Dosanjh जो कि आजकल उनको कोई नहीं जान कौन नहीं जानता, क्योंकि वो पंजाबी इंडस्ट्री से बिलोंग करते हैं, बट फिर भी वो एक बहुत ही अच्छे कमाल के जो कि बहुत ही अच्छे एक्टर हैं और कॉमेडी उनकी बहुत ही नेक्स्ट लेवल होती है और वो एक साथ ही साथ सिंगर भी हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात करें गुड न्यूज़ फिल्म की, तो ये एक 2019 में रिलीज़ की Comedy Drama जॉनरा की फिल्म थी और इस फिल्म में हमें कॉमेडी बहुत ही अच्छी कमाल की देखने को मिल जाती है और साथ ही इस फिल्म के अंदर हमें जो कि एक एंटरटेनिंग Comedy Drama जॉनरा की फिल्म देखने को मिलेगी। कैसी है ये फिल्म, आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी, सारी बात करूँगा इसी वीडियो में। तो अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक कर दें और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। तो यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ गुड न्यूज़ मूवी की 2019 की। ये हिंदी लैंग्वेज की फिल्म थी और ये Comedy Drama जॉनरा की फिल्म थी और फिल्म को रनिंग टाइम मिला हुआ था दो घंटे इकतीस मिनट का और ten by six point eight की रेटिंग भी मिली हुई है। और यहाँ पर बात करें इस फिल्म के बारे में तो ये साथ ही फिल्म को जो कि eighty six percent eight sorry eighty three percent like भी मिले हुए हैं। राज मेहता ने इस फिल्म को डायरेक्ट किया हुआ है। बॉक्सेस पर इस फिल्म ने three point one eight six billion crore का यानी जो कि इन आर रुपीज़ में कलेक्शन किया यानी तीन करोड़ का कलेक्शन किया था और ये फिल्म बॉक्सेस पर एक एवरेज फ्लॉप फिल्म रही थी। जी हाँ दोस्तों, देखा जाए तो ये फिल्म जो कि फ्लॉप फिल्म रही थी, लेकिन दोस्तों इस फिल्म का जो बजट वगैरह था ना वो काफ़ी शायद पचास से साठ करोड़ बजट था, लेकिन ये फिल्म बॉक्सेस पर फ्लॉप रही। इस फिल्म के अंदर हमें कॉमेडी बहुत ही अच्छी देखने को मिल जाती है, फिर भी ये फिल्म आपको एक दफ़ा देखनी चाहिए और आपको काफ़ी पसंद भी आएगी। तो इस फिल्म के अंदर आपको कॉमेडी जॉनरा की बहुत ही अच्छी स्टोरी देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर आप दोस्तों को बता दूँ इस फिल्म के बारे में, तो यहाँ पर डायरेक्ट किया राज मेहता ने और यहाँ पर स्टोरी को राइट किया है ज्योति कपूर ने और यहाँ पर ज्योति कपूर और ने डायलॉग्स को लिखा है ऋषभ शर्मा और यहाँ पर राज मेहता ने मिलकर डायलॉग्स को लिखा हुआ है। जो स्टोरी को ज्योति कपूर ने लिखा और यहाँ पर प्रोड्यूसर हैं हीरो यश जौहर और यहाँ पर अरुण भाटिया और यहाँ पर करण जौहर, अपूर्वा मेहता और यहाँ पर शशांक खैटन। और यहाँ पर दोस्तों बात करें सिनेमाटोग्राफी की, तो विष्णु जो कि राव ने सिनेमाटोग्राफी की हुई है, मनीष मोर ने इस फिल्म को जो कि म्यूज़िक दिया हुआ था और यहाँ पर सॉन्ग्स वगैरह साउंड ट्रैक वगैरह को म्यूज़िक दिया हुआ है। और यहाँ पर जो जॉन स्टेर एदवरी थे ना, वो बैकग्राउंड में म्यूज़िक दिया हुआ था। और यहाँ पर प्रोडक्शन कंपनी थी जी स्टूडियोज़, धर्मा प्रोडक्शन और कैप ऑफ गुड फिल्म्स। और यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी जी स्टूडियोज़ और फिल्म को 27 दिसंबर 2019 में रिलीज़ करवाया गया था। इस फिल्म का 132 करोड़ जो कि बजट था, सॉरी 132 जो कि मिनट इस फिल्म का रनिंग टाइम था। और ये फिल्म बॉक्स पे एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। बजट 70 करोड़ था और फिल्म ने टोटल बॉक्सेस पर 318 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। जी हाँ, सो बॉक्सेस पर 318 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। मुझे लगा ये फिल्म बॉक्सेस पर फ्लॉप है, लेकिन नहीं, इस फिल्म ने काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया था और एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी और ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई थी। जिस तरह के इस फिल्म के अंदर हमें जो कि एक सपोर्टिंग रोल में जिस तरह के सी हमें यहाँ पर कॉमेडी देखने को मिली थी ना, माइंड ब्लोइंग और बहुत ही कमाल की देखने को मिली थी। अब यहाँ पर जो कि इस फिल्म का सेकंड पार्ट भी बन रहा है जिसका नाम होगा बैड न्यूज़। और यहाँ पर जो कि उसका फिल्म में हमें देखने को मिलेंगे विक्की कौशल और यहाँ पर तृप्ति दिमरी और यहाँ पर एमी वर्क देखने को मिलने जा रहे हैं। जी हाँ, सो और जुलाई 2024 में रिलीज़ होगी और यहाँ पर मार्च में इस फिल्म की शूटिंग वगैरह भी स्टार्ट कर दी गई है।
और यहाँ पर आपको थोड़ा कास्ट में बता दूँ, यहाँ पर जो इस फिल्म यानी जो गुड न्यूज़ फिल्म थी ना, इस फिल्म में आपको देखने को मिल जाएंगे Akshay Kumar और वरुण बत्रा उनका नाम होता है। और यहाँ पर क-, kareena kapoor इस फिल्म के अंदर जो कि दीप्ति यानी दीपू का रोल प्ले कर रही है। और यहाँ पर बत्रा की वाइफ है Diljit Dosanjh फिल्म में हनी बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ मोनिका जो कि मोनिका रोल प्ले कर रही है। तो नाम सेम होने की वजह से इनके स्पर्म वगैरह चेंज हो जाते हैं, जिसकी वजह से ये दोनों जो कि प्रेग्नेंट हो जाती हैं। और यहाँ पर Akshay Kumar की वाइफ जो कि दूसरे के ये प्रेग्नेंट बन जाती है Diljit Dosanjh के जो कि एग से और यहाँ स्पर्म से। और यहाँ पर जो यानी Kaira Adwani है ना, वो Akshay Kumar के स्पर्म से हो जाती है। तो ये सारा कुछ चेंज इस फिल्म के अंदर कॉमेडी जॉनरा का सीन देखने को मिलता है और वो कैसे जो कि उनके बच्चे होते हैं और यहाँ पर कॉमेडी कैसे चलती रहती है और यहाँ पर आपको एंटरटेन भी बहुत ही अच्छी करेगी। अगर आपने अभी तक इस फिल्म को नहीं देखा तो इस फिल्म को ऑफिशियली एक दफ़ा देख सकती हो और आपको आप उसको काफ़ी पसंद भी आएगी। सबसे पहले यहाँ पर कास्ट के बारे में बता दूँ तो यहाँ पर Akshay Kumar इस फिल्म के अंदर वरुण बत्रा का रोल प्ले करें, kareena kapoor खान इस फिल्म के अंदर दीप्ति दीपू का रोल प्ले कर रहे हैं, यहाँ पर Diljit Dosanjh इस फिल्म के अंदर हनी बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर Kaira Adwani मोनिका का रोल प्ले कर रही है। और यहाँ पर तसी इक्का चोपड़ा इस फिल्म के अंदर डॉक्टर संध्या जोशी का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर आदिल हुसैन इस फिल्म के अंदर डॉक्टर आनंद जोशी का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर अंजाना सुखनी जो कि एडवोकेट ऋषा अजूहा का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर फैसल राशिद भी हैं, विवेक अजू अजूहा का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर सुनीता धेर मन मनोज मनजोत बत्रा का रोल प्ले कर रही है। और यहाँ पर अंशिका सूद इस फिल्म के अंदर I F I V F hospital reception का काम कर रही है। और यहाँ पर युवतका मोंके इस फिल्म के अंदर पेशेंस का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर ऋचा कपूर इस फिल्म के अंदर रीता बत्रा का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर प्रदीप कुचुरेजा इस फिल्म के अंदर राजन बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर कविता पैस इस फिल्म के अंदर कामनी का अश्वा का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर शिवम पैल जो कि इस फिल्म के अंदर एयरपोर्ट कैब ड्राइवर का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर कर्ण अश्वर जो कि आकाश का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर विश्व शर्मा इस फिल्म के अंदर ओल्ड I V F patient का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर उदय धरप इस फिल्म के अंदर पेशेंट एट I F centre का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर अपीयरेंस रोल में इस फिल्म के अंदर हमें देखने को मिला करण जौहर जो कि चंडीगढ़ में जो सॉन्ग था ना उसके अंदर अपीयरेंस रोल में देखने को मिले थे। बादशाह भी जो कि चंडीगढ़ सॉन्ग में थे। और यहाँ पर हार्दी संधू भी जो कि चंडीगढ़ सॉन्ग में थे। और यहाँ पर सुखे सुखबीर इस फिल्म के जो सौदा खड़ा खड़ा जो सॉन्ग था उसमें जो कि कैमरा रोल में देखने को मिले थे। और यहाँ पर मोहित रैना इस फिल्म के अंदर मुराराई फ्लाइट जो है ना वहाँ पर पैसेंजर के रोल में कैमरा रोल में देखने को मिले हैं। तो ये सारी कास्ट वगैरह थी जो हमें इस फिल्म के अंदर कैस्ट अपीयरेंस में देखने को मिली थी, सपोर्टिंग रोल करते हुए दिखाई दी थी। और यहाँ पर आपको बता दूँ थोड़ा सा इस फिल्म के बारे में, टोटल इस फिल्म के सॉन्ग्स वगैरह कितने हैं और इस सॉन्ग्स वगैरह की लेंथ है जो वो सत्ताईस मिनट पचपन सेकेंड है। और ये सारे सॉन्ग्स हिंदी में आपको जी म्यूज़िक के कंपनी के यूट्यूब चैनल पर ऑडियो वीडियो फॉर्मेट में देखने और सुनने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर आपको बता दूँ ये फिल्म आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी OTT प्लेटफॉर्म पर, तो वो भी आपको बता दूंगा। लेकिन आपको बता दूँ ये फिल्म जो OTT प्लेटफॉर्म पर रहना वो भी आपको बहुत ही अच्छी जो कि OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी। लेकिन इस फिल्म के बारे में बताऊं तो ये एक बहुत ही अच्छी कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है और यहाँ पर आपको काफ़ी भी कॉमेडी अच्छी देखने को मिलेगी।
टोटल आप इस फिल्म के जो आठ सॉन्ग्स हैं ना, आठ सॉन्ग्स की लेंथ है सत्ताईस मिनट पचपन सेकेंड और ये आपको यूट्यूब पर जी म्यूज़िक कंपनी के यूट्यूब चैनल पर ऑडियो वीडियो फॉर्मेट देखने और सुनने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको आगे बता दूँ इस फिल्म के बारे में, तो ये फिल्म आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी जो कि अमेजॉन प्राइम पर। जी हाँ, सो twenty two Feb two thousand twenty में इस फिल्म को जो कि रिलीज़ करवाया गया था फरवरी में। जी हाँ, सो ये फिल्म फैब में 2020 में रिलीज़ की गई थी OTT platform Amazon Prime Video पर। तो अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो जाके देख लेना। और साथ ही इस फिल्म के सीक्वल पार्ट के लिए यानी जो बैड न्यूज़ मूवी होने वाली है ना, वो विक्की कौशल और यहाँ पर तृप्ति दिमरी और साथ ही एमी वर्क देखने को मिलने जा रहे हैं। तीनों के तीनों करेक्टर इस फिल्म के अंदर जो कि लीड रोल्स में देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर ये film two July ninth July two thousand twenty four में रिलीज़ होगी। और आप इस फिल्म के लिए कितना एक्साइटेड हैं कमेंट बॉक्स में बता देना। अगर आप सुने इस फिल्म को अभी तक नहीं देखा तो इस फिल्म को OTT platform Amazon Prime पर जाके देखो, एंजॉय करो और कमेंट बॉक्स में ओपिनियन भी बताना है। अगर आप सुने देखा हुआ है तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी, इस फिल्म में कॉमेडी आपको कैसी लगी थी वो भी आप सुने लाजमी बताना है। और वीडियो को भी लाइक और शेयर करना है, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब करना है। और साथ ही इस फिल्म के सेकंड पार्ट के लिए एक्साइटेड हो उससे रिलेटेड अपडेटेड रहने के लिए चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना और वीडियो को भी लाइक शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ और पर चैनल को सब्सक्राइब करके welcome back the another video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ बॉलीवुड की फिल्म कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म Good Newwz. 2019 की फिल्म है गुड न्यूज़ और फिल्म को सेंसर की तरफ से दो घंटे इकतीस मिनट का रनिंग टाइम मिला हुआ था और ये एक सुपर हिट कॉमेडी ड्रामा वाली फिल्म थी। हमें इस फिल्म में लीड कास्ट में देखने को मिल गए थे Akshay Kumar और यहाँ पर देखने को मिले थे Diljit Dosanjh, जो कि आजकल उनको कोई नहीं जान कौन नहीं जानता क्योंकि वो पंजाबी इंडस्ट्री से बिलोंग करते हैं, बट फिर भी वो एक बहुत ही अच्छे कमाल के जो कि बहुत ही अच्छे एक्टर हैं और कॉमेडी उनकी बहुत ही नेक्स्ट लेवल होती है और वो एक साथ ही साथ सिंगर भी हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात करें गुड न्यूज़ फिल्म की, तो ये एक 2019 में रिलीज़ की कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी और इस फिल्म में हमें कॉमेडी बहुत ही अच्छी कमाल की देखने को मिल जाती है और साथ ही इस फिल्म के अंदर हमें जो कि एक एंटरटेनिंग कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म देखने को मिलेगी। कैसी है ये फिल्म, आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी, सारी बात करूंगा इसी वीडियो में। तो अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक कर दें और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। तो यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ गुड न्यूज़ मूवी की 2019 की। ये हिंदी लैंग्वेज की फिल्म थी और ये कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी और फिल्म को रनिंग टाइम मिला हुआ था दो घंटे इकतीस मिनट का और ten by six point eight की रेटिंग भी मिली हुई है। और यहाँ पर बात करें इस फिल्म के बारे में तो ये साथ ही फिल्म को जो कि eighty six percent eight sorry eighty three percent like भी मिले हुए हैं। राज मेहता ने इस फिल्म को डायरेक्ट किया हुआ है। बॉक्स पर इस फिल्म ने three point one eight six billion crore का यानी जो कि इन आर रुपीज़ में कलेक्शन किया, यानी तीन करोड़ का कलेक्शन किया था। और ये फिल्म बॉक्स पर एक एवरेज फ्लॉप फिल्म रही थी। जी हाँ दोस्तों, देखा जाए तो ये फिल्म जो कि फ्लॉप फिल्म रही थी, लेकिन दोस्तों इस फिल्म का जो बजट वगैरह था ना वो काफ़ी शायद 50 से 60 करोड़ बजट था, लेकिन ये फिल्म बॉक्सेस पर फ्लॉप रही। इस फिल्म के अंदर हमें कॉमेडी बहुत ही अच्छी देखने को मिल जाती है, फिर भी ये फिल्म आपको एक दफ़ा देखनी चाहिए और आपको काफ़ी पसंद भी आएगी। तो इस फिल्म के अंदर आपको कॉमेडी जॉनरा की बहुत ही अच्छी स्टोरी देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर आप दोस्तों को बता दूँ इस फिल्म के बारे में, तो यहाँ पर डायरेक्ट किया राज मेहता ने और यहाँ पर स्टोरी को राइट किया है ज्योति कपूर ने और यहाँ पर ज्योति कपूर और ने डायलॉग्स को लिखा है ऋषभ शर्मा और यहाँ पर राज मेहता ने मिलकर डायलॉग्स को लिखा हुआ है। जो स्टोरी को ज्योति कपूर ने लिखा और यहाँ पर प्रोड्यूसर हैं हीरो याश जौहर और यहाँ पर अरुण भाटिया और यहाँ पर करण जौहर, अपूर्वा मेहता और यहाँ पर शशांक खैटन। और यहाँ पर दोस्तों बात करें सिनेमाटोग्राफी की, तो विष्णु जो कि राव ने सिनेमाटोग्राफी की हुई है, मनीष मोर ने इस फिल्म को जो कि म्यूज़िक दिया हुआ था और यहाँ पर सॉन्ग्स वगैरह साउंड ट्रैक वगैरह को म्यूज़िक दिया हुआ है। और यहाँ पर जो जॉन स्टेर एदवरी थे ना वो बैकग्राउंड में म्यूज़िक दिया हुआ था। और यहाँ पर प्रोडक्शन कंपनी थी जी स्टूडियोज़, धर्मा प्रोडक्शन और कैप ऑफ गुड फिल्म्स। और यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी जी स्टूडियोज़ और फिल्म को 27 दिसंबर 2019 में रिलीज़ करवाया गया था। इस फिल्म का 132 करोड़ जो कि बजट था, सॉरी 132 जो कि मिनट इस फिल्म का रनिंग टाइम था। और ये फिल्म बॉक्सेस पे एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। बजट 70 करोड़ था और फिल्म ने टोटल बॉक्सेस पर 318 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। जी हाँ, सो बॉक्सेस पर 318 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। मुझे लगा ये फिल्म बॉक्सेस पर फ्लॉप है, लेकिन नहीं, इस फिल्म में काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया था और एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी और ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई थी। जिस तरह के इस फिल्म के अंदर हमें जो कि सपोर्टिंग रोल में जिस तरह के सी हमें यहाँ पर कॉमेडी देखने को मिली थी ना, माइंड ब्लोइंग और बहुत ही कमाल की देखने को मिली थी। अब यहाँ पर जो कि इस फिल्म का सेकंड पार्ट भी बन रहा है जिसका नाम होगा बैड न्यूज़। और यहाँ पर जो कि उसका फिल्म में हमें देखने को मिलेंगे विक्की कौशल और यहाँ पर तृप्ति दिमरी और यहाँ पर एमी वर्क देखने को मिलने जा रहे हैं। जी हाँ, सो और जुलाई 2024 में रिलीज़ होगी और यहाँ पर मार्च में इस फिल्म की शूटिंग वगैरह भी स्टार्ट कर दी गई है। और यहाँ पर आप इसको थोड़ा कास्ट में बता दूँ, यहाँ पर जो इस फिल्म यानी जो गुड न्यूज़ फिल्म थी ना, इस फिल्म में आपको देखने को मिल जाएंगे Akshay Kumar और वरुण बत्रा उनका नाम होता है। और यहाँ पर क-, kareena kapoor इस फिल्म के अंदर जो कि दीप्ति यानी दीपू का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर बत्रा की वाइफ है Diljit Dosanjh फिल्म में हनी बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ मोनिका जो कि मोनिका रोल प्ले कर रही है। तो नाम सेम होने की वजह से इनके स्पर्म वगैरह चेंज हो जाते हैं, जिसकी वजह से ये दोनों जो कि प्रेग्नेंट हो जाती हैं। और यहाँ पर Akshay Kumar की वाइफ जो कि दूसरे के ये प्रेग्नेंट बन जाती है Diljit Dosanjh के जो कि एग से और यहाँ स्पर्म से। और यहाँ पर जो यानी Kaira Adwani है ना वो Akshay Kumar के स्पर्म से हो जाती है। तो ये सारा कुछ चेंज इस फिल्म के अंदर कॉमेडी जॉनरा का सीन देखने को मिलता है और वो कैसे जो कि उनके बच्चे होते हैं और यहाँ पर कॉमेडी कैसे चलती रहती है और यहाँ पर आपको एंटरटेन भी बहुत ही अच्छी करेगी। अगर आपने अभी तक इस फिल्म को नहीं देखा तो इस फिल्म को ऑफिशियली एक दफ़ा देख सकती हो और आपको आप दोस्तों को काफ़ी पसंद भी आएगी। सबसे पहले यहाँ पर कास्ट के बारे में बता दूँ तो यहाँ पर Akshay Kumar इस फिल्म के अंदर वरुण बत्रा का रोल प्ले करें, kareena kapoor खान इस फिल्म के अंदर दीप्ति दीपू का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर Diljit Dosanjh इस फिल्म के अंदर हनी बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर Kaira Adwani मोनिका का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर तसी का चोपड़ा इस फिल्म के अंदर डॉक्टर संध्या जोशी का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर आदिल हुसैन इस फिल्म के अंदर डॉक्टर आनंद जोशी का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर अंजाना सुखनी जो कि एडवोकेट ऋषा अजुहा का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर फैसल राशिद भी हैं, विवेक अजु, अजुहा का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर सुनीता धेर मन मनोज मनजोत बत्रा का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर अंशिका सूद इस फिल्म के अंदर I F I V F hospital reception का काम कर रही है और यहाँ पर युवतका मोंके इस फिल्म के अंदर पेशेंस का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर ऋचा कपूर इस फिल्म के अंदर रीता बत्रा का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर प्रदीप कुचुरेजा इस फिल्म के अंदर राजन बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर कविता पैस इस फिल्म के अंदर कामनी का अश्वा का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर शिवम पैल जो कि इस फिल्म के अंदर एयरपोर्ट कैब ड्राइवर का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर कर्ण अश्वर जो कि आकाश का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर विश्व शर्मा इस फिल्म के अंदर ओल्ड I V F patient का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर उदय धरप इस फिल्म के अंदर पेशेंट एट I F centre का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर अपीयरेंस रोल में इस फिल्म के अंदर हमें देखने को मिला करण जौहर जो कि चंडीगढ़ में जो सॉन्ग था ना उसके अंदर अपीयरेंस रोल में देखने को मिले थे। बादशाह भी जो कि चंडीगढ़ सॉन्ग में थे और यहाँ पर हार्दिक संधू भी जो कि चंडीगढ़ सॉन्ग में थे और यहाँ पर सुखे सुखबीर इस फिल्म के जो सौदा खड़ा खड़ा जो सॉन्ग था उसमें जो कि कैमरा रोल में देखने को मिले थे और यहाँ पर मोहित रैना इस फिल्म के अंदर मुराराई फ्लाइट जो है ना वहाँ पर पैसेंजर के रोल में कैमरा रोल में देखने को मिले हैं। तो ये सारी कास्ट वगैरह थी जो हमें इस फिल्म के अंदर कैस्ट अपीयरेंस में देखने को मिली थी, सपोर्टिंग रोल करते हुए दिखाई दी थी। और यहाँ पर आपको बता दूँ थोड़ा सा इस फिल्म के बारे में, टोटल इस फिल्म के सॉन्ग्स वगैरह कितने हैं और इस सॉन्ग्स वगैरह की लेंथ है जो वो सत्ताईस मिनट पचपन सेकेंड है। और ये सारे सॉन्ग्स हिंदी में आपको जी म्यूज़िक के कंपनी के यूट्यूब चैनल पर ऑडियो वीडियो फॉर्मेट में देखने और सुनने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर आपको बता दूँ ये फिल्म आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी OTT प्लेटफॉर्म पर, तो वो भी आपको बता दूंगा। लेकिन आपको बता दूँ ये फिल्म जो OTT प्लेटफॉर्म पर रहना वो भी आपको बहुत ही अच्छी जो कि OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी। लेकिन इस फिल्म के बारे में बताऊं तो ये एक बहुत ही अच्छी कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है और यहाँ पर आपको काफ़ी भी कॉमेडी अच्छी देखने को मिलेगी। टोटल आप इस फिल्म के जो आठ सॉन्ग्स हैं ना, आठ सॉन्ग्स की लेंथ है सत्ताईस मिनट पचपन सेकंड और ये आपको यूट्यूब पर जी म्यूज़िक कंपनी के यूट्यूब चैनल पर ऑडियो वीडियो फॉर्मेट देखने और सुनने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको आगे बता दूँ इस फिल्म के बारे में, तो ये फिल्म आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी जो कि अमेजॉन प्राइम पर। जी हाँ, सो twenty two Feb two thousand twenty में इस फिल्म को जो कि रिलीज़ करवाया गया था फरवरी में। जी हाँ, सो ये फिल्म फैब में 2020 में रिलीज़ की गई थी OTT platform Amazon Prime Video पर। तो अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो जाके देख लेना। और साथ ही इस फिल्म के सीक्वल पार्ट के लिए यानी जो बैड न्यूज़ मूवी होने वाली है ना, वो विक्की कौशल और यहाँ पर तृप्ति दिमरी और साथ ही एमी वर्क देखने को मिलने जा रहे हैं। तीनों के तीनों करेक्टर इस फिल्म के अंदर जो कि लीड रोल्स में देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर ये film two July ninth July two thousand twenty four में रिलीज़ होगी। और आप इस फिल्म के लिए कितना एक्साइटेड हैं कमेंट बॉक्स में बता देना। अगर आप सुने इस फिल्म को अभी तक नहीं देखा तो इस फिल्म को OTT platform Amazon Prime पर जाके देखो, एंजॉय करो।
और कमेंट बॉक्स में ओपिनियन भी बताना है। अगर आपने देखा हुआ है तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी, इस फिल्म में कॉमेडी आपको कैसी लगी थी वो भी आप ने लाजमी बताना है और वीडियो को भी लाइक और शेयर करना है, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब करना है और साथ ही इस फिल्म के सेकंड पार्ट के लिए एक्साइटेड हो उससे रिलेटेड अपडेटेड रहने के लिए चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना और वीडियो को भी लाइक शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ और पर चैनल को सब्सक्राइब करके। Welcome back the another video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ बॉलीवुड की फिल्म कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म Good Newwz. 2019 की फिल्म है Good Newwz और फिल्म को सेंसर की तरफ से दो घंटे इकतीस मिनट का रनिंग टाइम मिला हुआ था और ये एक सुपर हिट कॉमेडी ड्रामा वाली फिल्म थी। हमें इस फिल्म में लीड कास्ट में देखने को मिल गए थे Akshay Kumar और यहाँ पर देखने को मिले थे Diljit Dosanjh, जो कि आजकल उनको कोई नहीं जान कौन नहीं जानता क्योंकि वो पंजाबी इंडस्ट्री से बिलोंग करते हैं, बट फिर भी वो एक बहुत ही अच्छे कमाल के जो कि बहुत ही अच्छे एक्टर हैं और कॉमेडी उनकी बहुत ही नेक्स्ट लेवल होती है और वो एक साथ ही साथ सिंगर भी हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात करें गुड न्यूज़ फिल्म की तो ये एक 2019 में रिलीज़ की कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी और इस फिल्म में हमें कॉमेडी बहुत ही अच्छी कमाल की देखने को मिल जाती है और साथ ही इस फिल्म के अंदर हमें जो कि एक एंटरटेनिंग कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म देखने को मिलेगी। कैसी है ये फिल्म, आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी, सारी बात करूँगा इसी वीडियो में। तो अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक कर दें और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। तो यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ गुड न्यूज़ मूवी की 2019 की। ये हिंदी लैंग्वेज की फिल्म थी और ये कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी और फिल्म को रनिंग टाइम मिला हुआ था दो घंटे इकतीस मिनट का और टेन बाय सिक्स पॉइंट एट की रेटिंग भी मिली हुई है। और यहाँ पर बात करें इस फिल्म के बारे में तो ये साथ ही फिल्म को जो कि eighty six percent eight sorry eighty three percent like भी मिले हुए हैं। राज मेहता ने इस फिल्म को डायरेक्ट किया हुआ है। बॉक्सेस पर इस फिल्म ने three point one eight six billion crore का यानी जो कि इन आर रुपीज़ में कलेक्शन किया यानी तीन करोड़ का कलेक्शन किया था और ये फिल्म बॉक्सेस पर एक एवरेज फ्लॉप फिल्म रही थी। जी हाँ दोस्तों, देखा जाए तो ये फिल्म जो कि फ्लॉप फिल्म रही थी, लेकिन दोस्तों इस फिल्म का जो बजट वगैरह था ना वो काफ़ी शायद पचास से साठ करोड़ बजट था, लेकिन ये फिल्म बॉक्सेस पर फ्लॉप रही। इस फिल्म के अंदर हमें कॉमेडी बहुत ही अच्छी देखने को मिल जाती है, फिर भी ये फिल्म आपको एक दफ़ा देखनी चाहिए और आपको काफ़ी पसंद भी आएगी। तो इस फिल्म के अंदर आपको कॉमेडी जॉनरा की बहुत ही अच्छी स्टोरी देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर आप दोस्तों को बता दूँ इस फिल्म के बारे में तो यहाँ पर डायरेक्ट किया राज मेहता ने और यहाँ पर स्टोरी को राइट किया है ज्योति कपूर ने और यहाँ पर ज्योति कपूर और ने डायलॉग्स को लिखा है ऋषभ शर्मा और यहाँ पर राज मेहता ने मिलकर डायलॉग्स को लिखा हुआ है। जो स्टोरी को ज्योति कपूर ने लिखा और यहाँ पर प्रोड्यूसर हैं हीरो यश जौहर और यहाँ पर अरुण भाटिया और यहाँ पर करण जौहर, अपूर्वा मेहता और यहाँ पर शशांक खैटन। और यहाँ पर दोस्तों बात करें सिनेमाटोग्राफी की तो विष्णु जो कि राव ने सिनेमाटोग्राफी की हुई है, मनीष मोर ने इस फिल्म को जो कि म्यूज़िक दिया हुआ था और यहाँ पर सॉन्ग्स वगैरह साउंड ट्रैक वगैरह को म्यूज़िक दिया हुआ है।
और यहाँ पर जो जॉन स्टेर एदवरी थे ना, वो बैकग्राउंड में म्यूज़िक दिया हुआ था। और यहाँ पर प्रोडक्शन कंपनी थी जी स्टूडियोज़, धर्मा प्रोडक्शन और कैप ऑफ गुड फिल्म्स। और यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी जी स्टूडियोज़ और फिल्म को 27 दिसंबर 2019 में रिलीज़ करवाया गया था। इस फिल्म का 132 करोड़ जो कि बजट था, सॉरी 132 जो कि मिनट इस फिल्म का रनिंग टाइम था। और ये फिल्म बॉक्स पे एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। बजट 70 करोड़ था और फिल्म ने टोटल बॉक्सेस पर 318 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। जी हाँ, सो बॉक्सेस पर 318 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। मुझे लगा ये फिल्म बॉक्सेस पर फ्लॉप है, लेकिन नहीं, इस फिल्म में काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया था और एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी और ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई थी। जिस तरह के इस फिल्म के अंदर हमें जो कि सपोर्टिंग रोल में जिस तरह के सी हमें यहाँ पर कॉमेडी देखने को मिली थी ना, माइंड ब्लोइंग और बहुत ही कमाल की देखने को मिली थी। अब यहाँ पर जो कि इस फिल्म का सेकंड पार्ट भी बन रहा है जिसका नाम होगा बैड न्यूज़। और यहाँ पर जो कि उसका फिल्म में हमें देखने को मिलेंगे विक्की कौशल और यहाँ पर तृप्ति दिमरी और यहाँ पर एमी वर्क देखने को मिलने जा रहे हैं। जी हाँ, सो और जुलाई 2024 में रिलीज़ होगी और यहाँ पर मार्च में इस फिल्म की शूटिंग वगैरह भी स्टार्ट कर दी गई है। और यहाँ पर आप इसको थोड़ा कास्ट में बता दूँ, यहाँ पर जो इस फिल्म यानी जो गुड न्यूज़ फिल्म थी ना, इस फिल्म में आपको देखने को मिल जाएंगे Akshay Kumar और वरुण बत्रा उनका नाम होता है। और यहाँ पर क-, kareena kapoor इस फिल्म के अंदर जो कि दीप्ति यानी दीपू का रोल प्ले कर रही है। और यहाँ पर बत्रा की वाइफ है Diljit Dosanjh फिल्म में हनी बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ मोनिका जो कि मोनिका रोल प्ले कर रही है। तो नाम सेम होने की वजह से इनके स्पर्म वगैरह चेंज हो जाते हैं, जिसकी वजह से ये दोनों जो कि प्रेगनेंट हो जाती हैं। और यहाँ पर Akshay Kumar की वाइफ जो कि दूसरे के ये प्रेग्नेंट बन जाती है Diljit Dosanjh के जो कि एग से और यहाँ स्पर्म से। और यहाँ पर जो यानी Kaira Adwani है ना, वो Akshay Kumar के स्पर्म से हो जाती है। तो ये सारा कुछ चेंज इस फिल्म के अंदर कॉमेडी जॉनरा का सीन देखने को मिलता है और वो कैसे जो कि उनके बच्चे होते हैं और यहाँ पर कॉमेडी कैसे चलती रहती है और यहाँ पर आपको एंटरटेन भी बहुत ही अच्छी करेगी। अगर आपने अभी तक इस फिल्म को नहीं देखा तो इस फिल्म को ऑफिशियली एक दफ़ा देख सकती हो और आपको आप दोस्तों को काफ़ी पसंद भी आएगी। सबसे पहले यहाँ पर कास्ट के बारे में बता दूँ तो यहाँ पर Akshay Kumar इस फिल्म के अंदर वरुण बत्रा का रोल प्ले करें, kareena kapoor खान इस फिल्म के अंदर दीप्ति दीपू का रोल प्ले कर रहे हैं, यहाँ पर Diljit Dosanjh इस फिल्म के अंदर हनी बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर Kaira Adwani मोनिका का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर तसी इक्का चोपड़ा इस फिल्म के अंदर डॉक्टर संध्या जोशी का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर आदिल हुसैन इस फिल्म के अंदर डॉक्टर आनंद जोशी का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर अंजाना सुखनी जो कि एडवोकेट ऋषा अजुहा का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर फैसल राशिद भी हैं, विवेक अजु, अजुहा का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर सुनीता धेर मन, मनोज मनजोत बत्रा का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर अंशिका सूद इस फिल्म के अंदर I F I V F F hospital reception का काम कर रही है और यहाँ पर युवतका मोंके इस फिल्म के अंदर पेशेंस का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर ऋचा कपूर इस फिल्म के अंदर रीता बत्रा का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर प्रदीप कुचुरेजा इस फिल्म के अंदर राजन बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर कविता पैस इस फिल्म के अंदर कामनी का अश्वा का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर शिवम पैल जो कि इस फिल्म के अंदर एयरपोर्ट कैब ड्राइवर का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर कर्ण अश्वर जो कि आकाश का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर विश्व शर्मा इस फिल्म के अंदर ओल्ड आईवीएफ पेशेंट का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर उदय धरप इस फिल्म के अंदर पेशेंट एट IF centre का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर अपीयरेंस रोल में इस फिल्म के अंदर हमें देखने को मिला करण जौहर जो कि चंडीगढ़ में जो सॉन्ग था ना उसके अंदर अपीयरेंस रोल में देखने को मिले थे। बादशाह भी जो कि चंडीगढ़ सॉन्ग में थे और यहाँ पर हार्दी संधू भी जो कि चंडीगढ़ सॉन्ग में थे और यहाँ पर सुखे सुखबीर इस फिल्म के जो सौदा खड़ा खड़ा जो सॉन्ग था उसमें जो कि कैमरा रोल में देखने को मिले थे। और यहाँ पर मोहित रैना इस फिल्म के अंदर मुराराई फ्लाइट जो है ना वहाँ पर पैसेंजर के रोल में कैमरा रोल में देखने को मिले हैं। तो ये सारी कास्ट वगैरह थी जो हमें इस फिल्म के अंदर कैस्ट अपीयरेंस में देखने को मिली थी, सपोर्टिंग रोल करते हुए दिखाई दी थी। और यहाँ पर आपको बता दूँ थोड़ा सा इस फिल्म के बारे में, टोटल इस फिल्म के सॉन्ग्स वगैरह कितने हैं और इस सॉन्ग्स वगैरह की लेंथ है जो वो सत्ताईस मिनट पचपन सेकेंड है। और ये सारे सॉन्ग्स हिंदी में आपको जी म्यूज़िक के कंपनी के यूट्यूब चैनल पर ऑडियो वीडियो फॉर्मेट में देखने और सुनने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर आपको बता दूँ ये फिल्म आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी OTT प्लेटफॉर्म पर, तो वो भी आपको बता दूंगा। लेकिन आपको बता दूँ ये फिल्म जो OTT प्लेटफॉर्म पर रहना वो भी आपको बहुत ही अच्छी जो कि OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी। लेकिन इस फिल्म के बारे में बताऊं तो ये एक बहुत ही अच्छी कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है और यहाँ पर आपको काफ़ी भी कॉमेडी अच्छी देखने को मिलेगी। टोटल आप इस फिल्म के जो आठ सॉन्ग्स हैं ना, आठ सॉन्ग्स की लेंथ है सत्ताईस मिनट पचपन सेकंड और ये आपको यूट्यूब पर जी म्यूज़िक कंपनी के यूट्यूब चैनल पर ऑडियो वीडियो फॉर्मेट देखने और सुनने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको आगे बता दूँ इस फिल्म के बारे में, तो ये फिल्म आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी जो कि अमेजॉन प्राइम पर। जी हाँ, सो twenty two Feb two thousand twenty में इस फिल्म को जो कि रिलीज़ करवाया गया था फरवरी में। जी हाँ, सो ये फिल्म फैब में 2020 में रिलीज़ की गई थी OTT platform Amazon Prime Video पर। तो अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो जाके देख लेना। और साथ ही इस फिल्म के सीक्वल पार्ट के लिए यानी जो बैड न्यूज़ मूवी होने वाली है ना, वो विक्की कौशल और यहाँ पर तृप्ति दिमरी और साथ ही एमी वर्क देखने को मिलने जा रहे हैं। तीनों के तीनों करेक्टर इस फिल्म के अंदर जो कि लीड रोल्स में देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर ये फिल्म टू जुलाई नाइन्थ जुलाई 2024 में रिलीज़ होगी। और आप इस फिल्म के लिए कितना एक्साइटेड हैं कमेंट बॉक्स में बता देना। अगर आप सुने इस फिल्म को अभी तक नहीं देखा तो इस फिल्म को OTT platform Amazon Prime पर जाके देखो, एंजॉय करो और कमेंट बॉक्स में ओपिनियन भी बताना है। अगर आपने देखा हुआ है तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी, इस फिल्म में कॉमेडी आपको कैसी लगी थी वो भी आप सुने लाजमी बताना है। और वीडियो को भी लाइक और शेयर करना है, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब करना है। और साथ ही इस फिल्म के सेकंड पार्ट के लिए एक्साइटेड हो उससे रिलेटेड अपडेटेड रहने के लिए चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना और वीडियो को भी लाइक शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ और पर चैनल को सब्सक्राइब करके। Welcome back the another video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ बॉलीवुड की फिल्म कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म गुड न्यूज़। 2019 की फिल्म है गुड न्यूज़ और फिल्म को सेंसर की तरफ से दो घंटे इकतीस मिनट का रनिंग टाइम मिला हुआ था और ये एक सुपर हिट कॉमेडी ड्रामा वाली फिल्म थी। हमें इस फिल्म में लीड कास्ट में देखने को मिल गए थे Akshay Kumar और यहाँ पर देखने को मिले थे Diljit Dosanjh जो कि आजकल उनको कोई नहीं जान कौन नहीं जानता, क्योंकि वो पंजाबी इंडस्ट्री से बिलोंग करते हैं, बट फिर भी वो एक बहुत ही अच्छे कमाल के जो कि बहुत ही अच्छे एक्टर हैं और कॉमेडी उनकी बहुत ही नेक्स्ट लेवल होती है और वो एक साथ ही साथ सिंगर भी हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात करें गुड न्यूज़ फिल्म की, तो ये एक 2019 में रिलीज़ की Comedy Drama जॉनरा की फिल्म थी और इस फिल्म में हमें कॉमेडी बहुत ही अच्छी कमाल की देखने को मिल जाती है और साथ ही इस फिल्म के अंदर हमें जो कि एक एंटरटेनिंग Comedy Drama जॉनरा की फिल्म देखने को मिलेगी। कैसी है ये फिल्म, आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी, सारी बात करूँगा इसी वीडियो में। तो अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक कर दें और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। तो यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ गुड न्यूज़ मूवी की 2019 की। ये हिंदी लैंग्वेज की फिल्म थी और ये Comedy Drama जॉनरा की फिल्म थी और फिल्म को रनिंग टाइम मिला हुआ था दो घंटे इकतीस मिनट का और ten by six point eight की रेटिंग भी मिली हुई है। और यहाँ पर बात करें इस फिल्म के बारे में तो ये साथ ही फिल्म को जो कि eighty six percent eight sorry eighty three percent like भी मिले हुए हैं। राज मेहता ने इस फिल्म को डायरेक्ट किया हुआ है। बॉक्स पर इस फिल्म ने three point one eight six billion crore का यानी जो कि इन आर रुपीज़ में कलेक्शन किया यानी तीन करोड़ का कलेक्शन किया था और ये फिल्म बॉक्स पर एक एवरेज फ्लॉप फिल्म रही थी। जी हाँ दोस्तों, देखा जाए तो ये फिल्म जो कि फ्लॉप फिल्म रही थी, लेकिन दोस्तों इस फिल्म का जो Budget वगैरह था ना वो काफ़ी शायद पचास से साठ करोड़ Budget था, लेकिन ये फिल्म बॉक्स पर फ्लॉप रही। इस फिल्म के अंदर हमें कॉमेडी बहुत ही अच्छी देखने को मिल जाती है, फिर भी ये फिल्म आपको एक दफ़ा देखनी चाहिए और आपको काफ़ी पसंद भी आएगी। तो इस फिल्म के अंदर आपको Comedy जॉनरा की बहुत ही अच्छी स्टोरी देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर आप दोस्तों को बता दूँ इस फिल्म के बारे में, तो यहाँ पर डायरेक्ट किया राज मेहता ने और यहाँ पर स्टोरी को राइट किया है ज्योति कपूर ने और यहाँ पर ज्योति कपूर और ने डायलॉग्स को लिखा है ऋषभ शर्मा और यहाँ पर राज मेहता ने मिलकर डायलॉग्स को लिखा हुआ है। जो स्टोरी को ज्योति कपूर ने लिखा और यहाँ पर प्रोड्यूसर हैं हीरो याश जौहर और यहाँ पर अरुण भाटिया और यहाँ पर करण जौहर, अपूर्वा मेहता और यहाँ पर शशांक खैटन। और यहाँ पर दोस्तों बात करें सिनेमाटोग्राफी की, तो विष्णु जो कि राव ने सिनेमाटोग्राफी की हुई है, मनीष मोर ने इस फिल्म को जो कि म्यूज़िक दिया हुआ था और यहाँ पर सॉन्ग्स वगैरह साउंड ट्रैक वगैरह को म्यूज़िक दिया हुआ है। और यहाँ पर जो जॉन स्टेर एदवरी थे ना, वो बैकग्राउंड में म्यूज़िक दिया हुआ था। और यहाँ पर प्रोडक्शन कंपनी थी जी स्टूडियोज़, धर्मा प्रोडक्शन और कैप ऑफ गुड फिल्म्स। और यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी जी स्टूडियोज़ और फिल्म को 27 दिसंबर 2019 में रिलीज़ करवाया गया था। इस फिल्म का 132 करोड़ जो कि Budget था, सॉरी 132 जो कि मिनट इस फिल्म का रनिंग टाइम था। और ये फिल्म बॉक्स पे एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। Budget 70 करोड़ था और फिल्म ने टोटल बॉक्सेस पर 318 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। जी हाँ, सो बॉक्सेस पर 318 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। मुझे लगा ये फिल्म बॉक्सेस पर फ्लॉप है, लेकिन नहीं, इस फिल्म ने काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया था और एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी और ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई थी। जिस तरह के इस फिल्म के अंदर हमें जो कि एक सपोर्टिंग रोल में जिस तरह के सी हमें यहाँ पर कॉमेडी देखने को मिली थी ना, माइंड ब्लोइंग और बहुत ही कमाल की देखने को मिली थी। अब यहाँ पर जो कि इस फिल्म का सेकंड पार्ट भी बन रहा है जिसका नाम होगा बैड न्यूज़। और यहाँ पर जो कि उसका फिल्म में हमें देखने को मिलेंगे विक्की कौशल और यहाँ पर तृप्ति दिमरी और यहाँ पर एमी वर्क देखने को मिलने जा रहे हैं। जी हाँ, सो और जुलाई 2024 में रिलीज़ होगी और यहाँ पर मार्च में इस फिल्म की शूटिंग वगैरह भी स्टार्ट कर दी गई है।
और यहाँ पर आप इसको थोड़ा कास्ट में बता दूँ, यहाँ पर जो इस फिल्म यानी जो गुड न्यूज़ फिल्म थी ना, इस फिल्म में आपको देखने को मिल जाएंगे Akshay Kumar और वरुण बत्रा उनका नाम होता है। और यहाँ पर क-, kareena kapoor इस फिल्म के अंदर जो कि दीप्ति यानी दीपू का रोल प्ले कर रही है। और यहाँ पर बत्रा की वाइफ है Diljit Dosanjh फिल्म में हनी बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ मोनिका जो कि मोनिका रोल प्ले कर रही है। तो नाम सेम होने की वजह से इनके स्पर्म वगैरह चेंज हो जाते हैं, जिसकी वजह से ये दोनों जो कि प्रेग्नेंट हो जाती हैं। और यहाँ पर Akshay Kumar की वाइफ जो कि दूसरे के ये प्रेग्नेंट बन जाती है Diljit Dosanjh के जो कि एग से और यहाँ स्पर्म से। और यहाँ पर जो यानी Kaira Adwani है ना, वो Akshay Kumar के स्पर्म से हो जाती है। तो ये सारा कुछ चेंज इस फिल्म के अंदर कॉमेडी जॉनरा का सीन देखने को मिलता है और वो कैसे जो कि उनके बच्चे होते हैं और यहाँ पर कॉमेडी कैसे चलती रहती है और यहाँ पर आपको एंटरटेन भी बहुत ही अच्छी करेगी। अगर आपने अभी तक इस फिल्म को नहीं देखा तो इस फिल्म को ऑफिशियली एक दफ़ा देख सकती हो और आपको आप दोस्तों को काफ़ी पसंद भी आएगी। सबसे पहले यहाँ पर कास्ट के बारे में बता दूँ तो यहाँ पर Akshay Kumar इस फिल्म के अंदर वरुण बत्रा का रोल प्ले करें, kareena kapoor खान इस फिल्म के अंदर दीप्ति दीपू का रोल प्ले कर रहे हैं, यहाँ पर Diljit Dosanjh इस फिल्म के अंदर हनी बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर Kaira Adwani मोनिका का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर तसी इक्का चोपड़ा इस फिल्म के अंदर डॉक्टर संध्या जोशी का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर आदिल हुसैन इस फिल्म के अंदर डॉक्टर आनंद जोशी का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर अंजाना सुखनी जो कि एडवोकेट ऋषा अजुहा का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर फैसल राशिद भी हैं, विवेक अजु, अजुहा का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर सुनीता धेयर मन मनोज मनजोत बत्रा का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर अंशिका सूद इस फिल्म के अंदर I F I V F hospital reception का काम कर रही है और यहाँ पर युवतका मोंके इस फिल्म के अंदर पेशेंस का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर ऋचा कपूर इस फिल्म के अंदर रीता बत्रा का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर प्रदीप कुचुरेजा इस फिल्म के अंदर राजन बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर कविता पैस इस फिल्म के अंदर कामनी का अश्वा का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर शिवम पैल जो कि इस फिल्म के अंदर एयरपोर्ट कैब ड्राइवर का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर कर्ण अश्वर जो कि आकाश का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर विश्व शर्मा इस फिल्म के अंदर ओल्ड I V F patient का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर उदय धरप इस फिल्म के अंदर पेशेंट एट I F centre का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर अपीयरेंस रोल में इस फिल्म के अंदर हमें देखने को मिला करण जौहर जो कि चंडीगढ़ में जो सॉन्ग था ना उसके अंदर अपीयरेंस रोल में देखने को मिले थे। बादशाह भी जो कि चंडीगढ़ सॉन्ग में थे और यहाँ पर हार्दिक संधू भी जो कि चंडीगढ़ सॉन्ग में थे और यहाँ पर सुखे सुखबीर इस फिल्म के जो सौदा खड़ा खड़ा जो सॉन्ग था उसमें जो कि कैमरा रोल में देखने को मिले थे। और यहाँ पर मोहित रैना इस फिल्म के अंदर मुराराई फ्लाइट जो है ना वहाँ पर पैसेंजर के रोल में कैमरा रोल में देखने को मिले हैं। तो ये सारी कास्ट वगैरह थी जो हमें इस फिल्म के अंदर कैस्ट अपीयरेंस में देखने को मिली थी, सपोर्टिंग रोल करते हुए दिखाई दी थी। और यहाँ पर आपको बता दूँ थोड़ा सा इस फिल्म के बारे में, टोटल इस फिल्म के सॉन्ग्स वगैरह कितने हैं और इस सॉन्ग्स वगैरह की लेंथ है जो वो सत्ताईस मिनट पचपन सेकेंड है। और ये सारे सॉन्ग्स हिंदी में आपको जी म्यूज़िक के कंपनी के यूट्यूब चैनल पर ऑडियो वीडियो फॉर्मेट में देखने और सुनने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर आपको बता दूँ ये फिल्म आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी OTT प्लेटफॉर्म पर, तो वो भी आपको बता दूंगा। लेकिन आपको बता दूँ ये फिल्म जो OTT प्लेटफॉर्म पर रहना वो भी आपको बहुत ही अच्छी जो कि OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी। लेकिन इस फिल्म के बारे में बताऊं तो ये एक बहुत ही अच्छी कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है और यहाँ पर आपको काफ़ी भी कॉमेडी अच्छी देखने को मिलेगी।
टोटल आप इस फिल्म के जो आठ सॉन्ग्स हैं ना, आठ सॉन्ग्स की लेंथ है सत्ताईस मिनट पचपन सेकेंड और ये आपको यूट्यूब पर जी म्यूज़िक कंपनी के यूट्यूब चैनल पर ऑडियो वीडियो फॉर्मेट देखने और सुनने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको आगे बता दूँ इस फिल्म के बारे में, तो ये फिल्म आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी जो कि अमेजॉन प्राइम पर। जी हाँ, सो twenty two Feb two thousand twenty में इस फिल्म को जो कि रिलीज़ करवाया गया था फरवरी में। जी हाँ, सो ये फिल्म फैब में 2020 में रिलीज़ की गई थी OTT platform Amazon Prime Video पर। तो अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो जाके देख लेना। और साथ ही इस फिल्म के सीक्वल पार्ट के लिए यानी जो बैड न्यूज़ मूवी होने वाली है ना, वो विक्की कौशल और यहाँ पर तृप्ति दिमरी और साथ ही एमी वर्क देखने को मिलने जा रहे हैं। तीनों के तीनों करेक्टर इस फिल्म के अंदर जो कि लीड रोल्स में देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर ये film two July ninth July two thousand twenty four में रिलीज़ होगी। और आप इस फिल्म के लिए कितना एक्साइटेड हैं कमेंट बॉक्स में बता देना। अगर आप सुने इस फिल्म को अभी तक नहीं देखा तो इस फिल्म को OTT platform Amazon Prime पर जाके देखो, एंजॉय करो और कमेंट बॉक्स में ओपिनियन भी बताना है। अगर आपने देखा हुआ है तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी, इस फिल्म में कॉमेडी आपको कैसी लगी थी वो भी आप सुने लाजमी बताना है। और वीडियो को भी लाइक और शेयर करना है, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब करना है। और साथ ही इस फिल्म के सेकंड पार्ट के लिए एक्साइटेड हो उससे रिलेटेड अपडेटेड रहने के लिए चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना और वीडियो को भी लाइक शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ और पर चैनल को सब्सक्राइब करके। Welcome back the another video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ बॉलीवुड की फिल्म कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म गुड न्यूज़। 2019 की फिल्म है गुड न्यूज़ और फिल्म को सेंसर की तरफ से दो घंटे इकतीस मिनट का रनिंग टाइम मिला हुआ था और ये एक सुपर हिट कॉमेडी ड्रामा वाली फिल्म थी। हमें इस फिल्म में लीड कास्ट में देखने को मिल गए थे Akshay Kumar और यहाँ पर देखने को मिले थे Diljit Dosanjh, जो कि आजकल उनको कोई नहीं जान कौन नहीं जानता क्योंकि वो पंजाबी इंडस्ट्री से बिलोंग करते हैं, बट फिर भी वो एक बहुत ही अच्छे कमाल के जो कि बहुत ही अच्छे एक्टर हैं और कॉमेडी उनकी बहुत ही नेक्स्ट लेवल होती है और वो एक साथ ही साथ सिंगर भी हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात करें गुड न्यूज़ फिल्म की, तो ये एक 2019 में रिलीज़ की कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी और इस फिल्म में हमें कॉमेडी बहुत ही अच्छी कमाल की देखने को मिल जाती है और साथ ही इस फिल्म के अंदर हमें जो कि एक एंटरटेनिंग कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म देखने को मिलेगी। कैसी है ये फिल्म, आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी, सारी बात करूंगा इसी वीडियो में। तो अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक कर दें और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। तो यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ गुड न्यूज़ मूवी की 2019 की। ये हिंदी लैंग्वेज की फिल्म थी और ये कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी और फिल्म को रनिंग टाइम मिला हुआ था दो घंटे इकतीस मिनट का और ten by six point eight की रेटिंग भी मिली हुई है। और यहाँ पर बात करें इस फिल्म के बारे में तो ये साथ ही फिल्म को जो कि eighty six percent eight sorry eighty three percent like भी मिले हुए हैं। राज मेहता ने इस फिल्म को डायरेक्ट किया हुआ है। बॉक्स पर इस फिल्म ने three point one eight six billion crore का यानी जो कि इन आर रुपीज़ में कलेक्शन किया, यानी तीन करोड़ का कलेक्शन किया था। और ये फिल्म बॉक्स पर एक एवरेज फ्लॉप फिल्म रही थी। जी हाँ दोस्तों, देखा जाए तो ये फिल्म जो कि फ्लॉप फिल्म रही थी, लेकिन दोस्तों इस फिल्म का जो Budget वगैरह था ना वो काफ़ी शायद 50 से 60 करोड़ Budget था, लेकिन ये फिल्म बॉक्स पर फ्लॉप रही। इस फिल्म के अंदर हमें कॉमेडी बहुत ही अच्छी देखने को मिल जाती है, फिर भी ये फिल्म आपको एक दफ़ा देखनी चाहिए और आपको काफ़ी पसंद भी आएगी। तो इस फिल्म के अंदर आपको कॉमेडी जॉनरा की बहुत ही अच्छी स्टोरी देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर आप दोस्तों को बता दूँ इस फिल्म के बारे में, तो यहाँ पर डायरेक्ट किया राज मेहता ने और यहाँ पर स्टोरी को राइट किया है ज्योति कपूर ने और यहाँ पर ज्योति कपूर और ने डायलॉग्स को लिखा है ऋषभ शर्मा और यहाँ पर राज मेहता ने मिलकर डायलॉग्स को लिखा हुआ है। जो स्टोरी को ज्योति कपूर ने लिखा और यहाँ पर प्रोड्यूसर हैं हीरो याश जौहर और यहाँ पर अरुण भाटिया और यहाँ पर करण जौहर, अपूर्वा मेहता और यहाँ पर शशांक खैटन। और यहाँ पर दोस्तों बात करें सिनेमाटोग्राफी की तो विष्णु जो कि राव ने सिनेमाटोग्राफी की हुई है, मनीष मोर ने इस फिल्म को जो कि म्यूज़िक दिया हुआ था और यहाँ पर सॉन्ग्स वगैरह साउंड ट्रैक वगैरह को म्यूज़िक दिया हुआ है। और यहाँ पर जो जॉन स्टेर एदवरी थे ना वो बैकग्राउंड में म्यूज़िक दिया हुआ था। और यहाँ पर प्रोडक्शन कंपनी थी जी स्टूडियोज़, धर्मा प्रोडक्शन और कैप ऑफ गुड फिल्म्स। और यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी जी स्टूडियोज़ और फिल्म को 27 दिसंबर 2019 में रिलीज़ करवाया गया था। इस फिल्म का 132 करोड़ जो कि Budget था, सॉरी 132 जो कि मिनट इस फिल्म का रनिंग टाइम था। और ये फिल्म बॉक्सेस पे एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। Budget 70 करोड़ था और फिल्म ने टोटल बॉक्सेस पर 318 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। जी हाँ, सो बॉक्सेस पर 318 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। मुझे लगा ये फिल्म बॉक्सेस पर फ्लॉप है, लेकिन नहीं, इस फिल्म ने काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया था और एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी और ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई थी। जिस तरह के इस फिल्म के अंदर हमें जो कि सपोर्टिंग रोल में जिस तरह के सी हमें यहाँ पर कॉमेडी देखने को मिली थी ना, माइंड ब्लोइंग और बहुत ही कमाल की देखने को मिली थी। अब यहाँ पर जो कि इस फिल्म का सेकंड पार्ट भी बन रहा है जिसका नाम होगा बैड न्यूज़। और यहाँ पर जो कि उसका फिल्म में हमें देखने को मिलेंगे विक्की कौशल और यहाँ पर तृप्ति दिमरी और यहाँ पर एमी वर्क देखने को मिलने जा रहे हैं। जी हाँ, सो और जुलाई 2024 में रिलीज़ होगी और यहाँ पर मार्च में इस फिल्म की शूटिंग वगैरह भी स्टार्ट कर दी गई है। और यहाँ पर आप इसको थोड़ा कास्ट में बता दूँ, यहाँ पर जो इस फिल्म यानी जो गुड न्यूज़ फिल्म थी ना, इस फिल्म में आपको देखने को मिल जाएंगे Akshay Kumar और वरुण बत्रा उनका नाम होता है। और यहाँ पर क-, kareena kapoor इस फिल्म के अंदर जो कि दीप्ति यानी दीपू का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर बत्रा की वाइफ है Diljit Dosanjh फिल्म में हनी बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ मोनिका जो कि मोनिका रोल प्ले कर रही है। तो नाम सेम होने की वजह से इनके स्पर्म वगैरह चेंज हो जाते हैं, जिसकी वजह से ये दोनों जो कि प्रेग्नेंट हो जाती हैं। और यहाँ पर Akshay Kumar की वाइफ जो कि दूसरे के ये प्रेग्नेंट बन जाती है Diljit Dosanjh के जो कि एग से और यहाँ स्पर्म से। और यहाँ पर जो अ, यानी Kaira Adwani है ना वो Akshay Kumar के स्पर्म से हो जाती है। तो ये सारा कुछ चेंज इस फिल्म के अंदर कॉमेडी जॉनरा का सीन देखने को मिलता है और वो कैसे जो कि उनके बच्चे होते हैं और यहाँ पर कॉमेडी कैसे चलती रहती है और यहाँ पर आपको एंटरटेन भी बहुत ही अच्छी करेगी। अगर आपने अभी तक इस फिल्म को नहीं देखा तो इस फिल्म को ऑफिशियली एक दफ़ा देख सकती हो और आपको आप दोस्तों को काफ़ी पसंद भी आएगी। सबसे पहले यहाँ पर कास्ट के बारे में बता दूँ तो यहाँ पर Akshay Kumar इस फिल्म के अंदर वरुण बत्रा का रोल प्ले करें, kareena kapoor खान इस फिल्म के अंदर दीप्ति दीपू का रोल प्ले कर रहे हैं, यहाँ पर Diljit Dosanjh इस फिल्म के अंदर हनी बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर Kaira Adwani मोनिका का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर तसी इक्का चोपड़ा इस फिल्म के अंदर डॉक्टर संध्या जोशी का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर आदिल हुसैन इस फिल्म के अंदर डॉक्टर आनंद जोशी का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर अंजाना सुखनी जो कि एडवोकेट ऋषा अजुहा का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर फैसल राशिद भी हैं, विवेक अजु अजुहा का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर सुनीता धेयर मन मनोज मनजोत बत्रा का रोल प्ले कर रही है। और यहाँ पर अंशिका सूद इस फिल्म के अंदर I F I V F hospital reception का काम कर रही है। और यहाँ पर युवतका मोंके इस फिल्म के अंदर पेशेंस का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर ऋचा कपूर इस फिल्म के अंदर रीता बत्रा का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर प्रदीप कुचुरेजा इस फिल्म के अंदर राजन बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर कविता पैस इस फिल्म के अंदर कामनी का अश्वा का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर शिवम पैल जो कि इस फिल्म के अंदर एयरपोर्ट कैब ड्राइवर का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर कर्ण अश्वर जो कि आकाश का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर विश्व शर्मा इस फिल्म के अंदर ओल्ड आईवीएफ पेशेंट का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर उदय धरप इस फिल्म के अंदर पेशेंट एट आईएफ सेंटर का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर अपीयरेंस रोल में इस फिल्म के अंदर हमें देखने को मिला करण जौहर जो कि चंडीगढ़ में जो सॉन्ग था ना उसके अंदर अपीयरेंस रोल में देखने को मिले थे। बादशाह भी जो कि चंडीगढ़ सॉन्ग में थे। और यहाँ पर हार्दिक संधू भी जो कि चंडीगढ़ सॉन्ग में थे। और यहाँ पर सुखे सुखबीर इस फिल्म के जो सौदा खड़ा खड़ा जो सॉन्ग था उसमें जो कि कैमरा रोल में देखने को मिले थे। और यहाँ पर मोहित रैना इस फिल्म के अंदर मुराराई फ्लाइट जो है ना वहाँ पर पैसेंजर के रोल में कैमरा रोल में देखने को मिले हैं। तो ये सारी कास्ट वगैरह थी जो हमें इस फिल्म के अंदर कैस्ट अपीयरेंस में देखने को मिली थी, सपोर्टिंग रोल करते हुए दिखाई दी थी। और यहाँ पर आपको बता दूँ थोड़ा सा इस फिल्म के बारे में, टोटल इस फिल्म के सॉन्ग्स वगैरह कितने हैं और इस सॉन्ग्स वगैरह की लेंथ है जो वो सत्ताईस मिनट पचपन सेकेंड है। और ये सारे सॉन्ग्स हिंदी में आपको जी म्यूज़िक के कंपनी के यूट्यूब चैनल पर ऑडियो वीडियो फॉर्मेट में देखने और सुनने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर आपको बता दूँ ये फिल्म आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी OTT प्लेटफॉर्म पर, तो वो भी आपको बता दूंगा। लेकिन आपको बता दूँ ये फिल्म जो OTT प्लेटफॉर्म पर रहना वो भी आपको बहुत ही अच्छी जो कि OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी। लेकिन इस फिल्म के बारे में बताऊं तो ये एक बहुत ही अच्छी कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है और यहाँ पर आपको काफ़ी भी कॉमेडी अच्छी देखने को मिलेगी। टोटल आप इस फिल्म के जो आठ सॉन्ग्स हैं ना, आठ सॉन्ग्स की लेंथ है सत्ताईस मिनट पचपन सेकंड और ये आपको यूट्यूब पर जी म्यूज़िक कंपनी के यूट्यूब चैनल पर ऑडियो वीडियो फॉर्मेट देखने और सुनने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको आगे बता दूँ इस फिल्म के बारे में, तो ये फिल्म आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी जो कि अमेजॉन प्राइम पर। जी हाँ, सो twenty two Feb two thousand twenty में इस फिल्म को जो कि रिलीज़ करवाया गया था फरवरी में। जी हाँ, सो ये फिल्म फैब में 2020 में रिलीज़ की गई थी OTT platform Amazon Prime Video पर। तो अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो जाके देख लेना। और साथ ही इस फिल्म के सीक्वल पार्ट के लिए यानी जो बैड न्यूज़ मूवी होने वाली है ना, वो विक्की कौशल और यहाँ पर तृप्ति दिमरी और साथ ही एमी वर्क देखने को मिलने जा रहे हैं। तीनों के तीनों करेक्टर इस फिल्म के अंदर जो कि लीड रोल्स में देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर ये फिल्म टू जुलाई नाइन्थ जुलाई 2024 में रिलीज़ होगी। और आप इस फिल्म के लिए कितना एक्साइटेड हैं कमेंट बॉक्स में बता देना। अगर आप सुने इस फिल्म को अभी तक नहीं देखा तो इस फिल्म को OTT platform Amazon Prime पर जाके देखो, एंजॉय करो और कमेंट बॉक्स में ओपिनियन भी बताना है। अगर आप सुने देखा हुआ है तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी, इस फिल्म में कॉमेडी आपको कैसी लगी थी वो भी आप सुने लाजमी बताना है। और वीडियो को भी लाइक और शेयर करना है, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब करना है। और साथ ही इस फिल्म के सेकंड पार्ट के लिए एक्साइटेड हो उससे रिलेटेड अपडेटेड रहने के लिए चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना और वीडियो को भी लाइक शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ। और पर चैनल को सब्सक्राइब करके welcome back the another video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ बॉलीवुड की फिल्म कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म Good Newwz. 2019 की फिल्म है Good Newwz और फिल्म को सेंसर की तरफ से दो घंटे इकतीस मिनट का रनिंग टाइम मिला हुआ था और ये एक सुपर हिट कॉमेडी ड्रामा वाली फिल्म थी। हमें इस फिल्म में लीड कास्ट में देखने को मिल गए थे Akshay Kumar और यहाँ पर देखने को मिले थे Diljit Dosanjh, जो कि आजकल उनको कोई नहीं जान कौन नहीं जानता क्योंकि वो पंजाबी इंडस्ट्री से बिलोंग करते हैं, बट फिर भी वो एक बहुत ही अच्छे कमाल के जो कि बहुत ही अच्छे एक्टर हैं और कॉमेडी उनकी बहुत ही नेक्स्ट लेवल होती है और वो एक साथ ही साथ सिंगर भी हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात करें Good Newwz फिल्म की, तो ये एक 2019 में रिलीज़ की कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी और इस फिल्म में हमें कॉमेडी बहुत ही अच्छी कमाल की देखने को मिल जाती है और साथ ही इस फिल्म के अंदर हमें जो कि एक एंटरटेनिंग कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म देखने को मिलेगी। कैसी है ये फिल्म, आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी, सारी बात करूँगा इसी वीडियो में। तो अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक कर दें और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। तो यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ Good Newwz movie की 2019 की। ये हिंदी लैंग्वेज की फिल्म थी और ये कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी और फिल्म को रनिंग टाइम मिला हुआ था दो घंटे इकतीस मिनट का और टेन बाय सिक्स पॉइंट एट की रेटिंग भी मिली हुई है। और यहाँ पर बात करें इस फिल्म के बारे में तो ये साथ ही फिल्म को जो कि eighty six percent eight sorry eighty three percent like भी मिले हुए हैं। राज मेहता ने इस फिल्म को डायरेक्ट किया हुआ है। बॉक्स पर इस फिल्म ने three point one eight six billion crore का यानी जो कि इन आर रुपीज़ में कलेक्शन किया, यानी तीन करोड़ का कलेक्शन किया था और ये फिल्म बॉक्स पर एक एवरेज फ्लॉप फिल्म रही थी। जी हाँ दोस्तों, देखा जाए तो ये फिल्म जो कि फ्लॉप फिल्म रही थी, लेकिन दोस्तों इस फिल्म का जो Budget वगैरह था ना वो काफ़ी शायद पचास से साठ करोड़ Budget था, लेकिन ये फिल्म बॉक्स पर फ्लॉप रही। इस फिल्म के अंदर हमें कॉमेडी बहुत ही अच्छी देखने को मिल जाती है, फिर भी ये फिल्म आपको एक दफ़ा देखनी चाहिए और आपको काफ़ी पसंद भी आएगी। तो इस फिल्म के अंदर आपको कॉमेडी जॉनरा की बहुत ही अच्छी स्टोरी देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर आप दोस्तों को बता दूँ इस फिल्म के बारे में, तो यहाँ पर डायरेक्ट किया राज मेहता ने और यहाँ पर स्टोरी को राइट किया है ज्योति कपूर ने और यहाँ पर ज्योति कपूर और ने डायलॉग्स को लिखा है ऋषभ शर्मा और यहाँ पर राज मेहता ने मिलकर डायलॉग्स को लिखा हुआ है। जो स्टोरी को ज्योति कपूर ने लिखा और यहाँ पर प्रोड्यूसर हैं हीरो यश जौहर और यहाँ पर अरुण भाटिया और यहाँ पर करण जौहर, अपूर्वा मेहता और यहाँ पर शशांक खैटन। और यहाँ पर दोस्तों बात करें सिनेमाटोग्राफी की तो विष्णु जो कि राव ने सिनेमाटोग्राफी की हुई है, मनीष मोर ने इस फिल्म को जो कि म्यूज़िक दिया हुआ था और यहाँ पर सॉन्ग्स वगैरह साउंड ट्रैक वगैरह को म्यूज़िक दिया हुआ है। और यहाँ पर जो जॉन स्टेर एदवरी थे ना वो बैकग्राउंड में म्यूज़िक दिया हुआ था। और यहाँ पर प्रोडक्शन कंपनी थी जी स्टूडियोज़, धर्मा प्रोडक्शन और कैप ऑफ गुड फिल्म्स। और यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी जी स्टूडियोज़ और फिल्म को 27 दिसंबर 2019 में रिलीज़ करवाया गया था। इस फिल्म का 132 करोड़ जो कि Budget था, सॉरी 132 जो कि मिनट इस फिल्म का रनिंग टाइम था और ये फिल्म बॉक्स पे एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। Budget 70 करोड़ था और फिल्म ने टोटल बॉक्सेस पर 318 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। जी हाँ, सो बॉक्सेस पर 318 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। मुझे लगा ये फिल्म बॉक्सेस पर फ्लॉप है, लेकिन नहीं, इस फिल्म ने काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया था और एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी और ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई थी। जिस तरह के इस फिल्म के अंदर हमें जो कि सपोर्टिंग रोल में जिस तरह के सी हमें यहाँ पर कॉमेडी देखने को मिली थी ना, माइंड ब्लोइंग और बहुत ही कमाल की देखने को मिली थी। अब यहाँ पर जो कि इस फिल्म का सेकंड पार्ट भी बन रहा है जिसका नाम होगा बैड न्यूज़। और यहाँ पर जो कि उसका फिल्म में हमें देखने को मिलेंगे विक्की कौशल और यहाँ पर तृप्ति दिमरी और यहाँ पर एमी वर्क देखने को मिलने जा रहे हैं। जी हाँ, सो और जुलाई 2024 में रिलीज़ होगी और यहाँ पर मार्च में इस फिल्म की शूटिंग वगैरह भी स्टार्ट कर दी गई है। और यहाँ पर आप इसको थोड़ा कास्ट में बता दूँ, यहाँ पर जो इस फिल्म यानी जो गुड न्यूज़ फिल्म थी ना, इस फिल्म में आपको देखने को मिल जाएंगे Akshay Kumar और वरुण बत्रा उनका नाम होता है। और यहाँ पर क-, kareena kapoor इस फिल्म के अंदर जो कि दीप्ति यानी दीपू का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर बत्रा की वाइफ है Diljit Dosanjh फिल्म में हनी बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ मोनिका जो कि मोनिका रोल प्ले कर रही है। तो नाम सेम होने की वजह से इनके स्पर्म वगैरह चेंज हो जाते हैं, जिसकी वजह से ये दोनों जो कि प्रेग्नेंट हो जाती हैं। और यहाँ पर Akshay Kumar की वाइफ जो कि दूसरे के ये प्रेग्नेंट बन जाती है Diljit Dosanjh के जो कि एग से और यहाँ स्पर्म से। और यहाँ पर जो अ, यानी Kaira Adwani है ना, वो Akshay Kumar के स्पर्म से हो जाती है। तो ये सारा कुछ चेंज इस फिल्म के अंदर कॉमेडी जॉनरा का सीन देखने को मिलता है और वो कैसे जो कि उनके बच्चे होते हैं और यहाँ पर कॉमेडी कैसे चलती रहती है और यहाँ पर आपको एंटरटेन भी बहुत ही अच्छी करेगी। अगर आपने अभी तक इस फिल्म को नहीं देखा तो इस फिल्म को ऑफिशियली एक दफ़ा देख सकती हो और आपको आप उसको काफ़ी पसंद भी आएगी। सबसे पहले यहाँ पर कास्ट के बारे में बता दूँ तो यहाँ पर Akshay Kumar इस फिल्म के अंदर वरुण बत्रा का रोल प्ले करें, kareena kapoor खान इस फिल्म के अंदर दीप्ति दीपू का रोल प्ले कर रहे हैं, यहाँ पर Diljit Dosanjh इस फिल्म के अंदर हनी बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर Kaira Adwani मोनिका का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर तसी इक्का चोपड़ा इस फिल्म के अंदर डॉक्टर संध्या जोशी का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर आदिल हुसैन इस फिल्म के अंदर डॉक्टर आनंद जोशी का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर अंजाना सुखनी जो कि एडवोकेट ऋषा अजुहा का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर फैसल राशिद भी हैं, विवेक अजु, अजुहा का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर सुनीता धेयर मन, मनोज मनजोत बत्रा का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर अंशिका सूद इस फिल्म के अंदर I F I V F F hospital reception का काम कर रही है और यहाँ पर युवतका मोंके इस फिल्म के अंदर पेशेंस का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर ऋचा कपूर इस फिल्म के अंदर रीता बत्रा का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर प्रदीप कुचुरेजा इस फिल्म के अंदर राजन बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर कविता पैस इस फिल्म के अंदर कामनी का अश्वा का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर शिवम पैल जो कि इस फिल्म के अंदर एयरपोर्ट कैब ड्राइवर का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर कर्ण अश्वर जो कि आकाश का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर विश्व शर्मा इस फिल्म के अंदर ओल्ड I V F patient का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर उदय धरप इस फिल्म के अंदर पेशेंट एट I F centre का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर अपीयरेंस रोल में इस फिल्म के अंदर हमें देखने को मिला करण जौहर जो कि चंडीगढ़ में जो सॉन्ग था ना उसके अंदर अपीयरेंस रोल में देखने को मिले थे। बादशाह भी जो कि चंडीगढ़ सॉन्ग में थे और यहाँ पर हार्दिक संधू भी जो कि चंडीगढ़ सॉन्ग में थे और यहाँ पर सुखे सुखबीर इस फिल्म के जो सौदा खड़ा खड़ा जो सॉन्ग था उसमें जो कि कैमरा रोल में देखने को मिले थे। और यहाँ पर मोहित रैना इस फिल्म के अंदर मुराराई फ्लाइट जो है ना वहाँ पर पैसेंजर के रोल में कैमरा रोल में देखने को मिले हैं।
तो ये सारी कास्ट वगैरह थी जो हमें इस फिल्म के अंदर गेस्ट अपीयरेंस में देखने को मिली थी, सपोर्टिंग रोल करते हुए दिखाई दी थी। और यहाँ पर आपको बता दूँ थोड़ा सा इस फिल्म के बारे में, टोटल इस फिल्म के सॉन्ग्स वगैरह कितने हैं और इस सॉन्ग्स वगैरह की लेंथ है जो वो सत्ताईस मिनट पचपन सेकेंड है। और ये सारे सॉन्ग्स हिंदी में आपको जी म्यूज़िक के कंपनी के यूट्यूब चैनल पर ऑडियो वीडियो फॉर्मेट में देखने और सुनने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर आपको बता दूँ ये फिल्म आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी OTT प्लेटफॉर्म पर, तो वो भी आपको बता दूंगा। लेकिन आपको बता दूँ ये फिल्म जो OTT प्लेटफॉर्म पर रहना वो भी आपको बहुत ही अच्छी जो कि OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी। लेकिन इस फिल्म के बारे में बताऊं तो ये एक बहुत ही अच्छी कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है और यहाँ पर आपको काफ़ी भी कॉमेडी अच्छी देखने को मिलेगी। टोटल आप इस फिल्म के जो आठ सॉन्ग्स हैं ना, आठ सॉन्ग्स की लेंथ है सत्ताईस मिनट पचपन सेकंड और ये आपको यूट्यूब पर जी म्यूज़िक कंपनी के यूट्यूब चैनल पर ऑडियो वीडियो फॉर्मेट देखने और सुनने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको आगे बता दूँ इस फिल्म के बारे में, तो ये फिल्म आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी जो कि अमेजॉन प्राइम पर। जी हाँ, सो twenty two Feb two thousand twenty में इस फिल्म को जो कि रिलीज़ करवाया गया था फरवरी में। जी हाँ, सो ये फिल्म फैब में 2020 में रिलीज़ की गई थी OTT platform Amazon Prime Video पर। तो अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो जाके देख लेना। और साथ ही इस फिल्म के सीक्वल पार्ट के लिए यानी जो बैड न्यूज़ मूवी होने वाली है ना, वो विक्की कौशल और यहाँ पर तृप्ति दिमरी और साथ ही एमी वर्क देखने को मिलने जा रहे हैं। तीनों के तीनों करेक्टर इस फिल्म के अंदर जो कि लीड रोल्स में देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर ये फिल्म टू जुलाई नाइन्थ जुलाई 2024 में रिलीज़ होगी। और आप इस फिल्म के लिए कितना एक्साइटेड हैं कमेंट बॉक्स में बता देना। अगर आप सुने इस फिल्म को अभी तक नहीं देखा तो इस फिल्म को OTT platform Amazon Prime पर जाके देखो, एंजॉय करो और कमेंट बॉक्स में ओपिनियन भी बताना है। अगर आप सुने देखा हुआ है तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी, इस फिल्म में कॉमेडी आपको कैसी लगी थी वो भी आप सुने लाजमी बताना है। और वीडियो को भी लाइक और शेयर करना है, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब करना है। और साथ ही इस फिल्म के सेकंड पार्ट के लिए एक्साइटेड हो उससे रिलेटेड अपडेटेड रहने के लिए चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना और वीडियो को भी लाइक शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ और पर चैनल को सब्सक्राइब करके। Welcome back the another video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ बॉलीवुड की फिल्म कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म गुड न्यूज़। 2019 की फिल्म है गुड न्यूज़ और फिल्म को सेंसर की तरफ से दो घंटे इकतीस मिनट का रनिंग टाइम मिला हुआ था और ये एक सुपर हिट कॉमेडी ड्रामा वाली फिल्म थी। हमें इस फिल्म में लीड कास्ट में देखने को मिल गए थे Akshay Kumar और यहाँ पर देखने को मिले थे Diljit Dosanjh, जो कि आजकल उनको कोई नहीं जान कौन नहीं जानता क्योंकि वो पंजाबी इंडस्ट्री से बिलोंग करते हैं, बट फिर भी वो एक बहुत ही अच्छे कमाल के जो कि बहुत ही अच्छे एक्टर हैं और कॉमेडी उनकी बहुत ही नेक्स्ट लेवल होती है और वो एक साथ ही साथ सिंगर भी हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात करें गुड न्यूज़ फिल्म की, तो ये एक 2019 में रिलीज़ की कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी और इस फिल्म में हमें कॉमेडी बहुत ही अच्छी कमाल की देखने को मिल जाती है और साथ ही इस फिल्म के अंदर हमें जो कि एक एंटरटेनिंग कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म देखने को मिलेगी।
कैसी है ये फिल्म, आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी, सारी बात करूँगा इसी वीडियो में। तो अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक कर दें और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। तो यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ गुड न्यूज़ मूवी की 2019 की। ये हिंदी लैंग्वेज की फिल्म थी और ये Comedy Drama जॉनरा की फिल्म थी और फिल्म को रनिंग टाइम मिला हुआ था दो घंटे इकतीस मिनट का और ten by six point eight की रेटिंग भी मिली हुई है। और यहाँ पर बात करें इस फिल्म के बारे में तो ये साथ ही फिल्म को जो कि eighty six percent, eight, sorry, eighty three percent like भी मिले हुए हैं। राज मेहता ने इस फिल्म को डायरेक्ट किया हुआ है। बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म ने three point one eight six billion crore का यानी जो कि इन रुपीज़ में कलेक्शन किया, यानी तीन करोड़ का कलेक्शन किया था। और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक एवरेज फ्लॉप फिल्म रही थी। जी हाँ दोस्तों, देखा जाए तो ये फिल्म जो कि फ्लॉप फिल्म रही थी, लेकिन दोस्तों इस फिल्म का जो बजट वगैरह था ना वो काफ़ी शायद पचास से साठ करोड़ बजट था, लेकिन ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप रही। इस फिल्म के अंदर हमें कॉमेडी बहुत ही अच्छी देखने को मिल जाती है, फिर भी ये फिल्म आपको एक दफ़ा देखनी चाहिए और आपको काफ़ी पसंद भी आएगी। तो इस फिल्म के अंदर आपको कॉमेडी जॉनरा की बहुत ही अच्छी स्टोरी देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर आप दोस्तों को बता दूँ इस फिल्म के बारे में, तो यहाँ पर डायरेक्ट किया राज मेहता ने और यहाँ पर स्टोरी को राइट किया है ज्योति कपूर ने और यहाँ पर ज्योति कपूर और ने डायलॉग्स को लिखा है ऋषभ शर्मा और यहाँ पर राज मेहता ने मिलकर डायलॉग्स को लिखा हुआ है। जो स्टोरी को ज्योति कपूर ने लिखा और यहाँ पर प्रोड्यूसर हैं हीरो यश जौहर और यहाँ पर अरुण भाटिया और यहाँ पर करण जौहर, अपूर्वा मेहता और यहाँ पर शशांक खैटन। और यहाँ पर दोस्तों बात करें सिनेमाटोग्राफी की तो विष्णु जो कि राव ने सिनेमाटोग्राफी की हुई है, मनीष मोर ने इस फिल्म को जो कि म्यूज़िक दिया हुआ था और यहाँ पर सॉन्ग्स वगैरह साउंड ट्रैक वगैरह को म्यूज़िक दिया हुआ है। और यहाँ पर जो जॉन स्टेर एदवरी थे ना वो बैकग्राउंड में म्यूज़िक दिया हुआ था। और यहाँ पर प्रोडक्शन कंपनी थी जी स्टूडियोज़, धर्मा प्रोडक्शन और कैप ऑफ गुड फिल्म्स। और यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी जी स्टूडियोज़ और फिल्म को 27 दिसंबर 2019 में रिलीज़ करवाया गया था। इस फिल्म का 132 करोड़ जो कि बजट था, सॉरी 132 जो कि मिनट इस फिल्म का रनिंग टाइम था। और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पे एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। बजट 70 करोड़ था और फिल्म ने टोटल बॉक्स ऑफिस पर 318 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। जी हाँ, सो बॉक्स ऑफिस पर 318 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। मुझे लगा ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप है, लेकिन नहीं, इस फिल्म ने काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया था और एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी और ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई थी। जिस तरह के इस फिल्म के अंदर हमें जो कि सपोर्टिंग रोल में जिस तरह के सी हमें यहाँ पर कॉमेडी देखने को मिली थी ना, माइंड ब्लोइंग और बहुत ही कमाल की देखने को मिली थी। अब यहाँ पर जो कि इस फिल्म का सेकंड पार्ट भी बन रहा है जिसका नाम होगा बैड न्यूज़। और यहाँ पर जो कि उसका फिल्म में हमें देखने को मिलेंगे विक्की कौशल और यहाँ पर तृप्ति दिमरी और यहाँ पर एमी वर्क देखने को मिलने जा रहे हैं। जी हाँ, सो और जुलाई 2024 में रिलीज़ होगी और यहाँ पर मार्च में इस फिल्म की शूटिंग वगैरह भी स्टार्ट कर दी गई है। और यहाँ पर आप इसको थोड़ा कास्ट में बता दूँ, यहाँ पर जो इस फिल्म यानी जो गुड न्यूज़ फिल्म थी ना, इस फिल्म में आपको देखने को मिल जाएंगे Akshay Kumar और वरुण बत्रा उनका नाम होता है। और यहाँ पर क-, kareena kapoor इस फिल्म के अंदर जो कि दीप्ति यानी दीपू का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर बत्रा की वाइफ है Diljit Dosanjh फिल्म में हनी बत्रा का रोल प्ले कर रही है। यहाँ मोनिका जो कि मोनिका रोल प्ले कर रही है। तो नाम सेम होने की वजह से इनके स्पर्म वगैरह चेंज हो जाते हैं, जिसकी वजह से ये दोनों जो कि प्रेग्नेंट हो जाती हैं और यहाँ पर Akshay Kumar की वाइफ जो कि दूसरे के प्रेग्नेंट बन जाती है Diljit Dosanjh के जो कि एग से और यहाँ स्पर्म से, और यहाँ पर जो यानी Kaira Adwani है ना वो Akshay Kumar के स्पर्म से हो जाती है। तो ये सारा कुछ चेंज इस फिल्म के अंदर कॉमेडी जॉनरा का सीन देखने को मिलता है और वो कैसे जो कि उनके बच्चे होते हैं और यहाँ पर कॉमेडी कैसे चलती रहती है और यहाँ पर आपको एंटरटेन भी बहुत ही अच्छी करेगी। अगर आपने अभी तक इस फिल्म को नहीं देखा तो इस फिल्म को ऑफिशियली एक दफ़ा देख सकती हो और आपको आप उसको काफ़ी पसंद भी आएगी। सबसे पहले यहाँ पर कास्ट के बारे में बता दूँ तो यहाँ पर Akshay Kumar इस फिल्म के अंदर वरुण बत्रा का रोल प्ले करें, kareena kapoor खान इस फिल्म के अंदर दीप्ति दीपू का रोल प्ले कर रहे हैं, यहाँ पर Diljit Dosanjh इस फिल्म के अंदर हनी बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर Kaira Adwani मोनिका का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर तसी इक्का चोपड़ा इस फिल्म के अंदर डॉक्टर संध्या जोशी का रोल प्ले कर रहे हैं, यहाँ पर आदिल हुसैन इस फिल्म के अंदर डॉक्टर आनंद जोशी का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर अंजाना सुखनी जो कि एडवोकेट ऋषा अजुहा का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर फैसल राशिद भी हैं, विवेक अजु अजुहा का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर सुनीता धेयर मन मनोज मनजोत बत्रा का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर अंशिका सूद इस फिल्म के अंदर I F I V F hospital reception का काम कर रही है और यहाँ पर युवतका मोंके इस फिल्म के अंदर पेशेंस का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर ऋचा कपूर इस फिल्म के अंदर रीता बत्रा का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर प्रदीप कुचुरेजा इस फिल्म के अंदर राजन बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर कविता पैस इस फिल्म के अंदर कामनी का अश्वा का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर शिवम पैल जो कि इस फिल्म के अंदर एयरपोर्ट कैब ड्राइवर का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर कर्ण अश्वर जो कि आकाश का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर विश्व शर्मा इस फिल्म के अंदर ओल्ड आईवीएफ पेशेंट का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर उदय धरप इस फिल्म के अंदर पेशेंट एट आईएफ सेंटर का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर अपीयरेंस रोल में इस फिल्म के अंदर हमें देखने को मिला करण जौहर जो कि चंडीगढ़ में जो सॉन्ग था ना उसके अंदर अपीयरेंस रोल में देखने को मिले थे। बादशाह भी जो कि चंडीगढ़ सॉन्ग में थे और यहाँ पर हार्दिक संधू भी जो कि चंडीगढ़ सॉन्ग में थे और यहाँ पर सुखे सुखबीर इस फिल्म के जो सौदा खड़ा खड़ा जो सॉन्ग था उसमें जो कि कैमरा रोल में देखने को मिले थे और यहाँ पर मोहित रैना इस फिल्म के अंदर मुराराई फ्लाइट जो है ना वहाँ पर पैसेंजर के रोल में कैमरा रोल में देखने को मिले हैं। तो ये सारी कास्ट वगैरह थी जो हमें इस फिल्म के अंदर कैस्ट अपीयरेंस में देखने को मिली थी, सपोर्टिंग रोल करते हुए दिखाई दी थी। और यहाँ पर आपको बता दूँ थोड़ा सा इस फिल्म के बारे में, टोटल इस फिल्म के सॉन्ग्स वगैरह कितने हैं और इस सॉन्ग्स वगैरह की लेंथ है जो वो सत्ताईस मिनट पचपन सेकेंड है। और ये सारे सॉन्ग्स हिंदी में आपको जी म्यूज़िक के कंपनी के यूट्यूब चैनल पर ऑडियो वीडियो फॉर्मेट में देखने और सुनने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर आपको बता दूँ ये फिल्म आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी OTT प्लेटफॉर्म पर, तो वो भी आपको बता दूंगा। लेकिन आपको बता दूँ ये फिल्म जो OTT प्लेटफॉर्म पर रहना वो भी आपको बहुत ही अच्छी जो कि OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी। लेकिन इस फिल्म के बारे में बताऊं तो ये एक बहुत ही अच्छी कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है और यहाँ पर आपको काफ़ी भी कॉमेडी अच्छी देखने को मिलेगी। टोटल आप इस फिल्म के जो आठ सॉन्ग्स हैं ना, आठ सॉन्ग्स की लेंथ है सत्ताईस मिनट पचपन सेकंड और ये आपको यूट्यूब पर जी म्यूज़िक कंपनी के यूट्यूब चैनल पर ऑडियो वीडियो फॉर्मेट देखने और सुनने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको आगे बता दूँ इस फिल्म के बारे में, तो ये फिल्म आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी जो कि अमेजॉन प्राइम पर। जी हाँ, सो twenty two Feb two thousand twenty में इस फिल्म को जो कि रिलीज़ करवाया गया था।
फरवरी में। जी हाँ सो ये फिल्म फेब में 2020 में रिलीज़ की गई थी OTT platform Amazon Prime Video पर। तो अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो जाके देख लेना। और साथ ही इस फिल्म के सीक्वल पार्ट के लिए यानी जो बैड न्यूज़ मूवी होने वाली है ना, वो विक्की कौशल और यहाँ पर तृप्ति दिमरी और साथ ही एमी वर्क देखने को मिलने जा रहे हैं। तीनों के तीनों करेक्टर इस फिल्म के अंदर जो कि लीड रोल्स में देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर ये फिल्म टू जुलाई नाइन्थ जुलाई 2024 में रिलीज़ होगी। और आप इस फिल्म के लिए कितना एक्साइटेड हैं कमेंट बॉक्स में बता देना। अगर आप सुने इस फिल्म को अभी तक नहीं देखा तो इस फिल्म को OTT platform Amazon Prime पर जाके देखो, एंजॉय करो और कमेंट बॉक्स में ओपिनियन भी बताना है। अगर आप सुने देखा हुआ है तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी, इस फिल्म में कॉमेडी आपको कैसी लगी थी वो भी आप सुने लाजमी बताना है। और वीडियो को भी लाइक और शेयर करना है, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब करना है। और साथ ही इस फिल्म के सेकंड पार्ट के लिए एक्साइटेड हो उससे रिलेटेड अपडेटेड रहने के लिए चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना और वीडियो को भी लाइक शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ और पर चैनल को सब्सक्राइब करके welcome back the another video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ बॉलीवुड की फिल्म कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म गुड न्यूज़। 2019 की फिल्म है गुड न्यूज़ और फिल्म को सेंसर की तरफ से दो घंटे इकतीस मिनट का रनिंग टाइम मिला हुआ था और ये एक सुपर हिट कॉमेडी ड्रामा वाली फिल्म थी। हमें इस फिल्म में लीड कास्ट में देखने को मिल गए थे Akshay Kumar और यहाँ पर देखने को मिले थे Diljit Dosanjh, जो कि आजकल उनको कोई नहीं जान कौन नहीं जानता क्योंकि वो पंजाबी इंडस्ट्री से बिलोंग करते हैं, बट फिर भी वो एक बहुत ही अच्छे कमाल के जो कि बहुत ही अच्छे एक्टर हैं और कॉमेडी उनकी बहुत ही नेक्स्ट लेवल होती है और वो एक साथ ही साथ सिंगर भी हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात करें गुड न्यूज़ फिल्म की तो ये एक 2019 में रिलीज़ की कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी और इस फिल्म में हमें कॉमेडी बहुत ही अच्छी कमाल की देखने को मिल जाती है और साथ ही इस फिल्म के अंदर हमें जो कि एक एंटरटेनिंग कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म देखने को मिलेगी। कैसी है ये फिल्म, आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी, सारी बात करूंगा इसी वीडियो में। तो अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया लाइक कर दें और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। तो यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ गुड न्यूज़ मूवी की 2019 की। ये हिंदी लैंग्वेज की फिल्म थी और ये कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी और फिल्म को रनिंग टाइम मिला हुआ था दो घंटे इकतीस मिनट का और टेन बाय सिक्स पॉइंट एट की रेटिंग भी मिली हुई है। और यहाँ पर बात करें इस फिल्म के बारे में तो ये साथ ही फिल्म को जो कि eighty six percent eight sorry eighty three percent like भी मिले हुए हैं। राज मेहता ने इस फिल्म को डायरेक्ट किया हुआ है। बॉक्स पर इस फिल्म ने three point one eight six billion crore का यानी जो कि इन रुपीज़ में कलेक्शन किया यानी तीन करोड़ का कलेक्शन किया था और ये फिल्म बॉक्स पर एक एवरेज फ्लॉप फिल्म रही थी। जी हाँ दोस्तों देखा जाए तो ये फिल्म जो कि फ्लॉप फिल्म रही थी, लेकिन दोस्तों इस फिल्म का जो बजट वगैरह था ना वो काफ़ी शायद पचास से साठ करोड़ बजट था, लेकिन ये फिल्म बॉक्स पर फ्लॉप रही। इस फिल्म के अंदर हमें कॉमेडी बहुत ही अच्छी देखने को मिल जाती है, फिर भी ये फिल्म आपको एक दफ़ा देखनी चाहिए और आपको काफ़ी पसंद भी आएगी। तो इस फिल्म के अंदर आपको कॉमेडी जॉनरा की बहुत ही अच्छी स्टोरी देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर आप दोस्तों को बता दूं इस फिल्म के बारे में तो यहाँ पर डायरेक्ट किया राज मेहता ने और यहाँ पर स्टोरी को राइट किया है ज्योति कपूर ने और यहाँ पर ज्योति कपूर और ने डायलॉग्स को लिखा है ऋषभ शर्मा और यहाँ पर राज मेहता ने मिलकर डायलॉग्स को लिखा हुआ है। जो स्टोरी को ज्योति कपूर ने लिखा और यहाँ पर प्रोड्यूसर हैं हीरो यश जौहर और यहाँ पर अरुण भाटिया और यहाँ पर करण जौहर, अपूर्वा मेहता और यहाँ पर शशांक खैटन।
और यहाँ पर दोस्तों बात करें सिनेमाटोग्राफी की तो विष्णु जो कि राव ने सिनेमाटोग्राफी की हुई है, मनीष मोर ने इस फिल्म को जो कि म्यूज़िक दिया हुआ था और यहाँ पर सॉन्ग्स वगैरह साउंड ट्रैक वगैरह को म्यूज़िक दिया हुआ है। और यहाँ पर जो जॉन स्टेर एदवरी थे ना वो बैकग्राउंड में म्यूज़िक दिया हुआ था। और यहाँ पर प्रोडक्शन कंपनी थी जी स्टूडियोज़, धर्मा प्रोडक्शन और कैप ऑफ गुड फिल्म्स। और यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी जी स्टूडियोज़ और फिल्म को 27 दिसंबर 2019 में रिलीज़ करवाया गया था। इस फिल्म का 132 करोड़ जो कि बजट था, सॉरी 132 जो कि मिनट इस फिल्म का रनिंग टाइम था। और ये फिल्म बॉक्स पे एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। बजट 70 करोड़ था और फिल्म ने टोटल बॉक्सेस पर 318 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। जी हाँ, सो बॉक्सेस पर 318 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। मुझे लगा ये फिल्म बॉक्सेस पर फ्लॉप है, लेकिन नहीं, इस फिल्म में काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया था और एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी और ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई थी। जिस तरह के इस फिल्म के अंदर हमें जो कि सपोर्टिंग रोल में जिस तरह के सी हमें यहाँ पर कॉमेडी देखने को मिली थी ना, माइंड ब्लोइंग और बहुत ही कमाल की देखने को मिली थी। अब यहाँ पर जो कि इस फिल्म का सेकंड पार्ट भी बन रहा है जिसका नाम होगा बैड न्यूज़। और यहाँ पर जो कि उसका फिल्म में हमें देखने को मिलेंगे विक्की कौशल और यहाँ पर तृप्ति दिमरी और यहाँ पर एमी वर्क देखने को मिलने जा रहे हैं। जी हाँ, सो और जुलाई 2024 में रिलीज़ होगी और यहाँ पर मार्च में इस फिल्म की शूटिंग वगैरह भी स्टार्ट कर दी गई है। और यहाँ पर आप इसको थोड़ा कास्ट में बता दूँ, यहाँ पर जो इस फिल्म यानी जो गुड न्यूज़ फिल्म थी ना, इस फिल्म में आपको देखने को मिल जाएंगे Akshay Kumar और वरुण बत्रा उनका नाम होता है। और यहाँ पर क-, kareena kapoor इस फिल्म के अंदर जो कि दीप्ति यानी दीपू का रोल प्ले कर रही है। और यहाँ पर बत्रा की वाइफ है Diljit Dosanjh फिल्म में हनी बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ मोनिका जो कि मोनिका रोल प्ले कर रही है। तो नाम सेम होने की वजह से इनके स्पर्म वगैरह चेंज हो जाते हैं, जिसकी वजह से ये दोनों जो कि प्रेग्नेंट हो जाती हैं। और यहाँ पर Akshay Kumar की वाइफ जो कि दूसरे के ये प्रेग्नेंट बन जाती है Diljit Dosanjh के जो कि एग से और यहाँ स्पर्म से। और यहाँ पर जो यानी Kaira Adwani है ना वो Akshay Kumar के स्पर्म से हो जाती है। तो ये सारा कुछ चेंज इस फिल्म के अंदर कॉमेडी जॉनरा का सीन देखने को मिलता है और वो कैसे जो कि उनके बच्चे होते हैं और यहाँ पर कॉमेडी कैसे चलती रहती है और यहाँ पर आपको एंटरटेन भी बहुत ही अच्छी करेगी। अगर आपने अभी तक इस फिल्म को नहीं देखा तो इस फिल्म को ऑफिशियली एक दफ़ा देख सकती हो और आपको आप उसको काफ़ी पसंद भी आएगी। सबसे पहले यहाँ पर कास्ट के बारे में बता दूँ तो यहाँ पर Akshay Kumar इस फिल्म के अंदर वरुण बत्रा का रोल प्ले करें, kareena kapoor खान इस फिल्म के अंदर दीप्ति दीपू का रोल प्ले कर रहे हैं, यहाँ पर Diljit Dosanjh इस फिल्म के अंदर हनी बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर Kaira Adwani मोनिका का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर तसी इका चोपड़ा इस फिल्म के अंदर डॉक्टर संध्या जोशी का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर आदिल हुसैन इस फिल्म के अंदर डॉक्टर आनंद जोशी का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर अंजाना सुखनी जो कि एडवोकेट ऋषा अजुहा का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर फैसल राशिद भी हैं, विवेक अजु, अजुहा का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर सुनीता धेर मन मनोज मनजोत बत्रा का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर अंशिका सूद इस फिल्म के अंदर I F I V P F hospital reception का काम कर रही है और यहाँ पर युवतका मोंके इस फिल्म के अंदर पेशेंस का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर ऋचा कपूर इस फिल्म के अंदर रीता बत्रा का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर प्रदीप कुचुरेजा इस फिल्म के अंदर राजन बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर कविता पैस इस फिल्म के अंदर कामनी का अश्वा का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर शिवम पैल जो कि इस फिल्म के अंदर एयरपोर्ट कैब ड्राइवर का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर कर्ण अश्वर जो कि आकाश का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर विश्व शर्मा इस फिल्म के अंदर ओल्ड आईवीएफ पेशेंट का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर उदय धरप इस फिल्म के अंदर पेशेंट एट IF centre का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर अपीयरेंस रोल में इस फिल्म के अंदर हमें देखने को मिला करण जौहर जो कि चंडीगढ़ में जो सॉन्ग था ना उसके अंदर अपीयरेंस रोल में देखने को मिले थे। बादशाह भी जो कि चंडीगढ़ सॉन्ग में थे और यहाँ पर हार्दिक संधू भी जो कि चंडीगढ़ सॉन्ग में थे और यहाँ पर सुखे सुखबीर इस फिल्म के जो सौदा खड़ा खड़ा जो सॉन्ग था उसमें जो कि कैमरा रोल में देखने को मिले थे। और यहाँ पर मोहित रैना इस फिल्म के अंदर मुराराई फ्लाइट जो है ना वहाँ पर पैसेंजर के रोल में कैमरा रोल में देखने को मिले हैं। तो ये सारी कास्ट वगैरह थी जो हमें इस फिल्म के अंदर कैस्ट अपीयरेंस में देखने को मिली थी, सपोर्टिंग रोल करते हुए दिखाई दी थी। और यहाँ पर आपको बता दूँ थोड़ा सा इस फिल्म के बारे में, टोटल इस फिल्म के सॉन्ग्स वगैरह कितने हैं और इस सॉन्ग्स वगैरह की लेंथ है जो वो सत्ताईस मिनट पचपन सेकेंड है। और ये सारे सॉन्ग्स हिंदी में आपको जी म्यूज़िक के कंपनी के यूट्यूब चैनल पर ऑडियो वीडियो फॉर्मेट में देखने और सुनने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर आपको बता दूँ ये फिल्म आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी OTT प्लेटफॉर्म पर, तो वो भी आपको बता दूंगा। लेकिन आपको बता दूँ ये फिल्म जो OTT प्लेटफॉर्म पर रहना वो भी आपको बहुत ही अच्छी जो कि OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी। लेकिन इस फिल्म के बारे में बताऊं तो ये एक बहुत ही अच्छी कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है और यहाँ पर आपको काफ़ी भी कॉमेडी अच्छी देखने को मिलेगी। टोटल आप इस फिल्म के जो आठ सॉन्ग्स हैं ना, आठ सॉन्ग्स की लेंथ है सत्ताईस मिनट पचपन सेकंड और ये आपको यूट्यूब पर जी म्यूज़िक कंपनी के यूट्यूब चैनल पर ऑडियो वीडियो फॉर्मेट देखने और सुनने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको आगे बता दूँ इस फिल्म के बारे में, तो ये फिल्म आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी जो कि अमेजॉन प्राइम पर। जी हाँ, सो twenty two Feb two thousand twenty में इस फिल्म को जो कि रिलीज़ करवाया गया था फरवरी में। जी हाँ, सो ये फिल्म फैब में 2020 में रिलीज़ की गई थी OTT platform Amazon Prime Video पर। तो अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो जाके देख लेना। और साथ ही इस फिल्म के सीक्वल पार्ट के लिए यानी जो बैड न्यूज़ मूवी होने वाली है ना, वो विक्की कौशल और यहाँ पर तृप्ति दिमरी और साथ ही एमी वर्क देखने को मिलने जा रहे हैं। तीनों के तीनों करेक्टर इस फिल्म के अंदर जो कि लीड रोल्स में देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर ये film two July ninth July two thousand twenty four में रिलीज़ होगी। और आप इस फिल्म के लिए कितना एक्साइटेड हैं कमेंट बॉक्स में बता देना। अगर आप सुने इस फिल्म को अभी तक नहीं देखा तो इस फिल्म को OTT platform Amazon Prime पर जाके देखो, एंजॉय करो और कमेंट बॉक्स में ओपिनियन भी बताना है। अगर आप सुने देखा हुआ है तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी, इस फिल्म में कॉमेडी आपको कैसी लगी थी वो भी आप सुने लाजमी बताना है। और वीडियो को भी लाइक और शेयर करना है, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब करना है। और साथ ही इस फिल्म के सेकंड पार्ट के लिए एक्साइटेड हो उससे रिलेटेड अपडेटेड रहने के लिए चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना और वीडियो को भी लाइक शेयर करना है अपने दोस्तों साथ और पर चैनल को सब्सक्राइब करके जा। Come back the another video. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ बॉलीवुड की फिल्म कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म गुड न्यूज़। 2019 की फिल्म है गुड न्यूज़ और फिल्म को सेंसर की तरफ से दो घंटे इकतीस मिनट का रनिंग टाइम मिला हुआ था और ये एक सुपर हिट कॉमेडी ड्रामा वाली फिल्म थी। हमें इस फिल्म में लीड कास्ट में देखने को मिल गए थे Akshay Kumar और यहाँ पर देखने को मिले थे Diljit Dosanjh जो कि आजकल उनको कोई नहीं जान, कौन नहीं जानता, क्योंकि वो पंजाबी इंडस्ट्री से बिलोंग करते हैं, बट फिर भी वो एक बहुत ही अच्छे कमाल के जो कि बहुत ही अच्छे एक्टर हैं और कॉमेडी उनकी बहुत ही नेक्स्ट लेवल होती है और वो एक साथ ही साथ सिंगर भी हैं। तो यहाँ पर हम दोस्तों बात करें गुड न्यूज़ फिल्म की, तो ये एक 2019 में रिलीज़ की कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी और इस फिल्म में हमें कॉमेडी बहुत ही अच्छी कमाल की देखने को मिल जाती है और साथ ही इस फिल्म के अंदर हमें जो कि एक एंटरटेनिंग कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म देखने को मिलेगी। कैसी है ये फिल्म, आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी, सारी बात करूँगा इसी वीडियो में। तो अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक कर दें और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। तो यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ गुड न्यूज़ मूवी की 2019 की। ये हिंदी लैंग्वेज की फिल्म थी और ये कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म थी और फिल्म को रनिंग टाइम मिला हुआ था दो घंटे इकतीस मिनट का और ten by six point eight की रेटिंग भी मिली हुई है। और यहाँ पर बात करें इस फिल्म के बारे में तो ये साथ ही फिल्म को जो कि eighty six percent eight sorry eighty three percent like भी मिले हुए हैं। राज मेहता ने इस फिल्म को डायरेक्ट किया हुआ है। बॉक्स पर इस फिल्म ने three point one eight six billion crore का यानी जो कि इन रुपीज़ में कलेक्शन किया, यानी तीन करोड़ का कलेक्शन किया था और ये फिल्म बॉक्स पर एक एवरेज फ्लॉप फिल्म रही थी। जी हाँ दोस्तों, देखा जाए तो ये फिल्म जो कि फ्लॉप फिल्म रही थी, लेकिन दोस्तों इस फिल्म का जो बजट वगैरह था ना वो काफ़ी शायद पचास से साठ करोड़ बजट था, लेकिन ये फिल्म बॉक्स पर फ्लॉप रही। इस फिल्म के अंदर हमें कॉमेडी बहुत ही अच्छी देखने को मिल जाती है, फिर भी ये फिल्म आपको एक दफ़ा देखनी चाहिए और आपको काफ़ी पसंद भी आएगी। तो इस फिल्म के अंदर आपको कॉमेडी जॉनरा की बहुत ही अच्छी स्टोरी देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर आप दोस्तों को बता दूँ इस फिल्म के बारे में, तो यहाँ पर डायरेक्ट किया राज मेहता ने और यहाँ पर स्टोरी को राइट किया है ज्योति कपूर ने और यहाँ पर ज्योति कपूर और ने डायलॉग्स को लिखा है ऋषभ शर्मा और यहाँ पर राज मेहता ने मिलकर डायलॉग्स को लिखा हुआ है। जो स्टोरी को ज्योति कपूर ने लिखा और यहाँ पर प्रोड्यूसर हैं हीरो यश जौहर और यहाँ पर अरुण भाटिया और यहाँ पर करण जौहर, अपूर्वा मेहता और यहाँ पर शशांक खैटन। और यहाँ पर दोस्तों बात करें सिनेमाटोग्राफी की तो विष्णु जो कि राव ने सिनेमाटोग्राफी की हुई है, मनीष मोर ने इस फिल्म को जो कि म्यूज़िक दिया हुआ था और यहाँ पर सॉन्ग्स वगैरह साउंड ट्रैक वगैरह को म्यूज़िक दिया हुआ है। और यहाँ पर जो जॉन स्टेर एदवरी थे ना वो बैकग्राउंड में म्यूज़िक दिया हुआ था। और यहाँ पर प्रोडक्शन कंपनी थी जी स्टूडियोज़, धर्मा प्रोडक्शन और कैप ऑफ गुड फिल्म्स। और यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी थी जी स्टूडियोज़ और फिल्म को 27 दिसंबर 2019 में रिलीज़ करवाया गया था। इस फिल्म का 132 करोड़ जो कि बजट था, सॉरी 132 जो कि मिनट इस फिल्म का रनिंग टाइम था। और ये फिल्म बॉक्स पे एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी। बजट 70 करोड़ था और फिल्म ने टोटल बॉक्सेस पर 318 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। जी हाँ, सो बॉक्सेस पर 318 करोड़ का कलेक्शन किया हुआ है। मुझे लगा ये फिल्म बॉक्सेस पर फ्लॉप है, लेकिन नहीं, इस फिल्म ने काफ़ी अच्छा कलेक्शन किया था और एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी और ऑडियंस को भी काफ़ी पसंद आई थी। जिस तरह के इस फिल्म के अंदर हमें जो कि एक सपोर्टिंग रोल में जिस तरह के सी हमें यहाँ पर कॉमेडी देखने को मिली थी ना, माइंड ब्लोइंग और बहुत ही कमाल की देखने को मिली थी। अब यहाँ पर जो कि इस फिल्म का सेकंड पार्ट भी बन रहा है जिसका नाम होगा बैड न्यूज़। और यहाँ पर जो कि उसका फिल्म में हमें देखने को मिलेंगे विक्की कौशल और यहाँ पर तृप्ति दिमरी और यहाँ पर एमी वर्क देखने को मिलने जा रहे हैं। जी हाँ, सो और जुलाई 2024 में रिलीज़ होगी और यहाँ पर मार्च में इस फिल्म की शूटिंग वगैरह भी स्टार्ट कर दी गई है।
और यहाँ पर आपको थोड़ा कास्ट में बता दूँ, यहाँ पर जो इस फिल्म यानी जो गुड न्यूज़ फिल्म थी ना, इस फिल्म में आपको देखने को मिल जाएंगे Akshay Kumar और वरुण बत्रा उनका नाम होता है। और यहाँ पर क-, kareena kapoor इस फिल्म के अंदर जो कि दीप्ति, अ, यानी दीपू का रोल प्ले कर रही है। और यहाँ पर बत्रा की वाइफ है Diljit Dosanjh फिल्म में हनी बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ मोनिका जो कि मोनिका रोल प्ले कर रही है। तो नाम सेम होने की वजह से इनके, अ, स्पर्म वगैरह चेंज हो जाते हैं, जिसकी वजह से ये दोनों जो कि, अ, अ, प्रेग्नेंट हो जाती हैं। और यहाँ पर Akshay Kumar की वाइफ जो कि दूसरे के ये प्रेग्नेंट बन जाती है Diljit Dosanjh के स-, जो कि एग से और यहाँ, अ, स्पर्म से। और यहाँ पर जो, अ, यानी Kaira Adwani है ना, वो Akshay Kumar के स्पर्म से हो जाती है। तो ये सारा कुछ चेंज इस फिल्म के अंदर कॉमेडी जॉनरा का सीन देखने को मिलता है और वो कैसे जो कि उनके बच्चे होते हैं और यहाँ पर कॉमेडी कैसे चलती रहती है और यहाँ पर आपको एंटरटेन भी बहुत ही अच्छी करेगी। अगर आपने अभी तक इस फिल्म को नहीं देखा तो इस फिल्म को ऑफिशियली एक दफ़ा देख सकती हो और आपको आप उसको काफ़ी पसंद भी आएगी। सबसे पहले यहाँ पर कास्ट के बारे में बता दूँ तो यहाँ पर Akshay Kumar इस फिल्म के अंदर वरुण बत्रा का रोल प्ले करें, kareena kapoor खान इस फिल्म के अंदर दीप्ति दीपू का रोल प्ले कर रहे हैं, यहाँ पर Diljit Dosanjh इस फिल्म के अंदर हनी बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर Kaira Adwani मोनिका का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर तसी इका चोपड़ा इस फिल्म के अंदर डॉक्टर संध्या जोशी का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर आदिल हुसैन इस फिल्म के अंदर डॉक्टर आनंद जोशी का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर अंजाना सुखनी जो कि एडवोकेट ऋषा अजूहा का रोल प्ले कर रहे हैं। और यहाँ पर फैसल राशिद भी हैं, विवेक अजू, अजूहा का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर सुनीता धेर मन, अ, मनोज, अ, मनजोत बत्रा का रोल प्ले कर रही है और यहाँ पर अंशिका सूद इस फिल्म के अंदर I F, I V F hospital, reception का काम कर रही है और यहाँ पर युवतका मोंके इस फिल्म के अंदर पेशेंस का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर ऋचा कपूर इस फिल्म के अंदर रीता बत्रा का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर प्रदीप कुचुरेजा इस फिल्म के अंदर राजन बत्रा का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर कविता पैस इस फिल्म के अंदर कामनी का काशवा का रोल प्ले कर रही है। यहाँ पर शिवम पैल जो कि इस फिल्म के अंदर एयरपोर्ट कैब ड्राइवर का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर कर्ण अश्वर जो कि अश-, आकाश का रोल प्ले कर रहे हैं और यहाँ पर, अ, विश्व शर्मा इस फिल्म के अंदर ओल्ड, अ, आई वी एफ, अ, पेशेंट का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर उदय धरप इस फिल्म के अंदर पेशेंट एट I F centre का रोल प्ले कर रहे हैं। यहाँ पर अपीयरेंस रोल में इस फिल्म के अंदर हमें देखने को मिला करण जौहर जो कि चंडीगढ़ में जो सॉन्ग था ना उसके अंदर अपीयरेंस रोल में देखने को मिले थे। बादशाह भी जो कि चंडीगढ़ सॉन्ग में थे और यहाँ पर हार्दी संधू भी जो कि चंडीगढ़ सॉन्ग में थे और यहाँ पर सुखे सुखबीर इस फिल्म के जो सौदा ख-, खड़ा खड़ा जो सॉन्ग था उसमें जो कि कैमरा रोल में देखने को मिले थे। और यहाँ पर मोहित रैना इस फिल्म के अंदर मुराराई फ-, फ्लाइट जो है ना वहाँ पर पैसेंजर के रोल में कैमरा रोल में देखने को मिले हैं। तो ये सारी कास्ट वगैरह थी जो हमें इस फिल्म के अंदर कैस्ट अपीयरेंस में देखने को मिली थी, सपोर्टिंग रोल करते हुए दिखाई दी थी। और यहाँ पर आपको बता दूँ थोड़ा सा इस फिल्म के बारे में, टोटल इस फिल्म के सॉन्ग्स वगैरह कितने हैं और इस सॉन्ग्स वगैरह की लेंथ है जो वो सत्ताईस मिनट पचपन सेकेंड है। और ये सारे सॉन्ग्स हिंदी में आपको जी म्यूज़िक के कंपनी के यूट्यूब चैनल पर ऑडियो वीडियो फॉर्मेट में देखने और सुनने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर आपको बता दूँ ये फिल्म आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी OTT प्लेटफॉर्म पर, तो वो भी आपको बता दूंगा। लेकिन आपको बता दूँ ये फिल्म जो OTT प्लेटफॉर्म पर रहना वो भी आपको बहुत ही अच्छी जो कि OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी। लेकिन इस फिल्म के बारे में बताऊं तो ये एक बहुत ही अच्छी कॉमेडी ड्रामा जॉनरा की फिल्म है और यहाँ पर आपको काफ़ी भी कॉमेडी अच्छी देखने को मिलेगी।
टोटल आप इस फिल्म के जो आठ सॉन्ग्स हैं ना, आठ सॉन्ग्स की लेंथ है सत्ताईस मिनट पचपन सेकेंड और ये आपको यूट्यूब पर जी म्यूज़िक कंपनी के यूट्यूब चैनल पर ऑडियो वीडियो फॉर्मेट देखने और सुनने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको आगे बता दूँ इस फिल्म के बारे में, तो ये फिल्म आपको OTT प्लेटफॉर्म पर देखने को मिल जाएगी जो कि अमेजॉन प्राइम पर। जी हाँ, सो twenty two Feb two thousand twenty में इस फिल्म को जो कि रिलीज़ करवाया गया था फरवरी में। जी हाँ, सो ये फिल्म फैब में 2020 में रिलीज़ की गई थी OTT platform Amazon Prime Video पर। तो अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो जाके देख लेना। और साथ ही इस फिल्म के सीक्वल पार्ट के लिए यानी जो बैड न्यूज़ मूवी होने वाली है ना, वो विक्की कौशल और यहाँ पर तृप्ति दिमरी और साथ ही एमी वर्क देखने को मिलने जा रहे हैं। तीनों के तीनों करेक्टर इस फिल्म के अंदर जो कि लीड रोल्स में देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर ये film two July ninth July two thousand twenty four में रिलीज़ होगी। और आप इस फिल्म के लिए कितना एक्साइटेड हैं कमेंट बॉक्स में बता देना। अगर आप सुने इस फिल्म को अभी तक नहीं देखा तो इस फिल्म को OTT platform Amazon Prime पर जाके देखो, एंजॉय करो और कमेंट बॉक्स में ओपिनियन भी बताना है। अगर आपने देखा हुआ है तो ये फिल्म आपको कैसी लगी थी, इस फिल्म में कॉमेडी आपको कैसी लगी थी वो भी आप सुने लाजमी बताना है। और वीडियो को भी लाइक और शेयर करना है, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब करना है। और साथ ही इस फिल्म के सेकंड पार्ट के लिए एक्साइटेड हो उससे रिलेटेड अपडेटेड रहने के लिए चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना और वीडियो को भी लाइक शेयर करना है अपने दोस्तों के साथ और पर चैनल को सब्सक्राइब करके।